Hello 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 hello, नमस्ते नमस्ते नमस्ते, good morning good morning good morning everyone. क्या आप सभी लोगों को मेरी आवाज सही से सुनाई दे रही है? जल्दी से एक बात हम जब कर दीजिए। नमस्ते नमस्ते नमस्ते। हम लोग थोड़ा सा पहले इसलिए आ गए हैं क्योंकि कुछ बच्चे इकट्ठा होने में टाइम लेंगे, तो हम लोग थोड़ा सा जनरल बात कर ले तब तक। हाँ आइए आइए आइए, यस अर्ली ओपी भाई, अर्ली ओपी, यस यस यस, नमस्ते नमस्ते, good morning good morning good morning. हाँ love you all, love you all, love you all. I hope आप सभी लोगों को मेरी आवाज सही से सुनाई दे रही है। मेरा नाम है राजवंश सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं भाई साहब भयंकर से डिस्क्रिप्शन में। JEE Mains 2024 का सेकेंड ATTEMPT अप्रैल में है हमारे पास और चार तारीख का shift 2 का एग्जाम हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इसको याद करने में ही एक घंटा लग गया। <laughs> हाँ यस यस यस, नमस्ते नमस्ते नमस्ते, love you all, love you all, love you all. हाँ आ जाओ भाई। हाँ इतना बड़ा डिस्क्रिप्शन है कि कैसे पीवाईक्यू में नीचे लिखते लिखते क्वेश्चन, बच्चा तो क्वेश्चन सॉल्व कर रहा, नीचे शिफ्ट का पेपर भी इतना बड़ा हो जाएगा कि लगेगा दूसरा क्वेश्चन आ गया। हाँ JEE Main 2024 में सेकंड ATTEMPT अप्रैल वाला, उसमें चार तारीख का shift 2 का पेपर का डिस्कशन हम लोगों को करना है। हाँ मर्दवा बहुत हो गई बा, चलिए कोई नहीं, ठीक है, आइए आइए आइए। तो आ, कुछ बच्चों ने शायद आ, ये वाला ATTEMPT दिया होगा और कुछ बच्चे शायद अगर मैं बोलूं अभी आने वाले आ, शिफ्ट में ATTEMPT देने वाले हैं, ठीक है। आ जाओ आ जाओ भाई <laughs> हाँ आ जाओ, ठीक है। लव यू ऑल बेटा, love you all, love you all, ठीक है। जितने भी बच्चे बारहवीं वाले हैं, मैं आप सभी लोगों से बोलूंगा जिनका अभी शिफ्ट होने वाला है, स्टिक टू योर नोट्स। कुछ भी नया करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नई स्ट्रेटेजी सुनने की जरूरत नहीं है। जो आपने पढ़ा है बस उसी को रिवाइज करिए। फिजिक्स के लिए मैं आपको बात बोलूं तो फिजिक्स आपके नोट से ही आएगी। आप भले ही इस प्लेटफॉर्म में पढ़ रहे हो या किसी एक्स वाई जेड प्लेटफॉर्म में पढ़ रहे हो, मैं हर टीचर को इक्वल रिस्पेक्ट के साथ बोलूंगा कि उन्होंने जो भी आपको पढ़ाया है वो सही पढ़ाया है। आप प्लीज अपने नोट्स को खोलिए। अगर आप यहां से कुछ इंप्रूवमेंट करना चाहते हैं तो आपको अपने टीचर के नोट्स को ही खोलना पड़ेगा। और अगर आपने कोई नई चीज उठाकर स्टार्ट कर दी तो आपके लिए काफी स्ट्रेसफुल होएगा, वो दिमाग में जाएगा नहीं और फिर एक फियर होने स्टार्ट हो जाएगा कि यार ये तो चीज मेरे से हो नहीं पा रही है और मैंने रिवाइज भी नहीं किया है, ठीक है। Clear? Yes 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 yes. हम्म हाँ तो जितने भी मेरे पुराने Lakshya वाले स्टूडेंट्स हैं एंड प्रयास वाले स्टूडेंट्स हैं, I just want to tell you कि आ, आपको लगा होगा कि मैं शायद कहीं चला गया हूं, ऐसा नहीं है। एक्चुअली में मैं सोशल मीडिया में नहीं हूं तो मैं कनेक्टेड फील आप मेरे से कनेक्टेड बैच में रहते हैं तो आपको लगता है राजोन सर रोज आ रहे हैं, लेकिन अगर मैं सोशल मीडिया पे होता तो शायद आपको लगता है राजोन सर अभी भी हमारे पास है। तो ठीक है, कोई नहीं, लेकिन मेरे को पता है आप लोगों का प्यार हमेशा मेरे साथ बना रहता है और उसके लिए मैं बैच में मेहनत करता रहूँगा, ठीक है। वो एक्चुअली में वही डिस्कनेक्ट आपको सिर्फ सोशल मीडिया की वजह से लगता है, क्योंकि मार्च वाला टाइम आप सभी लोगों का रिवीजन टाइम होता है, ठीक है, मैं वहाँ पर नहीं अवेलेबल हो पाता हूँ, तो आपको शायद थोड़ा सा डिस्कनेक्टेड फील होता हो, लेकिन कोई गलत बात नहीं है, हो सकता है, ठीक है। हाँ, यस यस यस, आइए भाई, हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ठीक है। तो भाई ये वाला जो हमारे पास शिफ्ट है, हम लोग फिजिक्स के पेपर की डिस्कशन की बात करेंगे। अगर मैं पेपर की बात करूँ तो easy level and moderate level, कुछ बच्चे जिनकी तैयारी थोड़ी सी वीक होगी उनको मॉडरेट लग सकता है, टफ कैटेगरी में ये पेपर नहीं जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन आ रहा है, अ बल्ब रेटिंग 50 वाट्स, एक हमारे पास बल्ब है। अगर आप आ, अपने नोट्स खोलेंगे तो आपको definitely rated power, rated voltage and the bulb के बारे में बताया जाता है, ठीक है। तो उसी के बेसिस पर ये क्वेश्चन है और आपको हो सकता है नोट्स में डायरेक्टली फॉर्मूला भी इसका मिल जाए। तो ये जो है 50 वॉट, तो दिस इज पावर रेटेड। मैं क्लास में ये चीज बताता रहता हूँ कि ये रेटेड होता है कि अगर आप इतना वोल्टेज देंगे, ठीक है, 220 नहीं है, 200 वोल्ट है हमारे पास, अगर आप इतना वोल्ट देंगे तो ये इतना हमारे पास पावर जनरेट करेगा सर्किट में। अब बात यहाँ पर है कि एक बल्ब के अंदर हम लोग टंगस्टन का फिलामेंट यूज करते थे और हम कहते थे कि जो रेजिस्टेंस ऑफ द बल्ब है वो हमेशा आपका कांस्टेंट ही रहता है, है ना। तो power is equal to V square by R. तो अगर आप देखें तो रेजिस्टेंस ऑफ द बल्ब जो है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। दिस इज रेटेड पावर का square divided by rated, rated voltage का square divided by rated power, ये इसका रेजिस्टेंस है। अब क्वेश्चन में क्या बोला है कि अगर हम लोग इसको 100 वोल्ट पर लगा देंगे तो क्या होगा। तो अगर आप इसको 100 वोल्ट पर लगा देंगे तो इन सर्किट अगर मैं बात करूँ तो power in the circuit will be voltage of the circuit का square divided by resistance of the bulb. Bulb का रेजिस्टेंस कभी हमारे पास चेंज नहीं करता है, तो उठा करके डाल दीजिए। और ये आपको नोट में भी फॉर्मूला मिल रहा होगा, अगर आपने नोट्स को ढंग से पढ़ा होगा तो यहाँ पर वी सर्किट का स्क्वायर, ठीक है, वी सर्किट का square divide by V rated into power rated हमारे पास आता है, ठीक है। तो सर्किट में आपने कितना लगाया है, 100 लगाया है बेटा, और यहाँ पर आपने कितना लगाया था, 200 लगाया था बेटा, ठीक है। और इसका स्क्वायर इंटू पावर हमारे पास कितनी थी, 50 हमारे पास यहाँ पर पावर थी। तो ये हमारे पास वन बाय फोर हो जाएगा, तो फिफ्टी बाय फोर या ट्वेंटी फाइव बाय टू या ट्वेल्व पॉइंट फाइव वॉट्स, जो भी आपका ऑप्शन रहेगा that is going to be your answer. Yes, हाँ क्लियर। तो ये चीज आपको अपने नोट से डायरेक्टली मिल जाएगी कि यहां पर ये किसी के भी, मैं सिर्फ अपने लिए नहीं कह रहा हूं, किसी के लिए भी, कि बल्ब का जब हम भी हम आ, पढ़ाते हैं तो हम ये मेंशन करते हैं कि भाई पावर इन द बल्ब, हमारे पास जो पावर बल्ब का है वो वोल्टेज पर डिपेंड करेगा, रेजिस्टेंस उसका हमेशा कांस्टेंट रहता है। वही कंसेप्ट अगर आप बात करें तो कंसेप्ट इसका ये रहेगा, ठीक है। तो बेसिक है, इजी है, मैं यहां पर कहूंगा कि अगर आप आराम से करेंगे तो ये हो जाएगा। यस, हाँ, कुछ बच्चों से गलत हुआ, आगे वाले शिफ्ट वाले याद रखना कि बल्ब का रेजिस्टेंस कभी भी चेंज नहीं करेगा, ये हम लोग मान के चलते हैं, ठीक है। अब ये हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से हमारे पास बारहवीं का सवाल है। Charge Q is placed at the centre of the surface of the cube, ठीक है, कि एक हमारे पास क्यूब है, इससे आसान सवाल नहीं आ सकता, ठीक है, और इसके एक सरफेस के सेंटर पर हम लोगों ने चार्ज को रख दिया है, ठीक है। तो इस प्रकार के गॉस लॉ में हम लोग कई सारे सवाल करते हैं। अगर आप देखेंगे तो 50-60 सवाल इस प्रकार से होते हैं, फेस सेंटर, एज सेंटर हमारे पास, फिर बॉडी सेंटर और कॉर्नर पे हमारे पास इस प्रकार के सवाल होते हैं। तो अगर आप यहां पर देखें तो इसको, इस सवाल को कैसे करते थे बेटा कि आप सिमेट्रिकल सिस्टम, अब आगे जाके आपका कैसा भी सिस्टम आए तो आप सिमेट्रिकल सिस्टम बनाएंगे। अब ये सिमेट्रिकल ये हो गया, ये चार्ज ऊपर वाले क्यूब और नीचे वाले क्यूब के लिए, मैं फेसेस के लिए नहीं कह रहा हूं, पूरे पूरे क्यूब के लिए हमारे पास सिमेट्रिकल हो गया। तो आधा फ्लक्स हमारे पास इधर जाएगा और आधा फ्लक्स बेटा हमारे पास इधर जाएगा। तो इन्होंने पूछा है कि हमारे पास फ्लक्स थ्रू द क्यूब, तो that will be Q by two epsilon naught, ये आपका आंसर होगा। क्लियर? यस यस, हाँ या ना बेटा? वेरी गुड, ठीक है। तो डी ऑप्शन बेटा, क्वेश्चन को रीड करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब है a car running at 72 kilometre per hour reduces velocity to half in 4 second, considering uniform retardation, then find the distance travelled in this interval, ठीक है। यस, अब जरा देखो, अगर हमारे पास यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है तो इसको आप काइनेमेटिक्स की इक्वेशन से करना चाहें तो कर सकते हैं, ग्राफिकली भी कर सकते हैं। यस, हाँ, आइए आइए आइए। तो अगर मैं ग्राफ बना लूं, देखो इन्होंने डिस्टेंस पूछा है तो वीटी ग्राफ बना लेते हैं। तो इनिशियल वेलोसिटी हमारे पास 20 मीटर पर सेकेंड है, तो यहां पे 20 हो गया। और अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, ठीक है, तो हमारे पास स्लोप कांस्टेंट रहेगा। मैं यहां पे लिख देता हूं स्लोप ऑफ वीटी हमारे पास यहां पर कांस्टेंट रहेगा एंड नेगेटिव रहेगा, क्योंकि रिटार्डेशन की बात हो रही है। और ये हमारे पास स्पीड घट के 10 हो चुकी है 4 सेकंड के अंदर। अब मेरे को ये बताना बेटा, हम्म, अब जरा सारे बच्चे मेरे को यहां पर बताना कि हमारे पास डिस्टेंस अगर हमें निकालना है, देखो ये मेमोरी बेस्ड सवाल है, डेटा ऊपर नीचे हो सकता है, क्वेश्चंस में एडिशन या सब्ट्रैक्शन भी हो सकते हैं। एडिशन या सब्ट्रैक्शन मतलब कुछ और चीजें भी पूछी जा सकती हैं, लेकिन जो चीज बच्चों ने बताई है उसके हिसाब से मैं बता देता हूं, ठीक है। अब सारे बच्चे जरा बताना कि अगर मैं यहां पर, ये हर कोई बताता है, ये अब आपके नोट्स में कंसेप्ट है, ठीक है, कि कैसे निकालते हैं। एक वीटी ग्राफ से अगर मैं आपसे डिस्टेंस निकालने की बात करूं तो एरिया की बात हो जाएगी, area will be our distance.
ठीक है, और जब तक वेलोसिटी नेगेटिव नहीं होगी तब तक हमारे पास डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम रहेगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एक ट्रेपेजियम का एरिया आप ये वाला निकाल लीजिए बेटा, है ना, ट्रेपेजियम का एरिया आप ये वाला निकाल लीजिए, हाँ या ना रे मेरे अंडर पंटर, यस। तो अगर देखिए half of sum of parallel sides, तो पैरेलल साइड्स अगर आप नापेंगे तो एक आपके लिए 20 है, एक आपके लिए 10 है, तो ये आपका आ जाएगा 30, ठीक है, ये आपके लिए आ जाएगा 30, और परपेंडिकुलर हाइट आपकी है 4, तो ये आपका 60 metres that is going to be your answers. Clear है क्या? यस और नो? अरे बोले यार, यस और नो? हम्म, सर 20 है, अच्छा 72 है, 20 नहीं, ठीक है, क्लियर क्लियर, वेरी गुड। तो ये भी अगर मैं बात करूं, ये तो भाई बहुत ही सिंपल कैटेगरी में हमारे पास इजी कैटेगरी में आएगा। तो तीन सवाल अभी तक इजी हो चुके हैं। अगला, the number of emitted photo electrons. अब आपका मॉडर्न फिजिक्स से एक सवाल आ गया है, और क्या सवाल आया है, the number of emitted photo electron increases with increase in frequency. भाई सारे बच्चे जो 11वीं क्लास के भी अभी एट प्रेजेंट देख रहे हैं, ये एटॉमिक स्ट्रक्चर में भी आपको बताया जाता है कि हमारे पास जो फोटो करंट होता है, फोटो करंट अगर आप बात करें तो ये हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इंटेंसिटी के लिए, क्योंकि जितने ज्यादा फोटॉन्स आएंगे उतने ज्यादा कोलिशंस होंगे, उतने ज्यादा कोलिशंस होंगे उतनी ही ज्यादा प्रोबेबिलिटी होएगी इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए। तो फोटो करंट इंटेंसिटी पर डिपेंड करता है, ना कि फ्रीक्वेंसी पर। The kinetic energy of the emitted photoelectron increases with increase in frequency. Obvious सी बात है, आपने आइंस्टीन की इक्वेशन भी पढ़ी होगी, तो काइनेटिक एनर्जी आपकी इंक्रीज करेगी अगर आपने फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करी है। तो हमारे पास ये वाला स्टेटमेंट सही है, तो फर्स्ट फॉल्स है, ठीक है, एंड, uh, uh, ये डी ऑप्शन हमारे पास आ रहा है, ठीक है। इसको इजी में डाले या कुछ लोगों का लटअप होगा होगा, हाँ हम्म सर इवनिंग में भी ऐसे क्वेश्चन हो सकते हैं, सारे के सारे छाप थोड़ना देंगे, तुम्हारे जैसे छपोड़े थोड़ना एनटीए वाले, हाँ थोड़ा सा दिमाग है उनसे, है ना। तो क्या करेंगे, इनमें से कुछ क्वेश्चन उठाएंगे, थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे और चिपका देंगे। ये होता रहा है, और ये अगर आपको आज बताना पड़ रहा है तो बड़ी दुखद बात है बेटा। <laughs> ये, ये एक सत्य है, ठीक है। इन डिस्कशन को कराने का मेन कारण यही है कि आने वाली शिफ्ट में इस प्रकार के सवाल, इन टॉपिक्स के इर्द गिर्द सवाल आ सकते हैं, ठीक है। यस, तो इसमें आपको एग्जैक्टली, अब देखो ये मेमोरी बेस्ड सवाल है, जो एग्जैक्टली रियल डेटा के साथ आएगा वो जब आएगा तब की तब बात है, लेकिन अभी हम लोग क्या सीख सकते हैं, हाँ यार ये, ये चीजें हमें ध्यान रखनी है। क्लियर? ए यस। अगला सवाल बेटा हमारे पास, a massless rod of length, uh, 14 metre ठीक है, हमारे पास has a point mass attached to one end while the other end is hinged. The rod is released from this position, इस पोजीशन से रिलीज किया, the speed of the mass at the bottom most point is, ये वर्क एनर्जी से आ रहा है, ठीक है। अब आपको भी पता है छोड़ोगे तो कई बच्चों के लिए ऊपर चला जाएगा, जैसे वो सोचते हैं हमारा मार्क्स ऊपर जाना चाहिए, ठीक है, आता नेगेटिव में, तो रियलिटी वही है, ये नीचे आएगा धरती पर, ठीक है, इस प्रकार से आएगा। अब आप वर्क एनर्जी थ्योरम लगाना चाहें या एनर्जी कंजर्व, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन लगाना चाहें, दोनों बात सेम है। तो ये अगर मैं इसको एल ले रहा हूं तो this is L by root two, ठीक है, और ये पूरा का पूरा नीचे एल होगा। तो पोटेंशियल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, काइनेटिक में। तो ये L plus L by root two हमारे पास हाफ एम वी स्क्वायर में हमारे पास कन्वर्ट हो जाएगा। सवाल थोड़ा सा, थोड़ा सा और लेंदी कब होता, जब वो नीचे यहां पर टेंशन वेंशन पूछ लेते, तो आपको अपना फ्री बॉडी डायग्राम के हिसाब से इक्वेशन लेना पड़ता। तो ये आ जाएगा two G L into one plus one by root two का whole root that is V, ठीक है। तो एल, आ, हमारे पास two eighty into one plus one by root two is equal to V, ये हमारे पास इक्वेशन आ रही है यहां पर। ऐसे सी ऑप्शन मेरे अंटरपंटर इजी है या मीडियम है? हाँ, आखिरी में मार्क्स बताना बेटा, ठीक है। हाँ, सी ऑप्शन डायरेक्टली आ रहा है। सवाल कहां पर ज्यादा हो सकता है आगे याद रखना बेटा, आगे शिफ्ट में यह हो सकता है कि आपको यहां पर टेंशन पूछ ली जाए, तो ये नहीं टी इक्वल टू एम जी होता, अरे ओए इस समय करेगा ना बेटा लाश भी तुम्हारी कांपेगी। तो यहां पर इसका एम जी नीचे लगेगा और ये सर्कुलर पार्ट पे है, तो T minus M G equal to M V square by R. और कर ले बकैती क्लास में, और कर ले बकैती, टी इक्वल टू एम जी होता। सर्कुलर पार्ट में बेटा नेट सेंट्रीपिटल फोर्स आना चाहिए, तो T minus M G equal to M V square by R हमारे पास रहेगा। तो ये पूछा जा सकता है। अब इसमें किसी भी पॉइंट पर आपसे टेंशन वेंशन पूछी जाए, वेलोसिटी पूछी जाए, तो आप एनर्जी कंजर्वेशन लगाएंगे, वहां टेंशन के लिए अपना फोर्स एनालिसिस यहां पर करेंगे। क्लियर? हाँ आइए भैया, तो I think ये भी इजी है। ये सवाल, ये सवाल धरती भी खोदोगे तो हड़प्पन सिविलाइजेशन वाले करा रहे हैं भाई, ये एनटीए वाले पूछ रहे हैं हम। और ये कह रहे हैं कि अभी हम, आज सुबह सुबह हम न्यूज सुना है कि आने वाला इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में हम बच्चे को और कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग करेंगे, बोर्ड्स में और एमसीक्यू डालेंगे। Four symmetrical point P Q R S lies on a horizontal circle of radius 4 kilometre. What is the displacement when car moves from P to S along the given circle? भाई साहब मुझे तो लगता है ये हड़प्पन सिविलाइजेशन वाले भी इस, इस सवाल को कहते होंगे, ये तो आएगा, इंपॉर्टेंट है, आर रूट टू।
यही तो होएगा, ठीक है। अब कोई ये अब देखो <laughs> अब मैं ये बोल चुका हूं तो अब कईयों को डाउट तो आ रहा होगा ये कैसे हो गया। अरे भाई डिस्प्लेसमेंट में शॉर्टेस्ट पाथ ही तो निकालेगा, ज्योमेट्री लगा ले भाई, आर और आर, ठीक है, यही तेरा डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, तो अंडर रूट में कर देते हैं, नहीं तो कई बच्चे कहेंगे अरे राजवंश सर बेसिक से नहीं पढ़ा रहा है, हाँ <laughs> ठीक है, आर रूट टू। नोट्स मत खोलना बेटा, नोट्स काहे खोलोगे, यूट्यूब खोलो, है ना, जब पढ़ाई का टाइम आता है। तो फोर रूट टू हमारे पास सीधी बात आएगी, ठीक है। इस सवाल को तो हटा ही देना चाहिए था, लेकिन चलिए कोई नहीं। अगला सवाल मेरे अंडर पंटर, हम्म सर टू किलोमीटर गिवन था, अरे दादा अरे दादा हमारे तो रूह कांप रहा, तो टू किलोमीटर गिवन था तो क्या चेंज हो जाएगा, गवार इंसान है, सुबह सुबह बकैती कर रहा है। हाँ आर रूट टू है, जो भी भाई तेरा रेडियस आएगा तो रख लेना, ठीक है। हाँ आ जाओ भाई, अगला अगर हम लोग देखें, a block of 2 kg is placed on an inclined plane of inclination 45 degree, ठीक है, ये भी आपको कॉपी में मिलेगा। The block is at the rest, ये ब्लॉक रुका हुआ है, स्टैटिक फ्रिक्शन होगा क्योंकि क्वेश्चन में कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की बात है। मिनिमम कोफिशिएंट कम से कम कितना होना चाहिए, उसके बाद नहीं तो वो चल जाएगा। मिनिमम कितना हो कि वो रुका रहे, अगर उससे और कम हुआ तो फिर वो चल जाएगा, ऐसी वाली बात हो रही है। तो यार हमारे पास यहां पर mg sin 45 और रुके रहने के लिए ये लिमिटिंग फ्रिक्शन की बात हो तो आप ये सीधे कह सकते हैं this should be angle of repose, angle of repose. और अगर आप एंगल ऑफ रिपोज की बात करेंगे तो mu is equal to tan 45 हमारे पास होगा, तो ये आपका वन आ रहा होगा, ठीक है। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन आ रहा है भैया, D. Clear? Yes, D option हमारे पास यहां पर आ रहा है। एंगल ऑफ रिपोज पूछ लिया भाई। हम्म सर एडवांस में भी आएगा, हाँ एडवांस में जो आए आना है, तुम नहीं आओगे, ठीक है बेटा। JEE Mains की चल रही है बात, हाँ करेक्ट मैच फॉर फेजर्स। देखो जब ऑल्टरनेटिव करंट पढ़ाते हैं सर हमको ना एसएचएम नहीं आता है, उसकी वजह से हो नहीं पा। हाँ। बेटा क्या पूछ रहा है भाई तेरे से, जो क्लास में पढ़ाया जा रहा है ध्यान से सुन ले, हैं ध्यान से सुन ले। फेजर की बात आ रही है, रेजिस्टेंस याद करो, बिल्कुल सेम फेज में चलता है, ठीक है। कैपेसिटर लीचड़ होता था, ठीक है, पहले करंट लेगा बाद में वोल्टेज बनाएगा। ऐसे इंडक्टर घमंडी होता है, पहले वोल्टेज बना लेगा बाद में करंट रहेगा। तो इसमें इंडक्टर में वोल्टेज लीड करेगा और कैपेसिटर में ऐसे चलेगा, ठीक है। तो X का Q है हमारे पास, X का Q हो गया हमारे पास और Y का P है हमारे पास, तो ये B option that is going to be your answer. बड़ा हाई लेवल आपसे डिस्कस कर लिया है एंटे वाले, दिन भर बैठ के बस उनको गाली दीजिए। एक तो देखो तुम जैसे दोगले इंसान कोई हो नहीं सकते। एनटीए वाले कह रहे हैं भाई साहब कॉलेज चले जा, आसान सवाल पूछ रहा हूं, ठीक है। ऊपर से एनटीए की फुल फॉर्म बना रहे हैं, कभी कुछ लिख रहे हैं कभी कुछ लिख-, अरे भाई तेरे लिए आसान कर रहा है तब भी तू गरिया रहा है। अभी एक सवाल टेढ़ा सा डाल देंगे तब फिर गरिया आएगा, फिर टीचर को गरिया आएगा, पढ़ाया नहीं है हमको। कब सुधरोगे रे, कब सुधरोगे तुम लोग, हैं? हाँ सर बेसिक से पढ़ाओ, हाँ पढ़ा तो रहा ही नहीं हो भाई, paper discussion चल रहा है। तुम पहले अपने बेसिक्स क्लियर करो कि आपकी आंखों के सामने जो चीज हो रही है वो है क्या, ठीक है। पढ़ाया जा चुका है दो साल <laughs> पूरा, <laughs> आपको शायद अब पढ़ने की जिज्ञासा हुई क्योंकि एग्जाम आ चुका, ठीक है, कोई नहीं। आइए भैया, इन वाईडीएससी सेटअप स्लिट विड्थ, अब ये अगर आप वही बात बेसिक से पढ़ाइए, B A double S C basic class अगर करोगे तो पता लगेगा ना, पीवाई कहते थे ना कि क्लास में कर लिया करो। Slit width are D and four D, find the ratio of maximum intensity to the minimum intensity. याद रखो इंटेंसिटी जो हमारे पास रहेगी directly proportional to slit width. तो अगर एक इंटेंसिटी आई है तो, एक इंटेंसिटी आई है तो दूसरी फोर आई है, तो I max by I min का अगर आपको रेशियो चाहिए तो आप यहां पे कहेंगे root of four I plus root of I divide by root of four I minus root of I का स्क्वायर। तो ये आपका हो जाएगा थ्री रूट आई, ठीक है, three root I divided by हमारे पास यहां पे रूट आई का स्क्वायर, तो ये नाइन इस टू वन का हमारे पास रेशियो रहेगा। तो ए ऑप्शन हमारे पास आंसर होगा। ये थोड़ा खिसक गया है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यस, अब पीवाईक्यूज करना इसीलिए तो इंपॉर्टेंट है। हम्म, समझेंगे कैसे। आइए, arrange the following ascending order of wavelength भैया, gamma rays, X rays, infrared, micro, ठीक है। तो भाई याद करो कॉस्मिक है, gamma, X rays, ultraviolet, visible, infra, ठीक है, और हमारे पास रेड, माइक्रो एंड रेडियो, ठीक है। ये एनर्जीज के लिए होता था तो ये फ्रीक्वेंसी हो गया, ये हमारे पास वेवलेंथ हो गया, ठीक है। तो हमारे पास असेंडिंग ऑर्डर में अब जो भी ऑप्शन रहा होगा, ठीक है, ऑप्शन अभी हमारे पास है नहीं, तो सबसे लैम्डा ऑफ गामा हमारे पास सबसे कम रहेगा, फिर एक्सरेज का रहेगा, फिर हमारे पास इंफ्रारेड का रहेगा, और फिर हमारे पास माइक्रो का रहेगा। ऑप्शन भी बिल्कुल ऑर्डर में नहीं है, ठीक है, हाँ क्लियर, हम्म सर आपकी क्या फीलिंग थी JEE Mains में जाने से पहले? भाई देखो हमारे टाइम में JEE Mains नाम की चीज नहीं होती थी, हमारे टाइम में ए आई ट्रिपल ई नाम की चीज होती थी, वो एक बार होती थी। आपके जैसे नहीं है कि दो बार मौका दे रहे हैं, दो बार आसान सवाल पूछ रहे हैं, ऐसा नहीं था। हमारे पास एक मौका होता था, ठीक है। और ऑब्वियस ही बात है, और जो हमारा JEE Mains होता था या ए आई ट्रिपल ई आप बोल सकते हैं, वो एडवांस के बाद होता था। हमारा एडवांस अप्रैल के फर्स्ट वीक में। अभी <laughs> हाँ समझिएगा, ध्यान से सुनिएगा, इस टाइम पर आप अभी JEE Mains लेवल तक तैयार नहीं है, इस टाइम पर हमारा एडवांस हो जाता था। अब सोचिए, और इसके 10 या 15 दिन अप्रैल के ही 15, अ, 20 के आसपास में, मुझे यहां तक याद है 25 या 26 तारीख की डेट थी, ए आई ट्रिपल ई का एग्जाम होता था। एक बार, एक बार करिए, अच्छे से करिए, वरना निकल जाइए, ये हालत होती थी। तो एडवांस में मेरा, मेरे को अच्छा पेपर हो गया था, तो मैं एडवांस के पेपर होने की वजह से, क्योंकि मेन टारगेट मेरा एडवांस था, ठीक है, मेरा एडवांस का पेपर अच्छा हो गया था, I was happy. तो मैं ए आई ट्रिपल ई के लिए इतना ज्यादा लोड लेके नहीं गया था, लेकिन स्टिल मैं तब भी अपना रिवाइज कर रहा था, मैं बिल्कुल लोड फ्री होके रिवाइज कर रहा था और अच्छा गया था पेपर, कोई लोड वाली बात थी नहीं, ठीक है। यस, आइए, तो मैग्नेटिक मोमेंट हमें दे दिया है, मैग्नेटिक फील्ड दे दिया, then work done for bringing the magnet आ, आ गया, most stable to least stable. भाई stable equilibrium and unstable equilibrium, copy खोलिए, इलेक्ट्रिक डायपोल में भी और मैग्नेटिक डायपोल दोनों में आपको बताया जाता है। स्टेबल इक्विलिब्रियम जब आपकी एक्सटर्नल फील्ड यहां है तो एम अगर इधर होगा तो ये आपका स्टेबल है। इसी के अबाउट टाइम पीरियड का भी फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। और एंटी पैरेलल जब आपका एम होता है, ठीक है, तब आपका अनस्टेबल होता है। तो अगर आपसे वर्क डन पूछा जा रहा है तो M B cos theta one, सिर्फ नोट्स पर ध्यान दीजिएगा आपने, ठीक है, माइनस कॉस थीटा टू, तो एम की वैल्यू है point five into eight into कितना, ten raise to power minus three और कॉस जीरो और टू अंश, टू लीस्ट स्टेबल या अनस्टेबल माइनस कॉस पाई, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा एट मिली जूल्स। क्लियर? अरे बोलिए भाई। हाँ सर ट्वेल्थ में आया हूं, कोई एडवाइस? बेटा पढ़ ले जाके लेक्चर, सबसे बड़ी एडवाइस है, जो तेरे को टीचर पढ़ा रहा है उस पर ध्यान दे, ठीक है। ये एडवाइस लेने के लिए दुनिया में निकले हैं, जहां टीचर दिन रात लगा है इनके साथ, उसकी नहीं सुन रहे, वो भी तो कुछ कर रहा होगा ना तेरे लिए, है? ना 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 ना, सड़क पे निकलिएगा, बिल्ली मिले बिल्ली से पूछ लीजिए क्या निकाल लेंगे हम, मारेगी पंजा हो जाएंगे गंजा, हट। हाँ यस। अबे कहां घूम के ज्ञान ले रहे हो यार, जब तुम्हारे को बैच में बताया जा रहा है सब कुछ, है? हाँ आ जाओ भाई। The angular momentum of fourth orbit of Bohr's by Bohr's theory भैया, mvr equal to nh upon 2 pi, यही आपका एंगुलर मोमेंटम था। एन के, ये एन की वैल्यू, और वैसे ही बोहर मैग्नेट्रॉन इंटू एन हमारे पास रहता था, ठीक है। हम्म, बोहर मैग्नेट वो, अ, मैग्नेटिक मोमेंट होता है, एन पर डिपेंड करता है। तो four H upon two pi, तो ये आ जाएगा टू एच अपॉन पाई।
Clear? Yes, very good, very good. हाँ, the sum of rotational and translational degree, तो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछ रहा है भाई, टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम्स आपसे पूछी जा रही है, और किसका? सी एच फोर का। केमिस्ट्री का क्वेश्चन यहां का कर रहा, केमिस्ट्री में जवाब देंगे, वहीं दिमाग चलाएंगे। अरे भैया नॉन लीनियर पॉलीएटॉमिक हमारे पास आ गया, टोटल डिग्री सिक्स होते हैं, खत्म। ठीक है, बड़ा इनको जब क्लास में पढ़ा रहे होते हैं तो बड़ा इनको खुजली रहता। Two masses M one three K G, M two two K G are separated by distance. ठीक है, एक एम वन है आपका थ्री के जी का और एक एम टू है आपका टू के जी का। ठीक है, if three K G is displaced toward centre of mass by two units, तो इन दोनों का सेंटर ऑफ मास कहीं ना कहीं बीच में होगा। अगर आप इसको दो यूनिट से आगे लेके जा रहे हैं तो हमारे पास बताना है what should be the mass, uh, by what distance mass M two should be displaced, इसको कितना डिस्प्लेस हमें करना पड़ेगा। तो अगर आप देखो फॉर्मूले से जाना चाहें, डेल्टा आर सी ओ एम का फॉर्मूला आपको बताया गया होगा, M one delta R one plus M two delta R two divided by M one plus M two होता है मेरे एंटरपेंटर। यस, अब वो कह रहे हैं शिफ्ट हो ही ना centre of mass, centre of mass में कोई शिफ्टिंग हो ही ना। एक लाइन का सवाल है बस, ये कुछ बच्चों को रिकॉल कराने के लिए मैं कहूं तो एम वन या फिर अगर आप बात करें three into two is equal to two into x negative direction में रहेगा तो टू इंटू एक्स आप ये कर सकते हैं, एक्स की वैल्यू आपकी थ्री आ गई। इसमें वैसे कलम नहीं उठाना चाहिए था, थ्री वाले को टू ले जा रहे हो तो टू वाले को थ्री ले जाना ही पड़ेगा, तभी जाके हमारे पास सेंटर ऑफ मास वहीं पर रहेगा। हो गया है सवाल, ठीक है। अगला सवाल मेरे एंटरपेंटर, हाँ देखो लॉजिक गेट का सवाल आ गया है और लॉजिक गेट इंपॉर्टेंट आपके पास रहता है, हर साल आपको सवाल मिलता ही है। ये कौन सा लॉजिक गेट दिखा रहा, ये ए है, ये बी ले लीजिए, ये इन्वर्ट कर देगा ए बार और बी बार, है ना, और ये हमारे पास A bar dot B bar का होल बार कर देगा। तो डी मॉर्गन्स लॉ लगा दीजिए, break the line change the sign, तो A double bar plus B double bar ये हो गया, और डबल कॉम्प्लीमेंट है तो ये हो गया, तो ये तो और होता है। अरे बोलिए भैया, हाँ तो सी ऑप्शन आपका यहां पर आंसर आता है। Clear? Yes. Consider the following statement, the contact angle between solid and liquid, ठीक है, depends on the solid and liquid as well, obviously बात है, है ना, ऑब्वियस हमारे पास बात है। ग्लास और वाटर का कॉन्टेक्ट एंगल जीरो है, ग्लास और मर्क्यूरी का कॉन्टेक्ट एंगल 180 डिग्री के आसपास होता है, तो ये तो ट्रू स्टेटमेंट हो गया। The rise in capillarity does not depend, गलत बात, ये तो बता स्टार्टिंग में ही बताया जाता है कि जब आप पतली ट्यूब पानी में डालते हैं तो रेडियस की वजह से आपका जो जितनी पतली ट्यूब होगी उतना ही ज्यादा हाइट राइज होता है, तो डज नॉट डिपेंड्स, ये तो फॉल्स हो गया हमारे पास। तो कौन सा स्टेटमेंट मेरे एंटरपेंटर? पहला statement true is correct and statement C option that is going to be your answer. Clear है क्या? यस और नो? हाँ वेरी गुड, ठीक है। अगला सवाल हमारे पास, if magnetic field is perpendicular to the plane of the rotation, ठीक है, मान लेते हैं क्रॉस है, find the potential difference between P and Q in the given figure. किसने कैसे कैसे किया भैया इस सवाल को? हाँ sir, is this helpful? Obviously Shreya, this will be helpful. Main main concept जरूर देख के जाइए, मैं बता रहा हूं आपको ये बात पता होनी चाहिए कि ये डिस्कशन किस लिए हो रहा है। अगर आप ये बोलें कि सर डिस्कशन क्यों हो रहा है, तो सीधा जवाब है कि आने वाली शिफ्ट में इस प्रकार के सवाल आपको मिलेंगे। अगर बात है कि सर ये बाद वाले बच्चों के लिए हो रहा है, नहीं भैया, बाद वाले बच्चों को जब ये मेमोरी बेस्ड सवाल जब आपके प्रॉपरली, अ, अ, निकल आएँगे कि भाई ये ये सवाल आए थे, तब आप अपनी पीवाईक्यू बुक्स में देख लीजिएगा, तब आपके टीचर्स भी उसको डिस्कस कराएँगे, वो इन बैच चलेगा, लेकिन ये शिफ्ट में आने वाले अभी एग्जाम के सवाल बन सकते हैं। यस, कैसे किया आप लोगों ने? हम्म, कैसे किया आप लोगों ने? अरे आशीर्वाद आपके पास हमेशा है बेटा मेरा, इसमें मैं आपको चाहे जितना भी हँसी मजाक में बोल लूँ, लेकिन आशीर्वाद मेरा हमेशा आपके साथ है, इस चीज में कभी भी आप शक मत रखिएगा, ठीक है। आप भले ही मेरे स्टूडेंट हो या ना हो, मैं हर स्टूडेंट के लिए यही मांगूँगा कि यार आप हमेशा अपने फुल ऑफ द नॉलेज के साथ ही एग्जाम में जाएँ, ठीक है। लव you यार। देखो आप रॉड को रोटेशन वाला, रोटेशनल ईएमएफ में हम लोग बताते थे कि half B, omega L square करके हमारे पास होता था, ठीक है। इसको आप बिना कलम उठाए भी तो कर सकते थे। याद करिए जब हम लोग इस प्रकार का आपको नोट्स में दिया जाता था, कंडक्टिंग रिंग है, क्या आपको याद आ रहा है इस प्रकार का सवाल आ सकता है कि हमारे पास इंडिपेंडेंट जो ईएमएफ हमारे पास होता था, कितनी मेटेलिक स्पोक्स हैं, दिल बनाना इस बात पर कि हमारे पास कितनी मेटेलिक्स, मैं कोई फॉर्मूले की बात ही नहीं करूँगा, कंसेप्ट की बात कर लो बस। जैसे अभी तक हम लोग फॉर्मूला हाइट राइज फॉर्मूले की बात नहीं, कंसेप्ट से जब हो रहा है सवाल। जब आप यहाँ पर ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालते थे, ये सारे के सारे आपस में पैरेलल होते थे, याद करिए। और जब ये पैरेलल होते थे तो हम कहते थे कि ईएमएफ जो इन दोनों पॉइंट्स के बीच का है, half B omega L square, that is independent of number of spokes. हाँ या ना? Very good. अब इन लोगों ने कहा कि हम लोगों ने इसको इस सर्कल पर घुमा दिया। मैं कोई कैलकुलेशन नहीं कर रहा कि बैटरी कहाँ पॉजिटिव कहाँ नेगेटिव बनेगी, कितना वैल्यू होगा, फिर एक ओपन लूप केवीएल की इक्वेशन, ना ना ना, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है, इन दोनों में पोटेंशियल डिफरेंस होएगा ही नहीं, तो सीधी सी बात है हमारे पास डी ऑप्शन आंसर होगा। क्लियर? क्लियर? हाँ, तो इन दोनों के बीच में रहेगा, इन दोनों के बीच में अगर P और Q, P और O के बीच में पूछे तो यस रहेगा, O और Q के बीच में पूछे यस रहेगा, लेकिन इन दोनों के बीच में अगर ये L by L by two, L by two है तो क्या फर्क पड़ रहा है भाई हमारे पास, तो वो तो जीरो होगा, खत्म। ये इजी कैटेगरी का सवाल था। Position of the particle performing SHM is given as, particle का पोजीशन आपको दे दिया है, find its initial velocity if time period is इतना। तो यार फेजर कितनी मेहनत से सिखाया गया है आपको, है ना।
मैं कैलकुलेशन पे जा ही नहीं रहा हूं, मैं कह रहा हूं आप लॉजिकली चीजों को समझना स्टार्ट करिए कि भाई हमारे पास एम्पलीट्यूड ये हो गया, ठीक है, ओमेगा ये है हमारे पास, और देखा जाए ये 60 डिग्री है तो पार्टिकल कहीं ना कहीं यहां पर है और ए ओमेगा से जा रहा होगा, ठीक है। ये समझाने के लिए कर रहा हूं, मेंटली कर सकते हैं आप इस सारी चीजों को। ये वाला एंगल आपका 60 डिग्री है, तो इसकी प्रोजेक्शन हमारे पास कहां पर होगी, यहां पर होगी, और ये जितनी वेलोसिटी v prime से जा रहा है इसका प्रोजेक्शन यहां पे ले लीजिए, ये भी 60 डिग्री आएगा, तो ए ओमेगा कॉस 60 ही आपका v dash होगा जो उस पार्टिकल का रहेगा। तो ए की वैल्यू आपकी कितनी है, 100, ओमेगा हमारे पास 2 पाई बाई टी लिख लेते हैं 1.4 into cos 60 is 1 by two, तो ये हमारे पास चला गया 100 पाई बाय 1.4 आपको यहां पर मिल रहा है। तो इसको हम लोग यहां पर कर लेते हैं 1000 पाई बाय 14 या 500 पाई बाय 7 आप कर सकते थे। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है, B option, that is going to be your answer. Clear है क्या, क्लियर है क्या सर? 45 डिग्री, अरे क्या फर्क पड़ जाएगा यार, मैं क्या कह रहा हूं, क्वेश्चंस में वेरिएशंस आ सकती है, क्योंकि आप लोगों को एनटीए जानते हैं आप चीटर हैं, ठीक है, आप चीटर हैं, आप ये तो तुम्हारा दोस्त भी कहेगा, तो तुम कहोगे भाई इसका एसएचएम वाले का जवाब बता दे, तो उनको पता है कि आप लोग चीटिंग ना करें, तो इसलिए वैल्यूज चेंज हो सकती है, ठीक है। हाँ, कुछ लोग तो और दिमाग लगाते हैं कि भाई थर्ड का आंसर बता दे, भाई थर्ड तेरे में कौन सा होगा, वो उसका कौन सा होगा, तेरे में थर्मोडायनेमिक्स में एसएचएम चल रहा है, है? हाँ क्लियर। तुमने देखा कि ये आर रूट टू वाला क्वेश्चन, यहां से यहां जाने का डिस्प्लेसमेंट पूछा है, तुमने कहा अब तुमने तो बढ़ा दी है, तुम्हें ये पता है ये तो नोट्स में था और वो हमारे क्लास का टॉपर है, ठीक है। तुमने कहा कि भाई इसका जवाब बता दो, यहां से यहां जाने का डिस्प्लेसमेंट बता दो प्लीज प्लीज विक्की प्लीज। उसने कहा हमको नहीं आता है, हमसे हो नहीं रहा है। तुम्हारी दुश्मनी हो जाएगी भाई साहब एग्जाम हॉल में। ऐसा कैसे, तुम तो पढ़ाकू बच्चे हो, तुम तो हमेशा जवाब देते थे, हैं? ये वाला क्लास में कराया है, अब वो टेंशन में आ रहा भाई क्लास में कराया थर्मोडायनेमिक्स का सवाल, ये तो हिल ही ना रहा। तू अलग टेंशन है कि तेरा दोस्त तेरी मदद नहीं कर रहा, वो अलग टेंशन है कि थर्मोडायनेमिक्स का इसको कैसे पता है क्लास में कराया, मैं तो पूरा पढ़ के आया हूं। भाई दुश्मनी कन्वर्ट हो जाएगी। तीसरा सवाल तेरा अलग हो सकता है, उसका अलग हो सकता है, उसका डेटा अलग हो सकता है, इसका डेटा अलग हो सकता है, ठीक है। तो ये करने की जरूरत नहीं है। हाँ यस, अगला सवाल बेटा हमारे पास, the time period of the satellite depends on radius, ठीक है, universal gravitational constant G and mass of the planet. तो आ-, आप ऑप्शन देख के कह सकते हैं T square should be directly proportional to R cube, ठीक है। इनमें से सिर्फ एक ऑप्शन यहां पर आ रहा है तो डायरेक्टली हो सकता है, अदरवाइज, अदरवाइज अगर आप देखें तो जो भी ग्रेविटेशनल फोर्स है वही एम आर ओमेगा स्क्वायर से होएगा। तो अगर आप देखें तो G M divided by R cube का रूट ये क्लास में आपको मिलेगा कॉपियों में, ठीक है। तो time period will be two pi under root में R cube by G M, इस प्रकार से आपको मिल जाएगा। क्लियर? यस। ये करने की जरूरत नहीं थी, T square is directly option, अगर आप यूनिट्स एंड डायमेंशन से जाएंगे तब भी आपको ऑप्शन पता लग जाता, या फिर अगर आप देखें तो टी की वैल्यू है ये, तो T square should be directly proportional, Kepler's का हमारे पास थर्ड लॉ रहेगा, T square directly proportional to R cube, पहला ऑप्शन हमारे पास यहां से निकल के आ रहा है। A body of mass 9 KG, gravitation का हमारे पास सवाल है, हाइट ऑफ डिस्टेंस 2r, ठीक है, फ्रॉम द सरफेस। अब इसमें क्या होता है ना, बच्चे हमेशा भूल जाते हैं इसमें हाइट के साथ ग्रेविटी का वेरिएशन। याद रखना भैया, g into R upon R plus H का होल स्क्वायर होता है, ठीक है। स्मॉल हाइट्स के लिए one minus two H by R करते हैं, कुछ बच्चे बस वो रट रखा है और वही लगा देते हैं, ठीक है। तो ये हाइट भैया ज्यादा है, ठीक है। तो हमारे पास जी डैश की अगर आप बात करेंगे तो that is G into R upon three R का होल स्क्वायर, तो ये तो जी बाई नाइन हो गया, ठीक है। तो इन्होंने वेट पूछा है, तो वेट हमारे पास जो आएगा, ठीक है, तो that is M G dash, तो एम कितना दे रखा है nine into G by nine, हमारे पास कट गया टेन, हमारे पास आंसर आ रहा होगा। क्लियर? यस और नो? हम्म, यस और नो? हम्म, हाँ सर आपसे इस बार पाथ रहा बेटा, क्या लिख रहा है, पढ़ में डी भी आता है, अंग्रेजी में फेल हो जाएगा। अरे क्या कर रहा है, हमारे यहां पे गोबर पाथना कहते हैं, हम तुम्हें पाथना थोड़ा ना सिखा रहे हैं रे। हट। ये देखो ये हमसे पढ़ रहा है, बेइज्जती और करा रहा है मेरी। अरे मत कर स्पैम भाई, पढ़ने की स्पेलिंग तो कम से कम सीख ले, हैं? सर आपसे पाथ रहा है, एच भी नहीं लगाया, पीएटी कर रखा है। हट। ये हमारा स्टूडेंट नहीं है भाई, हाँ ये कैसी कैसी बात कर रहा है, ठीक है। अगला सवाल बेटा हमारे पास डायोड्स का आ गया है, ठीक है, yes. Hmm, which of the following will, uh, would have the diode in conducting state? तो conducting means forward bias, ideal diode है फॉरवर्ड बायस, तो ये आपका पी साइड है, ये आपका एन साइड है, ये लोअर पोटेंशियल, तो ये तो रिवर्स बायस हो गया बेटा, ठीक है। ये आपका पी साइड है, ये आपका एन साइड है, ये आपका हायर है, ये लोअर है, तो ऑब्वियस सी बात है ये आपका फॉरवर्ड बायस हो गया। This will be in conducting state, B option that is going to be your answer. खत्म, आया ना? यस और नो? हाँ, अगला सवाल मेरे एंटरप्रेन्योर, two conductor having same mass, resistivity and radius of A, दो कंडक्टर है बेटा हमारे पास, ठीक है, इसको ए मान ले और इसको बी मान ले।
ठीक है, इसको ए और इसको बी, जो गिवन है एटलीस्ट वो लिख लेते हैं। इसका रेडियस है हमारे पास आर वन, मैं मान लेता हूं टू मिलीमीटर, ठीक है, and B R two is four millimetre, ये हो गया। If resistance of B is, इसका रेजिस्टेंस है, या are to की अगर मैं बात कर लूं यहां पे, ओए ये तो रेडियस are to small लेते हैं, नहीं तो कंफ्यूजन हो सकती है, ठीक है। आर वन हमें नहीं पता है, are to हमें दे रखा है that is two ohms, ठीक है। आइए आइए, हाँ तो अब कैसे करना है भाई, सीधी सी बात है, दोनों का मास सेम दे रखा है, तो density into volume pi R one का square into L one is equal to density into same material है पाई are to का स्क्वायर इंटू एल टू, तो रो पाई रो पाई गया, इतना काहे रो रहे हो, कट गया जी, रो रो। हाँ अब हमारे पास L one by L two की अगर आप बात करेंगे तो R two by R one का स्क्वायर हो जाएगा बेटा ये। और रेजिस्टेंस अगर आप रेशियो ले लें तो R two by R one rho L by A होता है, रेजिस्टिविटी भी सेम है, तो ये हो जाएगा एल टू, हमें are to he are one चाहिए तो R one by R two का रेशियो ले लीजिए, तो ये L one by L two आ जाएगा और are to का स्क्वायर बाय आर वन का स्क्वायर आ जाएगा। L one by L two को आप R two by R one रख दीजिए तो R two by R one की पावर फोर हमारे पास हो जाएगी। तो आर वन की वैल्यू आपसे पूछी गई थी, तो ये हो जाएगा are to कितना है टू, आर वन कितना है, ओए are to है हमारे पास फोर और ये है टू का पावर फोर इंटू टू, तो ये आपका टू हो गया, सिक्सटीन, थर्टी टू ओम्स आपका आंसर आ रहा होगा। अरे बोलिए भाई, यस और नो, हाँ या ना? 85 परसेंटाइल कितने पे बनेगी, डाउट <laughs> अरे भाई क्या कर रहा है, ठीक है, इसको टेंशन भी उस परसेंटाइल की है जिस पर कुछ आएगा नहीं, हम्म, जिसपे कुछ मिलेगा नहीं। हम्म, भाई 96 परसेंटाइल से नीचे गिर मत जाना, 96 सेफ साइड अगर मैं बोलूं 97 से नीचे मत गिर जाना। 85 पे पूछ रहा है कितने मार्क्स चाहिए, क्लियर? हाँ यस, अरे बोलो भाई, हाँ क्लियर, हाँ सर एनआईटी और आईआईटी सेम होता है भाई, जब स्पेलिंग में डिफरेंस है तो सेम कैसे हो जाएगा ये बता, हैं? एक में एन आ रहा है, क्योंकि जिस लेवल का तू सवाल इस समय पूछ रहा है तेरे को ऐसे ही समझा सकता हूं मैं, एक में एन आ रहा है, एक में आई आ रहा है, अलग है, ठीक है। तुम चंपक खोलो और चंपक में वो जो फोटो नहीं होता था, दो फोटो देते थे और डिफरेंस पांच अंतर गिन के बताइए, तुम्हें उसी टाइप का ही अंतर समझ आ पाएगा, ठीक है। क्योंकि अब कॉलेज में क्या डिफरेंस है एनआईटी और आईआईटी में, अब उसकी गहराइयां तुम्हें आज कहां से समझ आएंगी, है ना? यस, ठीक है, आ जाओ, हम्म, आ जाओ भैया, आ जाओ, हम्म, आ जाओ। One mole of an ideal monoatomic gas, एक और हमारे पास thermo question, one mole of an ideal monoatomic gas compared, uh, compressed adiabatically from volume 2V to V, if initial temperature of the gas was T, then the magnitude of work done in this process is, ठीक है। तो अब जरा यहां पर ध्यान से देखना, एक तो एडियाबैटिक प्रोसेस है, ठीक है, तो PV raised to power gamma आपका कांस्टेंट होता है, इसमें एन की वैल्यू वन दे रखी है, ठीक है। मोनोएटॉमिक गैस है तो सीवी अगर आप देखें थ्री आर बाई टू आपका होएगा, सीपी आपका फाइव आर बाई टू होगा और गामा आपका फाइव बाई थ्री होगा। ये सारी चीजें हो सकता है हमें जरूरत पड़े, ठीक है। अब वर्क डन बताना है, तो अगर आप यहां पर देखें वर्क डन एडियाबैटिक का, that will be P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma. लेकिन ऑप्शन की अगर नजर डालें तो वो टेम्परेचर में है, तो मैं इसको एन आर डेल्टा टी लिख सकता हूं, क्योंकि ये होगा N R T final N R T initial, तो N R T final minus T initial. Notes खोलिएगा, कुछ आपको ऐसा जरूर मिलेगा। अब मेरे को टेम्परेचर चाहिए, तो अगर मैं यहां पर देखूं पीवी रेस्ट पर गामा कांस्टेंट है, तो इसको आप लिख सकते हैं T into V raised power gamma minus one equal to constant, है ना। तो ये आ जाएगा T इंटू, पहला वॉल्यूम था, आ, टू, टू we ना, तो two raised power gamma minus one into V raised power gamma minus one equal to T final into V raised power gamma minus one. तो ये और ये तो गया, तो T into two की पावर गामा की वैल्यू है फाइव बाई थ्री, <clears throat> ये T final हो गया, तो ये आ जाएगा टू, ठीक है, और ये हो जाएगा two by three into T equal to T final. हो तो गया आप सवाल। यहां पर मैग्नीट्यूड पूछा है, एन की वैल्यू वन डाल दीजिए, आर इंटू टी आपका कॉमन आ जाएगा, टू रेस्ट पर two by three minus one divided by one minus हमारे पास फाइव बाई थ्री, यस, तो ये आपका आ जाएगा थ्री बाई टू। मैग्नीट्यूड चाहिए हमें, मैग्नीट्यूड की अगर मैं बात करूं तो three by two R T into two की power two by three minus one, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है, three by two R T two की power two by three, B option मेरे अंटर पंटर आंसर आ रहा है। ये वाला क्वेश्चन मैं कह सकता हूं this will be in moderate category. Clear? ध्यान से सुनिए, इसको मैं कह देता हूं, यही वाला एक क्वेश्चन आपको यहां पर मिल रहा है मॉडरेट। देखो भाई, हमारे पास वर्क डन, अब कईयों को वर्क डन याद नहीं होगा। एक एडियाबैटिक प्रोसेस में डेल्टा क्यू जीरो है, तो delta Q is equal to delta U plus work done आपका रहता है, ये तो जीरो हो गया, तो डेल्टा यू का negative is nothing but the work done, और इंटरनल एनर्जी तो हमेशा minus N C V delta T आपका वर्क डन रहता है। तो सीवी की अगर आप बात करें, R upon gamma minus one into delta T is equal to work done, ये आ गया हमारे पास। इसी को मैंने वन माइनस गामा यहां पर लिख रखा है। अब सवाल में टेम्परेचर के टर्म्स में चल रहा है भाई, तो वॉल्यूम का हमारा कोई लेना देना नहीं है, तो मैंने टेम्परेचर और वॉल्यूम के लिए करा। अब सर यहाँ से यहाँ कैसे आए, तो इसको भी लिख लीजिए। पीवी रेज टू पावर गामा अगर आपका कांस्टेंट है और आइडियल गैस है तो पीवी इक्वल टू एनआरटी आपके पास रहेगा। तो मैं पी की बात करूँ, एनआरटी बाय वी आप कर सकते हैं, तो यहाँ पे T by V into V raise to power gamma constant होना चाहिए, तो T into V raise to power gamma minus one भी कांस्टेंट होना चाहिए इस पूरे प्रोसेस में। तो हमारे पास यहाँ पर ये वाला पार्ट आ गया। और मोनोएटॉमिक गैस के डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारे पास थ्री है, तो एफ आर बाई टू हमारे पास सीवी होता है, तो three R by two, CP minus CV equal to R, CP आ गया, और gamma adiabatic constant CP by CV का रेशियो होता है। क्लियर? हाँ सर, टेंथ वाले देख सकते हैं, आँखें हैं तो दिखेगा ही, ठीक है, ऐसा थोड़ा होता है, है? टेंथ वाले बच्चों के लिए ग्यारहवीं की कुछ चीजें दिखाई नहीं देती। <laughs> स्टेशनरी जाते हैं, यहाँ अंधेरा अंधेरा अंधेरा, बस एक किताब दिखाई दे रही है, उसको खरीद लेंगे। भाई आँखें तो तुम्हारे पास भी हैं, तू देख के ही तो टाइप कर रहा होगा, है? या बचपन से ही तेरी उंगलियाँ हमेशा कीबोर्ड के हिसाब से चलती आई हैं, है? तेरे को कैसे पता लगा कि यहाँ पर जो JEE Mains का डिस्कशन हो रहा है यहीं पे पूछना है राजवंश सर से? देख के ही तो कर रहा होगा, आँख तो होगी, और अगर आँख है तो देख ले, दिमाग है, अब वही बात है, दिमाग है तो नहीं देखेगा क्योंकि अभी जरूरत नहीं, लेकिन उसमें तो हाथ ढीला ही है क्योंकि तुमने पूछ लिया है सवाल, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ तो कुछ है नहीं, बस आँख ही है, तो देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। यस, हाँ, ओके, क्या करें भैया, क्या करें हमारे पास, ठीक है। अभी फिर से पढ़ाना है क्या? ना ना, केमिस्ट्री वालों का, हाँ, इतने पैसे में बस इतना ही मिलेगा, एक बार मिलेगा, अगर बार बार चाहिए तो दोबारा से देखिएगा, ठीक है। हाँ भाई देखो, चौवालीस मिनट हमें लगे हैं डिस्कस करने में, एग्जाम में अगर आप करोगे तो ये हाफ एन आवर, अगर मैं फिजिक्स की बात करूँ, ठीक है, कंप्लीट फिजिक्स आपको हाफ एन आवर में हो जानी चाहिए, थर्टी मिनट्स पढ़ के जाओगे तो थर्टी थर्टी मिनट्स लगेगा, नहीं पढ़ के जाओगे तो थर्टी मिनट्स हो जाएगा, ठीक है। हाँ यस, हाँ सर कल के पेपर के लिए क्या करूँ? बस इसके बाद मैं आपको पहले बता दिया है, वैसे तो आँख से ज्यादा तो इनके पास कान और दिमाग होना चाहिए, ठीक है। ओनली your short notes revise करें। सर वो तो बनाया ही नहीं, अरे दादा रे दादा क्या कर लिए रे अब का, हाँ माइंड मैप सीरीज सर लोगों ने पढ़ा रखी है, माइंड मैप सीरीज देख लीजिएगा। इफ नॉट, कामचोर भी तो बहुत है।
ठीक है सर, अब वो कहां है? इस धरती पे कहीं ना कहीं है, अब हमको नहीं पता है कहां है, ठीक है। इसके बाद आप शिफ्ट के डिस्कशंस, शिफ्ट के डिस्कशंस को सॉल्व करिए क्वेश्चंस को, ठीक है। This is the last thing which you can do at this time, क्योंकि इसके बाद आप अपने आप को और ओवरबर्डन नहीं कर सकते, ठीक है। हम्म, क्लियर? हम्म, अरे वो कौन है साइक्लोट्रॉन वाला? अबे झोंक के जैसे चिपके पड़े हो, हट गया है यार। हाँ ठीक है। हम्म, भाई एक कह रहा है फिफ्थ अप्रैल की शिफ्ट टू का बता दीजिए। अरे भाई आगे आने वाली जितनी शिफ्ट होंगी इन्हीं पेपर्स के अराउंड मिलेगा। ती-, चार, तीन चार क्वेश्चन तो तेरे को डायरेक्टली मिल जाएंगे, डायरेक्टली ये नहीं कि एग्जैक्टली कॉपी, इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर मिल जाएंगे, ठीक है। तो तू एक बार ट्राई कर लेना, ओके यस, हाँ ओके यस। तो जितने भी बच्चे यहां पर आने वाले शिफ्ट में, आ, एग्जाम देंगे, I wish you all the best, ठीक है। हाँ, wish you all the best, अच्छे से पढ़ाई करिएगा, ठीक है। हाँ, और ये शिफ्ट खत्म, अगर कोई प्रयास वाले बच्चे हैं तो जैसे आपका JEE Mains का शिफ्ट खत्म होगा तो मैं आपकी क्लास में आऊंगा, ठीक है। एडवांस की कुछ चीजें को हम लोग डिस्कस करेंगे। Clear? Love you all, love you all, love you all. अच्छे से पढ़ाई करिए। देखिए यार, हर बार, हर बार जब भी आपका बैच लॉन्च होता है, ठीक है, तो आपको कुछ बेसिक चीजें बताई जाती हैं, ठीक है, वही बेसिक चीजें लगानी है, ठीक है। और JEE Mains का तो मैं लिटरली बता रहा हूं, बस एक टीचर को आप, कोई भी टीचर को आप फॉलो करिए, शिद्दत से फॉलो करिए, और जो वो क्वेश्चंस बता रहे हैं बस आप उनको करिए, और साथ में पीवाईक्यूज और कर लीजिए, रेस्ट आपको लोड नहीं लेना है। हाँ, एडवांस के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। क्लास में हम लोग एडवांस की भी कुछ चीजों को डेवलप करना, सोचना सिखाते हैं, एंड it takes time. आप अचानक से देखो, अब बात क्या होती है ना, दुनिया आपको ऐसे दिखाती, ठीक है, जो स्टार्टिंग के जो टॉप हंड्रेड के बच्चे हैं ना, बोलना नहीं चाहिए लेकिन रियलिटी है ये, उनकी तैयारी ग्यारहवीं, बहुत ही कम बच्चे उनमें से होते हैं जिनकी तैयारी ग्यारहवीं में स्टार्ट होती है, ठीक है, नहीं तो वो पहले से स्टार्ट कर चुके होते हैं। उनका एप्टीट्यूड इतना होता है कि वो थोड़ा सा पहले से ही नाइन्थ क्लास में जब उनके पास फोर्सेस एंड प्रेशर और ये सारी चीजें, न्यूटन लॉस, ये सारी चीजें आ रही होती है, तो वो इलेवेंथ को वहीं से टच कर रहे होते हैं, ठीक है। तो उस रेस में आप थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं क्योंकि आप ग्यारहवीं में स्टार्ट कर रहे हो, ग्यारहवीं में भी आप काम चोरी से स्टार्ट कर रहे हैं, वो मेहनत से स्टार्ट कर रहे हैं। तो अब आपको क्या लगता है ना कि अचानक से मेरे साथ, मेरे से सारे एडवांस के सवाल हो जाए, ऐसा नहीं होता, ठीक है। आपको टाइम लगता है, ठीक है। अब मैं एज अ नॉर्मल स्टूडेंट था, मेरे को भी टाइम लग रहा था, लेकिन मैं उससे घबरा नहीं रहा था। भाई जितना हो पा रहा उतना ही तो करेंगे भाई, इंसान ही तो है ना, अपनी लिमिट पे पहुंचने की कोशिश कर सकते हैं। लिमिट को क्रॉस करोगे पागल वागल हो जाओगे, है ना। तो इससे बेटर है कि आप अपने आप को हेल्दी स्टेट में रख के लर्निंग एटीट्यूड आप रखिए, आप सीखते चलिए। एडवांस अचानक रातों रात नहीं इंप्रूव करता है। आपके बेसिक चीजें, अब देखो JEE Mains अगर आप अच्छे से दे पा रहे हैं, आपका स्कोर अच्छा आ रहा है, डेफिनेट ये एक इंडिकेशन है कि आपके फॉर्मुलेज याद है, आपको चीजें पता है, बेसिक चीजें छोटी छोटी पता है। अब उनको मिक्स कैसे करना है, उनको जोड़ना कैसे है, उनके ऊपर क्वेश्चंस कैसे करनी है, वो आपकी एडवांस की एनालिसिस हो जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले जितने भी बच्चे हैं JEE Mains पर फोकस करिए, ठीक है। JEE Mains खत्म होने के बाद आप एडवांस पर जाइएगा। क्लियर? यस, हाँ क्लियर। पीडीएफ क्यों नहीं देते? सब कुछ हमसे ही ले लियो, हाँ सब कुछ हमसे ही ले लियो। अरे ऐप में मिलता होगा यार। हम्म, यस, इनको देखो अब की बार सौ पार <laughs> बेटा रैंक भी लाख पार आएगी। हाँ ढंग से पढ़ ले, बकैती कम कर, सुबह सुबह आ गया है। मेरे को देखते याद है इसमें से ना दो हजार बच्चे सिर्फ इसलिए, अरे चलो राजो सर आए मजा आएगा, बकैती करने आ जाते हैं मेरे साथ। अब मेरे को जाना है लेकिन मैं जा नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मेरा मन भी कर रहा है। <laughs> बहुत दिनों बाद ऑनलाइन आए हैं भाई साहब। यस, हाँ ओके, तो I wish you all the best, ठीक है। हंसते मुस्कुराते रहिए। देखो लाइफ का ये दौर है, थोड़ा सा स्ट्रेसफुल हो सकता है लेकिन गुजर जाएगा। लेकिन हाँ, गुजरने के बाद समय तभी सही होगा जब आप ये यहां से सीख लें कि आपसे गलतियां क्या हुई हैं। ओके, यस, हाँ चलिए भाई, तो I hope आपके केमिस्ट्री वाले फैकल्टी अभी आ गए होंगे, जो जिन लोगों को भी डिस्कशन कराना है, ठीक है, तो मैं उनको माइक हैंड ओवर कर देता हूं, ठीक है। चलिए चलिए, तो ऑल the best मेरी तरफ से आप सभी लोगों को, ठीक है। हाँ चलिए भाई, tata bye bye, take care, पढ़ते रहिए, मचाते रहिए।
हेलो हेलो हेलो, ऑन कर रहा हूँ भाई, ऑन है क्या? मैं दिखाई दे रहा हूँ भाई, एक बार बताना। पहले वैसे फिजिकल का पार्ट था, लेकिन अभी सर पहुंच नहीं पाए थे तो मैंने सोचा मैं ही ले लेता हूँ क्लास। बोलो बोलो बोलो, आवाज जा रही है क्या? Hello guys, hello hello hello, good morning good morning good morning good morning. Late OP मैं नहीं हूं भाई, लेट ओपी कोई और है। हाँ उसकी जगह पे मैं ले रहा हूं। पहले फिजिकल का पार्ट था, कोई बात नहीं। आवाज कम आ रही है? राधे राधे भैया, Shri Radhe, good morning good morning. हाँ अभी आएंगे फिजिकल वाले मास्टर, उनको कहना लेट ओपी। वो तो मैं ऐसे गुजर रहा था, भाई साहब ने पकड़ लिया कि अरे कहाँ जा रहे हो भाई, यही है क्ला-, क्लास आपकी। <laughs> चलिए शुरू करते हैं। ओके ओके ओके, तो मैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाला पार्ट डिस्कस कर देता हूं। पहला क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत रहा, ठीक है जी। वैसे बताइए अभी तक जो डिस्कशन हुआ कैसा रहा, मतलब क्या लग रहा है, कठिन आया है पेपर, आसान आया, आपको क्या नजर आ रहा है? बोलो बोलो भाई, थोड़ा बातचीत कर लें फिर शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन करो, क्वेश्चन करते रहो, ऐसा नहीं कि खाली हमारी बातें सुननी है, इसके जवाब भी बताने हैं। लग जाओ भाई, तुरंत शुरू हो जाएंगे। इजी है, बहुत ही आसान है, वेरी वेरी गुड। वैसे जवाब तो तुमने बता ही दिया है, खास जरूरत है नहीं यहाँ पे। पिरामिडल शेप कौन सा होगा, है ना जी, सबका बनाना स्ट्रक्चर आता होगा, ये एक बार देख लें अगर चाहो तो, क्योंकि पेपर देने जाओगे तो कोई जरूरी तो नहीं है ना भाई कि यही वाला क्वेश्चन दोबारा आएगा। ठीक है जी, ओके। कितने नेगेटिव चार्ज थे? दो नेगेटिव चार्ज, तो बाकी ऑक्सीजन पे यहाँ पे इस तरीके से डबल बॉन्ड। चलो इसका नाम बताओ, कमेंट करके इसका नाम बताओ, और यहाँ पर सल्फर के इंडिविजुअल ऑक्सीडेशन स्टेट्स बताइए, दोनों सल्फर के इंडिविजुअल ऑक्सीडेशन स्टेट्स बताइए। यहाँ पर क्या ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा और यहाँ पर क्या ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा बताइए। चलिए चलो भाई लग जाओ। यहाँ वाले सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट बताएँगे, यहाँ वाले सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होगा और यहाँ वाले का कितना होगा। तो ये सल्फर सल्फर से कनेक्टेड है, सेम एलिमेंट से कनेक्टेड है, चार्ज जो होंगे या कहो इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो किसी भी तरफ मूव नहीं करेंगे, दोनों चार्ज, अरे दोनों एटम सेम है इसलिए। तो इस पर क्या बोला जाएगा, जीरो आएगा जी ऑक्सीडेशन स्टेट। यहाँ पे क्या आएगा जी, कितने ऑक्सीजन लगे, तीन ऑक्सीजन, टोटल बॉन्ड चार के थ्रू, तो आप इस पे कह देते हैं यहाँ पे प्लस फोर आएगा, है ना, प्लस फोर और जीरो आएगा। सल्फेट की बात करें तो बस यहाँ ऑक्सीजन की जगह पे क्या आ जाएगा, सॉरी सल्फर की जगह क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन आ जाएगा। यहाँ पे कैसा आएगा स्ट्रक्चर, आप कहेंगे सर यहाँ पर भी sp3 होगा, ये कैसा होगा, पिरामिडल होगा। रुको दो मिनट यार, ये मेरा पाँच मिनट का, इधर आओ इधर आओ, आओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अरे नहीं तुम खड़े खड़े रहो, आए कोई बात नहीं कोई बात नहीं, इधर ही रहो तुम।
अपॉइंटमेंट है यार, दांत का अपॉइंटमेंट, दांत का दर्द हो रहा था बहुत भयंकर।
मैं कह रहा था कि ये जाने वाले थे, मैंने कहा तुम पाँच मिनट खड़े रहो, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री सिर्फ पाँच मिनट का खेला है, <laughs> यहाँ तुम पाँच मिनट खड़े रहो, अभी हम बात करेंगे यार, बहुत दिन बाद मिल रही है। ठीक है जी, यहाँ पर भी sp3 आएगा, यहाँ पर भी sp3 आएगा, यहाँ पे भी sp3 आएगा, बट यहाँ पे लोन पेयर आएगा, सल्फर पे क्या आएगा, लोन पेयर। मैं थोड़ी एक्स्ट्रा बातें बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि ये तुरंत आप कर नहीं सकते, तुरंत भी कर सकते हैं। ठीक है जी, दो नेगेटिव चार्ज, ये रहा दो नेगेटिव चार्ज, डबल बॉन्ड, तो ये कैसा आएगा, पिरामिडल, पिरामिड हो गया ना जी, तीन के अगर आप इसको मिला दें तो ट्रायंगल के बेस पर एक पिरामिड खड़ा है, तो यहाँ पर हो जाएगा पिरामिडल से। सर जवाब तुमने पहले ही बता दिया था, अच्छी बात है, समझदार बालक हो। ये क्वेश्चन करो भाई, करेक्ट ऑर्डर ऑफ आयनाइजेशन, ये बताओ भाई। आस, क्या आसान था? आसान ही आता है भाई, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कब से कठिन आने लग गई, इवन सब आसान आ रहा है, सच्ची बात तो ये है ना। चलिए जी शुरू करते हैं। Correct order of ionization enthalpy, lithium और सोडियम में पहले निकाल लो। लिथियम और सोडियम में किसका ज्यादा है जी? लिथियम का ज्यादा है। फ्लोरीन एंड क्लोरीन की बात करें तो फ्लोरीन का ज्यादा है, और हम लेफ्ट से राइट जाते हैं तो ये बिरादरी का ज्यादा आएगा, तो आप क्या कहने वाले हैं भैया, इनका ज्यादा आएगा। इस हिसाब से क्या जवाब आया, क्या जवाब आएगा भैया देख लो। फ्लोरीन क्लोरीन, इसके बाद इनमें देखें, ये रहा, ये देखो भैया फ्लोरीन क्लोरीन में इनका ज्यादा हो गया और ये भाई साहब हो गए, खत्म। ए ऑप्शन सही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। मतलब ऐसा लग रहा है ना कि सुपर लल्लू क्वेश्चन आ रहे हैं भाई, बहुत ही आसान। चलो, arrange the following in increasing order of first ionization enthalpy, किसका? बोरॉन फैमिली का दिया हुआ है, एक ही है जो ग्राफ से पढ़ाया जाता है, बोला जाता है भैया डब्ल्यू ग्राफ याद रखो, थोड़ा सा टिल्टेड डब्ल्यू बनाना होता है। पढ़ते हैं क्या कुछ ऐसा? बोलो मेरे भाई, ऐसा डब्ल्यू बनाना होता है, बस इसी से जवाब निकल के आ जाएगा।
जवाब तुम बताते रहो, ऑप्शन तुम्हें बताना है, ठीक है जी। यहां पर कौन है? यहां बैगन, यहां आलू और यहां रहा गाजर। इन थैला। रीजन बताओगे क्या, यहां पर क्या रीजन है? चलो बताओ। एल्यूमिनियम टू गैलियम जाने पर गैलियम की आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ती है, इसका रीजन क्या है ये बताइए। इस वाले का रीजन बताइए, ये वाला, इसका रीजन आप पहले बताएंगे। फिर इंडियम टू थैलियम जाने पर ये जो इंक्रीमेंट आपको दिख रहा है इतना ज्यादा, उसका क्या रीजन है, इसका क्या रीजन है? अब भाई ऊपर से नीचे जाने पर आयनाइजेशन एनर्जी तो घटनी चाहिए थी, लेकिन यहां बढ़ रही है, तो इसका क्या रीजन होगा ये पूछा जाएगा। अभी नहीं पूछा है तो कोई जरूरत नहीं है कि मतलब अगले में नहीं आएगा, आ भी सकता, जरूरी कह रहा है एक्सेप्शन है। <laughs> अबे एक्सेप्शन कोई एक्सप्लेनेशन होता है किसी चीज का, गधे आदमी, गजब मालिक हो यार तुम लोग। यस, पुअर शील्डिंग, और जब आप गैलियम को देखोगे तो इसके अंदर थ्री डी आएगा। ये भाई पहली बार मैंने ये जवाब सुना, इसके अंदर थ्री डी टेन आएगा। तो डी इलेक्ट्रॉन की पुअर शील्डिंग की वजह से आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन को निकालना कठिन होता है, इसलिए गैलियम पर ज्यादा आयनाइजेशन एनर्जी दिखाई देगी विद रिस्पेक्ट टू एल्यूमिनियम। और थैलियम वाले पर आओगे तो यहां पर फोर एफ की एंट्री हो जाती है, डी तो रहता ही रहता है। <laughs> मस्त हो भाई तुम लोग। इसके हिसाब से जवाब क्या आएगा बताओ? आयनाइजेशन एनर्जी यहां थी तो इसके हिसाब से आपको क्या दिख रहा है यहां पर? बोरॉन, इसके बाद कौन है जी? टीएल, इसके बाद कौन है? गैलियम, इसके बाद है एल्यूमिनियम और लास्ट में आता है इंडियम। ऐसा ही है ना, लास्ट में क्या आता है? इंडियम। ये थोड़ा ऊपर है, ये थोड़ा नीचे रहता है, तो टिल्टेड बनाने का मतलब ये थोड़ा नीचे भी कर लो ऐसे, ठीक। देखो कुछ मैच कर रहा है, ये रहेंगे भाई साहब, ये रहा आपका जवाब बी सही है। चलो बहुत सारे बच्चों ने बताया है, ऐसा नहीं है, ठीक है। अगला, find out the number of unpaired electrons in D subshell. भाई साहब क्या पूछ रहे हैं, बार बार यही आ रहा, देख लो अगले जो भी पेपर देने जा रहे हैं केवल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी सही से गिनना आता है तो बहुत बड़ी बात होगी तुम्हारे लिए। एनटीए ने कंप्लीटली एनसीईआरटी को ही अपना मतलब उद्देश्य माना कि यहीं तक निपटाना, इससे ऊपर जाना ही नहीं। बताएंगे बताएंगे, वेट करें। अब वैसे देखो कल मैंने डिस्कशन के टाइम पे एक चीज बोला था कि इस एक बात का ख्याल रखना, वही एक बात देख लीजिए अब आ चुकी। मैंने बोला था कि यहां पर जब भी आपको कोबाल्ट के साथ थ्री प्लस मिले तो वाटर को as a strong field ligand treat करिए। क्यों ट्रीट करेंगे मैं बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। देखो H, जो H2O है उसकी जो फील्ड स्ट्रेंथ होती है वो तो फिक्स है, लेकिन क्योंकि कोबाल्ट पे चार्ज ज्यादा हो गया तो अब क्या होगा, कोबाल्ट थ्री प्लस और वाटर के बीच में इंटरेक्शन बहुत अच्छा होगा क्योंकि चार्ज ज्यादा हो गया। जब चार्ज ज्यादा होगा तो यहां के डेल नेगेटिव के साथ इंटरेक्शन अच्छा होगा, और अगर इंटरेक्शन अच्छा होगा तो स्प्लिटिंग अच्छी होगी, अगर स्प्लिटिंग अच्छी होगी तो इसका स्ट्रॉन्ग फील्ड होना तय है। कई बार यह बोल दिया जाता है कि जो लिगेंड होते हैं उन पर कोई प्रभाव नहीं आता, नहीं भैया, वो स्ट्रॉन्ग फील्ड की तरह बिहेव करने लग जाते हैं जब ऐसे चार्जेस हमें दिखाई देते हैं। अभी मैंने ये बात कल ही बताई थी कि ये आ सकता है और अगले ही में ही आ रखा है ये, ठीक है जी। तो आप बताइए, जवाब वैसे मिल चुका है, हम पहले बता चुके हैं, सी ऑप्शन आएगा, वेरी गुड, क्योंकि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, डी सिक्स आएगा, सारे इलेक्ट्रॉन भर लेते हैं, है ना जी। ये नीचे क्या रहता है, अब इतना तो आता होगा कि ये ईजी है और ये टी टू जी है, एक दो तीन चार पांच छह, सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड यहां नजर आ रहे हैं, जीरो आएगा जी। ओके, अगला पढ़िए, which statement is slash are incorrect, इनमें से कौन सा गलत है हमें यह ढूंढना है। चलिए शुरू हो जाइए भाई, देखो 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 देखो, ऑप्शन बताओ। अभी तक फैजल सर, फैजल सर का था अभी आए नहीं है। <laughs> उनको एक बार फोन लगाओ यार, मेरा तो पांच मिनट का है। <laughs> पैसे बराबर ले रहे हैं। <laughs> अरे भाई भाई, orthonitrophenol has intermolecular hydrogen bonding, क्या बात कर रहे हो? ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में देखा जाए तो ज्यादातर आपको इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखने को मिलती है। तो पहली ही बात यहां पर इनकरेक्ट साबित हो रही है, तो इनकरेक्ट के हिसाब से पहला तो सही हो गया। अच्छा, एचएफ के अंदर क्या है? इंटरमोलिकुलर है। एचएफ के अंदर क्या लिखा है? इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। निश्चित रूप से दो एचएफ मॉलिक्यूल आपस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहे हैं, तो वहां पर इंटरमोलिकुलर बोलना सही बात है, है ना, लेकिन गलत तो नहीं है ना। The hydrogen bonds have strong influence on the structure and properties of the compound. Obviously उनके प्रॉपर्टीज पर इन्फ्लुएंस डालता है, उसको कभी, उसके हाइड्रोजन बॉन्डिंग जहां अच्छे से होती है वहां लिक्विड बनने के ज्यादा चांस होते हैं, समझते हो ना जी? यस। चलिए आगे देखते हैं। और बॉइलिंग पॉइंट पर भी असर आता है, बॉइलिंग पॉइंट पर भी असर आता है, तो ये तो सही हो गया। तो भैया ओनली वन है क्या? क्या जवाब बता रहे तुम लोग? The magnet, the magnitude of hydrogen bonding depends on the physical state of the compound. ये भी एक तरीके से सत्य कहा जाएगा। इसके रीजन होंगे कि जब सॉलिड स्टेट में रहता है तो वहां पर फिक्स पोजीशंस होती हैं और वहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बहुत अच्छे तरीके से हो पाती है, ठीक है। तो इस तरीके से यहां पर यह जवाब करके हम आगे बढ़ जाएंगे। मामला ठीक है, ओके जी। अगला देखते हैं, MnO2, फिर यहां पर एक सॉल्ट लिया है, सामने हमने डाला कंसंट्रेटेड H2SO4। अब देखो जवाब तो यही मिल चुका है कि ग्रीनिश येलो गैस यहां पर निकलती। ये लोग कौन है? ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। MnO2 क्या है? एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। बोलो क्या होगा, बोलो क्या होगा मेरे भाई, जवाब बताएं, जवाब बताएं।
तुरंत जवाब बताएंगे क्या होगा भाई, जवाब शायद मिल चुका होगा। यहां पर Cl माइनस किसमें कन्वर्ट होगा, Cl2 में, जब हम एक बढ़िया सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करेंगे। H2SO4 डाला है तो यहां पर NaCl से वो HCl में कन्वर्ट हो जाएगा, H plus Cl माइनस, बाद में वो Cl2 गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। बोलो बोलो बोलो, Cl2 गैस निकलेगी यहां पर, तो बी ऑप्शन सही है। Very very good, very very good. आ जाइए भैया, अगला देखते हैं। We have a complex of iron 3 plus ion having an electronic configuration this. अब ये पूछ रहे हैं if the complex is this then value of this. भाई साहब इसको क्वेश्चन को सही से बताएं, कुछ करना ही नहीं था। एक चीज उन्होंने पहले दिया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और उसमें उन्होंने जी लिख दिया जी। अगर T2G लिख दिया, जी मतलब जीरेड है और वो ऑक्टाहेड्रल में ही दिखाई देगा, टेट्राहेड्रल में तो वो T2 और E लिखा जाता है। तो सिर्फ ये जी देखकर ये पता चल जाएगा कि कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है और ये X और Y क्या बना रहे हैं, यहां X और Y दोनों मिलकर कोऑर्डिनेशन नंबर ही तो बना रहे हैं, तो वही कितना आ जाएगा भैया, 6 आ जाएगा। बहुत भारी दिमाग लगाना था क्या? ऐसा कुछ भी नहीं करना था जी। आइए अगला देखते हैं, अगले में आएंगे सर, अभी आ जाइए गुरुजी, आइए आइए आइए, बस इसी के आगे होगा आप वाला पोर्शन, यहां से आप ढूंढ दीजिएगा। बाकी देखो आसानी पेपर आ रहा है, कुछ कठिनाई है नहीं इसमें, ठीक है। और मैं तो ये कह रहा हूं हर चैप्टर में वही दो चार बातें हैं जो पूछी जाती हैं और वही आ भी रही हैं, वही फिजिकल के लिए भी सही है, वही ऑर्गेनिक के लिए भी सही है, हर जगह वही बातें बार बार पूछी जा रही हैं। तो चलिए सर लीजिएगा, चलो भैया आनंद लीजिए।
हाँ भाई, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो ऑर्गेनिक का पेपर तो यार मेरे को तो इजी लगा बिल्कुल देखने के, मतलब अगर फर्स्ट शिफ्ट का देखा जाए तो उसके कंपेयर में थोड़ा ठीक है, बट फिर भी है मतलब इजी। तो ओवरऑल हमारे पास इजी आने वाले हैं एनसीईआरटी बेसिस, मतलब आप अगर कहीं से भी कुछ भी पढ़ रहे हो, मतलब किसी के भी नोट्स पढ़ रहे हो आप, आपने जो भी क्लास अपने नोट्स बना रखे हैं, सारी चीजें वहीं से आने वाला है, सब कुछ वहीं से आने वाला है। चले भाई करें स्टार्ट। मतलब आपको यही है कि मैं अगर आपको ये बताना चाहूं कि आगे आपकी शिफ्ट आने वाली है तो आपको क्या करना है, तो उसके लिए मेरा यही सजेशन है कि आप अपने नोट्स अच्छे से रिवाइज कर ले पूरे, ठीक है, किसी भी पोर्शन को छोड़े ना, किसी भी पोर्शन को छोड़े नहीं, ठीक है। कॉलर माइक वाली वायर होगी यार, देखो कहीं पे। चलो देखते हैं क्वेश्चन, देखते हैं हमारे पास ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है भाई, ये हमारे पास बहुत ही इजी क्वेश्चन दे रखा है। जैसे हमारे पास यहां पर देखा आपने कि 2 डिग्री एल्काइल हैलाइड दे रखा है हमारे पास, कितने डिग्री दे रखा है, 2 डिग्री। तो ये 2 डिग्री जैसे ही एल्काइल हैलाइड दे रखा है तो हमारे पास हाँ भाई टू डिग्री है। और ये क्या दे रखा है? एल्कोहलिक केओएच। एल्कोहलिक केओएच के साथ टू डिग्री क्या होगा? एलिमिनेशन होगा। एलिमिनेशन में हमारे पास कौन सा होगा बेटा? ये हो जाएगा ई टू रिएक्शन, क्योंकि क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है। अब ई टू रिएक्शन हो रही है तो ई टू रिएक्शन में हमारे पास बीटा हाइड्रोजन देखने हैं अपन को, क्या देखने हैं? बीटा हाइड्रोजन। तो ये कार्बन हो गया अल्फा, और इसके जस्ट पास वाला जो कार्बन है sp3 hybrid है, ये बीटा कार्बन है, और ये भी हमारे पास कौन सा है? बीटा। तो सबसे पहले तो चेक करो कि भैया किस किस के पास हमारे पास बीटा हाइड्रोजन है। सेटजेफ एचजेफ कुछ नहीं देखना होता यहाँ पर, सेटजेफ बाद में देखना होता है, पहले आपको देखना है कि मेजर प्रोडक्ट पूछा है तो सेटजेफ कॉन्सेप्ट नहीं होता है मेजर प्रोडक्ट का। मेजर प्रोडक्ट का कॉन्सेप्ट होता है कि जो एल्कीन स्टेबल बन रही है, मोर स्टेबल, वो मेजर होगा, ना कि सेटजेफ। दिमाग में जिन्होंने सेटजेफ बिठा रखा है वहां पर माइनस वन हो गया होगा लोगों का, ठीक है। तो यहां पर क्या आएगा हमारे पास कि भैया ये भी, इधर भी बीटा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, इधर भी बीटा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो हमारे पास दो प्रोडक्ट बनेंगे। यहीं पर देख लेते हैं हमारे पास, अगर ये वाला हाइड्रोजन जाएगा तो हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा ये, ठीक है। और अगर हमारे पास ये वाला हाइड्रोजन जाता है, नीचे वाला हाइड्रोजन बेंजीन रिंग के पास बेंजाइल वाला हाइड्रोजन जाएगा, तो यहां पर हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा ये, ठीक है। अब इन दोनों में से अगर स्टेबिलिटी देखी जाए तो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन अगर देखोगे तो यहां पर ज्यादा मिलेंगे, बट हम ज्यादा प्रायोरिटी किसको देते हैं? रेजोनेंस को। तो ये जो डबल बॉन्ड है, डबल सिंगल डबल, ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है और इसीलिए सी जो है वो मेजर हो जाएगा। क्लियर? हाँ, अगर मान लो यहां पर रेजोनेंस नहीं होता देन फिर हमारे पास कौन सा आंसर हो जाता? ए। बोलो क्लियर है? तो अभी करेक्ट आंसर क्या आएगा बेटा? सी होगा। सी किया होगा, यस। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई हमारे पास नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट में क्या दे रखा है हमारे पास? IUPAC name of catechol is. तो ये बताया गया होगा आपको भी कि भैया एनसीईआरटी में जो भी कंपाउंड्स दे रखे हैं, जिनके कॉमन नेम दे रखे हैं, तो उनका आईयूपीएसी नेम आपको मतलब उनकी स्ट्रक्चर आनी चाहिए, क्योंकि स्ट्रक्चर के बेसिस पर, नेम के बेसिस पर वो आपसे आईयूपीएसी नेम पूछ लेगा। तो अगर कॉमन नेम आपको नहीं पता है तो आप उसका आईयूपीएसी नेम नहीं लिख पाओगे, क्योंकि कॉमन नेम से ही स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे। तो यहां पर पूछा है कि आईयूपीएसी नेम ऑफ कैटेकोल, तो अब आपको कैटेकोल पता होना चाहिए। तो कैटेकोल क्या होता है हमारे पास? फिनोल के तीन डेरिवेटिव होते हैं हमारे पास। कैटेकोल होता है हमारे पास ओ एच ओ एच, ये हमारे पास कैटेकोल, ठीक है। उसके बाद रिसोर्सिनॉल ओ एच ओ एच और O H O H, clear. ये आ गया हमारे पास। तो यहाँ पर कैटेकोल जो है वो कौन सा है हमारे पास, ये है बेटा कैटेकोल। ये कौन सा है हमारे पास, कैटेकोल। हाँ ये क्विनोल हो गया, क्लियर। तो अब हमारे पास यहाँ पर जब कैटेकोल हमारे पास ये दे रखा है तो इसका आईयूपीएसी नेम लिखना है। तो देखो वन थ्री ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो आप इजीली, वन थ्री वन फोर गया, थ्री पर हाइड्रोक्सी है नहीं है तो वन टू पर है, तो बेंजीन वन टू डाइओल। क्यों वन टू डाइओल क्यों बोल रहे हैं यहाँ पर, फिनॉल क्यों नहीं बोलते? फिनॉल इसलिए नहीं बोलते बेटा क्योंकि यहाँ पर दोनों ही जो फंक्शनल ग्रुप है वो OH है, तो दोनों को सेम प्रायोरिटी पर रखना होता है, दोनों ही मेन चेन में आ रहे हैं तो सेम प्रायोरिटी पर रखेंगे, इसलिए बेंजीन वन टू डाइओल। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा हमारे पास। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा बेटा, ए आंसर आ जाएगा। बोलो भाई क्लियर है क्या? यस डन। इसका आ जाएगा बेंजीन वन थ्री डाइओल, इसका आ जाएगा बेंजीन वन थ्री डाइओल। ये वन थ्री डाइओल जो है वो रिसोर्सिनॉल है बेटा, ये रिसोर्सिनॉल है, एनसीईआरटी में दे रखे हैं ना, और ये हमारे पास क्विनोल हो गया, और इसका नेम हो जाएगा बेंजीन वन फोर डाइओल, क्लियर। तो अब यहाँ पर जैसे मान लो कि इन्होंने क्या किया, फिनॉल से पूछ लिया है, तो पॉसिबिलिटी है कि जो हमारे पास एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड वाला चैप्टर है वहाँ पर जो कॉमन नेम दे रखे हैं आपको, वहाँ से आईयूपीएसी नेम आ सकता है। तो इसका मतलब है कि एनसीईआरटी से आप एक बार वो कॉमन नेम देख लीजिएगा कि आपको वो स्ट्रक्चर्स आती है नहीं आती, एमाइंस वाले चैप्टर की देख लीजिएगा, ठीक है। तो वहाँ से कॉमन नेम से आईयूपीएसी क्वेश्चन आ सकता है, क्लियर। नेक्स्ट अगर देखा जाए हमारे पास क्वेश्चन, तो नेक्स्ट हमारे पास ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, मतलब क्या पूछ लिया, सिग्मा और पाई का कैलकुलेट करवा रखा है। तो सिग्मा और पाई में तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आएगी नहीं, यस और नो? बोलो भाई। सिग्मा और पाई में तो कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। इस बार आईयूपीएसी के दो क्वेश्चन आ गए, अपन ऐसा बोल सकते हैं यहाँ पर। आईयूपीएसी के कितने क्वेश्चन आ गए, दो। देखो क्या दे रखा है इसमें, two oxo four hex four yne oic acid. तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि वर्ड रूट में कितने कार्बन है यहाँ पर, मेन चेन में हमारे पास कितने आ जाएँगे, छह, क्योंकि एक्स बोल रखा है, तो छह कार्बन बना दो, एक दो तीन चार पाँच छह, ये तो आ गया हमारे पास। ओइक एसिड बोल रखा है, इसका मतलब ये है कि जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो फर्स्ट कार्बन पर ही होगा, तो जहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड नंबरिंग वहीं से स्टार्ट हो ही गई, one two three four five six. और वैसे भी यहाँ पर आपको एग्जैक्टली स्ट्रक्चर बनाने की जरूरत ही नहीं है, अगर डबल बॉन्ड या फिर डबल बॉन्ड ओ ऑक्सो वगैरह के अगर इधर उधर लगा देते हो तो अभी सिग्मा और पाई तो चेंज होने वाले नहीं है, सिग्मा और पाई तो चेंज होने वाले नहीं है। बात समझ में आ रही है क्या? तो यहाँ पर हमें क्या करना है, टू पर ऑक्सो, तो ऑक्सो किसके लिए होता है? कीटोन और एल्डिहाइड के लिए, तो टू पर कीटोन ही मिलेगा, एल्डिहाइड तो मिलेगा नहीं, तो ये आ गया डबल बॉन्ड ओ। और फोर पर क्या दे रखा है? आइन, तो फोर पर आ गया ये ट्रिपल बॉन्ड। बस अब आपको ये करना है, तो वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए आप बस जल्दबाजी में किसी ने रॉन्ग किया होगा, अदरवाइज इसके रॉन्ग होने का कोई चांस है नहीं। तो यहाँ पर आ जाएगा एच एच, ये चार हो गए। तो यहाँ पर अभी सिग्मा अगर काउंट करोगे तो हमारे पास कितना आ गया? सिग्मा यहाँ पर काउंट करोगे तो बेटा कितना आएगा सिग्मा? देखो one two three four five six seven, sorry one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen और एक ये फोर्टीन, फोर्टीन तो आ गए सिग्मा। और पाई कितने हमारे पास? एक पाई, दो पाई और दो ये फोर पाई है, तो टोटल कितना आ गया? एटीन आया है। कितना आया भाई? एटीन आएगा, एटीन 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 बिल्कुल सही है। किसी ने मिस्टेक की होगी तो मतलब इसमें मिस्टेक करने का चांस ये नहीं है, जिसको मतलब कोई सिग्मा छोड़ दिया या फिर यहाँ पर मान लो एक्स्ट्रा हाइड्रोजन वगैरह लगा दिया तो ही पॉसिबिलिटी है, अदरवाइज हमारे पास नहीं है। इसमें रॉन्ग करने का चांस ही नहीं दिया उन्होंने, बोला भाई रॉन्ग नहीं करना है, ये ये सही करना है। पांच पर नहीं बनाया है बेटा, चार पर बनाया है, इधर से हो रही है, इधर से थोड़ी ना हो रही है, ये फोर पर आइन है, अगर आप यहां लगाओगे तो थ्री पर आएगा, फोर टू फाइव जा रहे हैं तो आ रहा है, तो मिनिमम वाला काउंट होता है। क्लियर? मेहता जी थोड़ा ध्यान दो, ज्ञान कम दर्शाना है। हाँ भाई ये हमारे पास कंपाउंड दे रखा है ओजोनोलिसिस, यार मतलब बहुत, ये तो दिमाग में छपा रहता है ओजोनोलिसिस तो। तो क्या दे रखा है उसमें भी, ओजोनोलिसिस में भी कौन सा है? रिडक्टिव है। ओजोनोलिसिस में भी कौन सा ओजोनोलिसिस है? रिडक्टिव। अगर जेड एन दे रखा हो या फिर एम ई टू एस दे रखा हो तो उस तरीके से। हाँ ऐसा हो सकता है कि नेक्स्ट वाली शिफ्ट में हमारे पास ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस आ जाए। अगर ओजोनोलिसिस का क्वेश्चन पूछता है तो ऑक्सीडेटिव में क्या करते हैं कि जहां पर डबल बॉन्ड को ब्रेक करके कार्बोक्सिलिक एसिड बन सकता है तो कार्बोक्सिलिक बनाएंगे, और नहीं बन सकता तो हम कीटोन पर रहेंगे। अभी तो हमारे पास रिडक्टिव है तो यहां ऑक्सीजन लगा दो, यहां ऑक्सीजन लगा दो, मतलब एक साइड एल्डिहाइड एक साइड कीटोन, इधर कीटोन बनेगा, इधर क्या बनेगा? एल्डिहाइड। तो ये तो रॉन्ग है। ये हमारे पास क्या, ये कीटोन दे रखा है, इसमें तो तीन तीन, ये तो रॉन्ग है, तो ये दो तो रॉन्ग हो गए, ठीक है। यहां पर अब हमारे पास देखोगे तो क्या बनेंगे, कार्बन कितने हमारे पास, टोटल कार्बन सात है, तो कार्बन से भी कैलकुलेट करके देखो one two three four five six seven, सात कार्बन दे रखे हैं, one two three four five six seven, carbon से एलिमिनेट नहीं हो रहा। तो अब आप सिंपल देख लो हमारे पास क्या बनेगा, ये बन जाएगा हमारे पास इधर सी डबल बॉन्ड ओ और ये आ गया सी एच थ्री। वैसे फर्स्ट ऑप्शन नहीं है, सभी को दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पर इथाइल दे रखा है, क्या दे रखा है? इथाइल, और जबकि यहाँ पर क्या है हमारे पास मिथाइल आएगा। Then C H two, उसके बाद फिर सी एच टू, then फिर सी एच टू, then फिर सी एच टू, और लास्ट में क्या आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और ये आ गया एच। तो सात कार्बन आ गए हमारे पास, एक दो तीन चार पांच छह सात। कहां दे रखा है ये? इसी में दे रखा है हमारे पास बी में। तो करेक्ट आंसर बॉम्बे होगा भाई। बोलो भाई, डन है?
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट अगर क्वेश्चन देखें तो अब देखो, अच्छा अगर मान लो यहीं पर मान लेता हूं कि अगर वो ऑक्सीडेटिव पूछता, अगर वो कौन सा पूछता, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस पूछ लेता, तो ऑक्सीडेटिव में क्या करते हैं अपन, ऑक्सीडेटिव में हमारे पास जो लेफ्ट साइड है, मतलब ये तो सेम ही रहता, ये जो है सिर्फ किस में चेंज हो जाता, C double bond O O H में। और ऑक्सीडेटिव कब होता, जब वहां पर यहां पर जेड एन ना दिया होता, क्या नहीं दिया होता, जेड एन नहीं दिया होता तब हमारे पास। क्लियर है क्या? क्लियर? हाँ भाई, ये एक थोड़ा ठीक ठीक सा क्वेश्चन दिया है, मतलब थोड़ा ठीक है ये, मतलब ठीक क्वेश्चन है। यहां पर ऐसा नहीं कि भाई एनसीईआरटी से बाहर है, नहीं, सिंपल है, बस सीक्वेंस रिएक्शन दे दी, सीक्वेंशियल रिएक्शन दे दी। हमारे पास दो रिएक्शन दे रखी है, दो या तीन बोल सकते हो आप, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास देखो फिर से यहां पर इस पेपर में एलिमिनेशन रिएक्शन दो बार आ गई है, और दोनों बार कौन सी आई है, ई टू रिएक्शन आई है। क्या दे रखा है, वन डिग्री। अब वन डिग्री में एल्काइल हैलाइड दे रखा है, वन डिग्री एल्काइल हैलाइड होता है तो एल्कोहलिक केओएच के साथ सब्स्टिट्यूशन की भी पॉसिबिलिटी होती है, बट उसने इस पॉसिबिलिटी को हटाने के लिए क्या कर दिया उसने, भैया हीट दे दिया, और हीट जैसे दे दिया तो फिर ये पक्का हो गया कि भैया क्या करवाना है अपन को, एलिमिनेशन करवाना है। और एलिमिनेशन में यहां पर बी आर, यहां से एच, तो ये क्या जाएगा, ई टू रिएक्शन होगी यहां से, तो ये डबल बॉन्ड बन जाएगा, प्रोपीन बन गया। क्या बन गया, प्रोपीन। इसमें मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। क्लियर भाई, ये क्या बन गया, प्रोपीन। अब इसके साथ हमारे पास दो रिएक्शन दे रखी है, एक है हमारे पास acidic hydrolysis, sir B and C का नेम पूछा था, नेम पूछेगा नेम भी बता देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेम पूछेंगे नेम बता देंगे, ठीक है। चलो देख लेते हैं हमारे पास। अब ये तो मतलब जैसा स्टूडेंट्स ने बताया उसके बेसिस पर मेमोरी बेस है बेटा, तो कुछ चेंजेस हो सकते हैं क्वेश्चंस में, बट बेसिकली आसपास इसके आसपास ही कुछ क्वेश्चन होगा, ठीक है। अब यहां पर हमारे पास क्या आएगा, यहां पर ए दे रखा है तो ए में हमारे पास ये हो गया प्रोपीन। अब प्रोपीन के साथ एसिडिक हाइड्रोलिसिस दे रखा है, एसिडिक हाइड्रोलाइसिस दे रखा है, तो एसिडिक हाइड्रोलाइसिस में हमारे पास क्या होगा, यहां पर एसिडिक हाइड्रोलिसिस क्या, क्या होता है, H plus और H2O। तो सबसे पहले हमारे पास बनता है कार्बोकेटायन, तो ये बन गया कार्बोकेटायन, ठीक है, H यहां पर जुड़ गया है। अब इसके बाद रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी होती तो करवाते, बट इस क्वेश्चन में रीअरेंजमेंट जैसा कुछ हो ही नहीं रहा, तो अब हमारे पास H2O से क्या जुड़ जाएगा, OH, तो ये बन गया हमारे पास OH। मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये आ गया B, क्लियर। और ये हमारे पास क्या है, BH3, डाइबोरेन वाली रिएक्शन है, तो अरे कौन सी रिएक्शन है? डाइबोरेन। इसमें क्या होता है हमारे पास? एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन होता है। क्या होता है? एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन। तो अगर यहाँ पर B H three T H F वाली रिएक्शन कराते हो आप, B H three T H F, और देन हमारे पास क्या आएगा? फर्स्ट ये है और सेकंड क्या है हमारे पास? H two O two O H minus. तो H two O two H minus के साथ हमारे पास एंटी एडिशन कराना है बस, एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? इधर ओ एच आ जाएगा। अब एक बच्चा बोल रहा था सर आईयूपीएसी नेम पूछा था, आईयूपीएसी नेम पूछा तो क्या हो जाएगा? प्रोपेन टू ऑल। क्या हो जाएगा भाई? प्रोपेन टू ऑल। क्लियर। और यहां पर अगर बात करोगे हमारे पास तो ये क्या है? प्रोपेन वन ऑल। तो ये तो इनका आईयूपीएसी नेम हो गया। क्लियर। अब ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या दे रखा है? B and C functional isomers है। बी और सी फंक्शनल आइसोमर्स है क्या? नहीं है। क्यों? क्योंकि बी ये हो गया और ये क्या हो गया? सी। बी और सी कौन से आइसोमर है बताना एक बार कमेंट करके। हाँ, पोजीशन आइसोमर्स है, प्रियांशु बोल रहा है पोजिशनल आइसोमर्स है, बिल्कुल सही है, क्योंकि OH ग्रुप की पोजीशन क्या डिफरेंट है। फंक्शनल के लिए तो फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट होना चाहिए था, सही है। उसके बाद हमारे पास दूसरा उसने बोला है कि A is acidic dehydration product of B. A जो है हमारे पास, ए क्या है ये? अगर एसिडिक डिहाइड्रेशन करे बी का तो हमें ए मिलेगा, देख लेते हैं। तो यहां पर अगर मैं इसका एसिडिक डिहाइड्रेशन करता हूं, मतलब यह है कि कंसंट्रेट H2SO4 के साथ रिएक्शन हो रही है, तो कंसंट्रेट H2SO4 के साथ रिएक्शन होगी तो यहां से H प्लस बन के और डिहाइड्रेशन होगा, तो यहां तो ऑब्वियस है क्या होगा, एल्कीन ही बनेगा। तो H2O यहां से OH यहां से H चला जाएगा, तो ये तो सही स्टेटमेंट है। देन अब ये फिर से मैं वही बता रहा हूं कि उसने एनटीए ने क्या, वैसे इसमें यही था कि अगर जिसने सारे ऑप्शंस नहीं पढ़े उसका रॉन्ग हो जाएगा, जिसने सारे ऑप्शंस नहीं पढ़े उसका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। बी तो सही है। अब बोल रहा है A is acid dehydration product of C, ये भी सही है। अगर आप सी का भी एसिडिक डिहाइड्रेशन करोगे तो भी हमारे पास क्या मिलेगा, यहां पर भी अगर कंसंट्रेट H2SO4 की रिएक्शन करवाते हो तो हमारे पास इसका भी डिहाइड्रेशन के बाद यहां से H, फिर कार्बोकैटायन बनेगा, रीअरेंज होगा, वापस से वही सेम, यही एल्कीन बन सकता है और कुछ बनेगा ही नहीं यहां पर। तो ये भी क्या है हमारे पास, सही है, दोनों ही क्या है हमारे पास, सही है। बात समझ में आ रही है क्या? बट अब उसने क्या बोल रहा है, both B and C correct, तो करेक्ट आंसर क्या आएगा, डी। तो अगर कोई बी ऑप्शन पढ़ के ही टिक कर देता है तो उसको नेगेटिव मिल जाएगा, और हो सकता है ऐसे लोगों के साथ हो क्या सकता है, ऐसा हुआ है, ऐसा होगा ही होगा। क्लियर? क्लियर? नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास क्या दे रखा है, नेक्स्ट हमारे पास ये बायोमोलिक्यूल्स का क्वेश्चन दे रखा है हमारे पास, मैच द कॉलम, और बहुत इजी वाला क्वेश्चन दे रखा है।
ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, यहाँ पर कॉलम फर्स्ट है और कॉलम सेकंड में हमारे पास कुछ दे रखा है कि इनमें क्या रिलेशन है। ये दो दो पेयर जो बना रखे हैं, पेयर बना रखे हैं, इनमें रिलेशन बताना है। पहला दे रखा है हमारे पास ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। तो ग्लूकोज में जो हमारे पास फंक्शनल ग्रुप होता है वो क्या होता है, एल्डिहाइड, और फ्रक्टोज में फंक्शनल ग्रुप होता है वो क्या होता है, कीटोन। तो एल्डिहाइड और कीटोन एक दूसरे के क्या होते हैं, फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स। तो ए में क्या आ जाएगा, क्यू। ए में क्या आ जाएगा, क्यू। क्यू कहां दे रखा है, ये दे रखा। क्लियर, <coughs> सही है। नेक्स्ट, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज एक दूसरे के क्या होते हैं, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज में सिर्फ OH के पोजीशन का चेंज होता है, एक में राइट साइड एक में लेफ्ट साइड। तो ये दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं बेटा, एनोमर। अगर एनोमेरिक कार्बन पर, क्योंकि OH का पोजीशन किस कौन से कार्बन पर चेंज रहता है, एनोमर, एनोमेरिक कार्बन पर। अब एनोमेरिक कार्बन क्या होता है बता देता हूं। एनोमेरिक कार्बन होता है हमारे पास जो functional group, main functional group वाला कार्बन होता है उसको अपन एनोमेरिक कार्बन बोलते हैं। अब एल्डिहाइड में मेन फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन कौन सा है, फर्स्ट, मतलब सॉरी ग्लूकोज में फर्स्ट रहेगा क्योंकि एल्डिहाइड है। और कीटोन में एनोमेरिक कार्बन कौन सा रहता है हमारे पास, टू, सॉरी फ्रक्टोज में कितना रहता है, टू रहता है। तो वहां पर तो OH अलग अलग पोजीशन पर हो जाता है, बट ये दोनों ही क्या है, ग्लूकोज है, दोनों ही क्या है, ग्लूकोज। तो यहां पर क्या होता है, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज में एनोमेरिक कार्बन पर OH की पोजीशन चेंज रहती है बस, और उसके अलावा कुछ नहीं रहता। लेफ्ट और राइट का पंगा है, तो उस वजह से हमारे पास क्या बनेगा, एनोमर। एनोमर किसमें दे रखा है हमारे पास, एनोमर दे रखा है पी में। तो मेरे हिसाब से इन दो से भी ऑप्शंस बन गए होंगे, ठीक है। फिर भी देख लेते हैं, ग्लूकोज और मैनोज, ग्लूकोज और मैनोज क्या होते हैं हमारे पास, एपिमर, एपिमर होते हैं। क्या होते हैं, एपिमर। और ये सी टू एपिमर है इसका, ग्लूकोज जो है हमारे पास मैनोज का कौन सा है, सी टू एपिमर है, मतलब दूसरे वाले कार्बन पर जो OH है उसकी पोजीशन क्या रहती है, डिफरेंट रहती है। क्लियर। और नेक्स्ट है हमारे पास यहां पर दे रखा है, तो ये कौन सा हो गया, एपिमर। एपिमर किसमें दे रखा है बेटा, आर में। और होमोलोगस क्या होते हैं, होमोलोगस होते हैं जिनमें एक सी एच टू का डिफरेंस रहता है, ठीक है। या मतलब नेक्स्ट सीरीज हमारे पास नेक्स्ट, तो वो कौन सा है, अल्फा राइबोज और अल्फा ग्लूकोज। तो ये क्या हो जाएंगे एक दूसरे के होमोलोगस, तो ये क्या आ जाएगा, एस। तो यहां पर हमारे पास इस तरीके से ऑप्शन मैच हो जाएंगे। क्लियर। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे पास दे रखा है थैलेमाइड। ये थैलीमाइड होगा आई थिंक, थैलेमाइड भी हो सकता है, थैलीमाइड भी हो सकता है, डिपेंड करेगा। थैलीमाइड की अगर अपन रिएक्शन करवाए P H C double bond O C L, या फिर हो सकता है हमारे पास P H C double bond O C L ना देके यहाँ पर P H C H two C L दे रखा हो, या मतलब नॉर्मल एल्काइल हैलाइड दे रखा हो, ठीक है। तो नंबर ऑफ पाई बॉन्ड बताने अपन को प्रोडक्ट में। तो पहले तो मैं ये बता देता हूं कि थैलेमाइड क्या होता है। देखो ये होता है हमारे पास phthalic acid, C double bond O H, C double bond O O H, ये होता है थैलिक एसिड।
अगर थैलिक एसिड को अपन NH3 के साथ हीट करें, हीट करना है, अगर आप हीट नहीं करोगे तो सॉल्ट बनेगा, बट अगर आप हीट कर दोगे तो हमारे पास NH2 आ जाएगा, मतलब एमाइड बन जाएगा। तो amide C double bond O NH2 और C double bond O NH2, ये बन गया हमारे पास। क्लियर? ये क्या बन गया हमारे पास? थैलेमाइड। ये हो गया हमारे पास थैलेमाइड। अब अगर इसकी स्ट्रॉन्ग हीटिंग करोगे आप, इसको और स्ट्रॉन्ग हीट करोगे तो यहां से NH3 निकलता है। क्या निकलता है? NH3। ये एनसीईआरटी की रिएक्शन है, ये किसकी रिएक्शन है? एनसीईआरटी की। तो यहां से क्या जाएगा? NH2, यहां से H गया तो हमारे पास क्या बन जाएगा बेटा? ये बन गया C डबल बॉन्ड O, यहां पर आ गया NH C double bond O NH। ये हो गया हमारे पास थैलीमाइड, ये है थैलीमाइड। तो इसके साथ पहले क्या दे रखा है? KOH। तो KOH के साथ रिएक्शन कराएंगे तो हमारे पास एसिड बेस रिएक्शन होगी। तो यहां से H जाके हमारे पास क्या बन जाएगा? H जाके हमारे पास जो प्रोडक्ट बनेगा एसिडिक, एसिड बेस रिएक्शन हो रही है, ये बन गया N minus C double bond O ये। और देन हमारे पास यहां पर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है P H C double bond O C L. तो एसिड डेरिवेटिव है, एसिड डेरिवेटिव की जो मैकेनिज्म होती है वो होती है S N A E mechanism. यहां पर कौन सी मैकेनिज्म होगी? S N E. Nucleophilic substitution by addition elimination. अगर यहां पर मान लो एल्काइल हैलाइड दे रखा है तो वो हो जाएगी एस एन टू रिएक्शन, और एस एन टू रिएक्शन होने की वजह से यहां पर हम क्या यूज नहीं कर सकते? एरोमेटिक हैलाइड यूज नहीं कर सकते, क्योंकि एरोमेटिक हैलाइड में एस एन टू रिएक्शन नहीं होती है। क्लियर? बस हो गया। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है। तो यहां पर हमारे पास सी एल हट जाएगा और एन के साथ जुड़ जाएगा, तो यहां पर एन माइनस के प्लस कर सकते हो आप। तो यहां पर हमारे पास क्या बन जाएगा? C double bond O double bond O, ये आ गया हमारे पास N C double bond और क्या दे रखा है? P H. तो पूछा क्या है इसमें, पढ़ लेते हैं अपन क्या पूछा है इसने। Number of pi bond, pi bond पूछा है तो हमारे पास देखो तीन तो इसमें, एक इधर, एक इधर, एक इधर और तीन इधर, तो टोटल कितने हो गए? तीन, तीन, छह और तीन नौ, तो टोटल पाई बॉन्ड कितने आ जाएंगे? नौ। नौ ही आया होगा, नाइन, बिल्कुल सही। लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Which of the following use in adsorption chromatography? Adsorption chromatography में हम क्या यूज करते हैं यहाँ पर? तो हमारे पास क्या क्या यूज करते हैं अपन? सिलिका जेल एड्जॉर्प्शन के लिए यूज किया जाता है, बिल्कुल सही है। उसके बाद एल्यूमिना ये भी यूज करते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा? बोथ ए एंड बी। तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, पीओसी का क्वेश्चन है, तो पीओसी वाले चैप्टर से भी क्वेश्चंस आए हैं, तो वहां से डायरेक्टली एनसीईआरटी से आते हैं। क्लियर? पूरा पेपर जो है हमारे पास ऑर्गेनिक केमिस्ट्री चाहे इनऑर्गेनिक चाहे फिजिकल कोई भी ले लीजिए आप, हमारे पास पूरा जो पेपर है वो एनसीईआरटी से ही आया है। ठीक है, तो सिर्फ ये करना है आपको, करना क्या है बेटा, बस कंप्लीट हो गया मेरा वाला सेशन। हाँ भाई, तो करना क्या है आपको यहाँ पर कि एनसीईआरटी मतलब अपने नोट्स कंप्लीट कर लीजिएगा। नोट्स अगर आपने अच्छे से रिवाइज कर लिए हैं, शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, देन इसका मतलब ये कि आप पेपर सही से अटेम्प्ट कर लोगे। पेपर का सीक्वेंस मतलब अगर सही तरीके से देखा जाए तो पहले केमिस्ट्री देन फिजिक्स और देन मैथ्स करना चाहिए, जिस तरीके का पेपर आ रहा है। क्योंकि अगर आप मैथ्स में पहले लग जाते हो, लेंदी पेपर है, थोड़ा टाइम लग गया, तो उस वजह से क्या हो जाएगा हमारे पास कि आप फिजिक्स और केमिस्ट्री में कम टाइम होने की वजह से फिर आप क्वेश्चंस हो सकता है रॉन्ग कर दो। तो इससे बढ़िया है केमिस्ट्री और फिजिक्स पहले करोगे तो आपके पास बहुत टाइम बचेगा, तो मैथ्स में प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि मैथ्स में टाइम रहेगा तो कॉन्फिडेंट रहोगे आप और क्वेश्चंस कर सकते हो इजीली। क्लियर? तो सीक्वेंस बेटा आप यही रखिएगा, हमारे पास पहले क्या रखना है, केमिस्ट्री, देन हमारे पास फिजिक्स और देन क्या करना है, मैथ्स। ठीक है, अभी आपके पास फिजिकल केमिस्ट्री वाला पोर्शन डिस्कस होगा तो वो मैं सर से बात कर लेता हूं, एक मिनट दीजिएगा बस। पीडीएफ आ जाएगी बेटा, पीडीएफ आ जाएगी।
हेलो बच्चों, हेलो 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 हेलो, मेरी आवाज आ रही है भाई? जल्दी से बताओ कैसे हो सब लोग? नहीं नहीं लेट नहीं यार, ये तो इसी तरह से चलता है, आप शिफ्टिंग में थोड़ा सा रहता है। आ, मेरी आवाज आ रही है भाई?
Thank you, thank you. हाँ भाई, बकरे गिरा दो, बकरे गिरा दो। आ, मेरी आवाज आ रही है सबको? मैं दिखाई दे रहा हूं? हाँ, आ, मजे की बात यह है कि आ, आ, फिजिकल केमिस्ट्री की वेटेज थोड़ी सी बेटर दिखाई दे रही है इस, आ, इन शिफ्ट्स में। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बच्चों के लिए एक अच्छी खबर है, because physical chemistry के ज्यादातर सवाल जो है वो, आ, हम कर लेते हैं और बहुत ज्यादा, आ, अच्छे लेवल के सवाल, जैसे कल की शिफ्ट का सवाल, अब मुझे नहीं पता वो एग्जैक्टली आया भी था कि नहीं, बट मुझे ये अच्छा लगा वो जो सवाल हम लोगों ने, अ, कल की शिफ्ट में देखा था जिसमें केमिकल काइनेटिक्स में, अ, नेट रेट कांस्टेंट की value K one K three by K two दी गई थी। आ, बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग सवाल था जिसमें बच्चों को ये आइडिया होना चाहिए कि अगर के की वैल्यूज आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं तो फिर एक्टिवेशन एनर्जीज आपस में ऐड हो जाएंगी, और वो तुम, आ, थोड़ी सी गणित के स्टूडेंट हो, तुम्हें आइडिया होगा, वो तुम अपने आप भी देख सकते हो। कल मैंने एक हिंट भी तुम्हें दी थी। आ, आज भी मैंने देखा है कि, आ, जो कल के पेपर का जो इवनिंग, कल के दिन का जो इवनिंग शिफ्ट था, आ, उसमें भी मैंने ये ऑब्जर्व किया है कि फिजिकल केमिस्ट्री के ठीक-ठीक सवाल से, आ, दिए गए थे, उसमें से एक दो सवाल ऐसे थे जो थोड़े से ठीक लग रहे थे, अदरवाइज, आ, एक नॉर्मल तरीके के सवाल दिए गए थे। और अब मैं हर बार बोलता हूं, फिर बोलूंगा, पिछले, अ, कई दिनों से, कई सालों से बोलता चला आ रहा हूं कि हर चैप्टर के सेट चार पांच बातें होती हैं, उन चार पांच बातों पर आप बीस बीस सवालों की प्रैक्टिस कर लिया करो, तुम्हारा काम मस्त चल जाएगा। लेकिन वही है कि नहीं सर, आपकी बातें इतनी समझ में नहीं आ रही हैं, हम तो सब कुछ करके जाएंगे सर, हम बैंड बजा देंगे, हर किताब को पढ़ के जाएंगे, हर जगह से पढ़ के जाएंगे, जिसका नुकसान होता है। तो इसलिए मैं फिर बोलूंगा, जिनकी शिफ्ट अभी बची हुई है, हालांकि तैयारी अच्छी करके जानी चाहिए, जहां जहां से पढ़ सकते हो वहां वहां से पढ़ लेना चाहिए, जितना समझ सकते हो उतना समझ लेना चाहिए, बट क्योंकि टाइम कम है अब, तो जिनकी भी आगे के शिफ्ट्स बचे हुए हैं, मेरा सजेशन यही है कि, आ, वो, आ, फिर यही काम करेंगे, हर चैप्टर की गिनी चुनी बातों को एक बार दोहरा लेंगे। आ, मैंने कल भी बोला था बोर मॉडल पर सवाल पूछा जाएगा, उसने एग्जैक्टली बोर पॉस्टुलेट पर, आ, सवाल कल की शिफ्ट में पूछा था। या मैंने फिर भी बोला था कंसंट्रेशन टर्म्स पे सवाल आएगा, उसने कंसंट्रेशन टर्म्स को यूज करके, आ, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट पर भी एक सवाल दिया था, आ, जो हमें बच्चों ने बताया। तो चलिए आप, आ, एक बार कर लेते हैं, आ, एक बार स्टार्ट कर लेते हैं। फिजिकल केमिस्ट्री के सवालों में अगर देखा जाए तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं हम लोग, आ, फटाफट स्टार्ट करते हैं। आ, ये एक पहला थ्योरेटिकल सवाल ले लेते हैं। आ, देखो, ऐसा बच्चों ने बताया था कि ये सवाल आया था और मुझे लगता है कि बहुत पुराना सवाल है, इसमें कुछ खास नया सवाल नहीं है। आ, इसमें इन्होंने बोला था कि आ, कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है, और तुम सब समझ रहे होगे। मुझे लगता है आप सब लोग इस बात को एग्री करेंगे आ, कि बहुत आसान आ, सवाल पूछा गया था। इसमें इन्होंने कहा है कि नंबर ऑफ एमिटेड फोटॉन्स, ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का सवाल है, बेसिक सवाल है कि अगर आप किसी भी मेटल के सरफेस पर आ, आ, फोटॉन्स की बम्बार्डिंग करते हैं तो जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो किसके ऊपर डिपेंड करेंगे, ये हमें पता है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स तो वो इस चीज के ऊपर डिपेंड करेंगे कि आपने कितनी इंटेंसिटी की लाइट मारी, लेकिन अगर आप इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करते हैं तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ सकती है, क्योंकि आप सब लोग शायद इस बात को जानते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की होती है वो इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी और वर्क फंक्शन के को सब्ट्रैक्ट करके ही निकाली जाती। तो साफ समझ में आता है कि पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत है कि नंबर की बात कर रहे हैं आप और आप ये कह रहे हैं कि नंबर चेंज हो जाएंगे फ्रीक्वेंसी को चेंज करके। सर ये आप बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं, नंबर फ्रीक्वेंसी को चेंज करके नहीं, फ्रीक्वेंसी को चेंज करके तो काइनेटिक एनर्जी चेंज हो सकती है सर। पहला स्टेटमेंट तो आपका फॉल्स लगता है सर, फर्स्ट स्टेटमेंट फॉल्स है और इसी वजह से सेकंड स्टेटमेंट ट्रू लगता है। बहुत सही बच्चे सारे आंसर बता रहे हैं बी, बिल्कुल टाइम बर्बाद नहीं करेंगे। आ, इससे एक हिंट ये मिल रही है कि क्योंकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के ऊपर एक थ्योरेटिकल इंफॉर्मेशन मांगी गई है तो हो सकता है कि आगे आने वाली शिफ्ट में आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में इस चीज पर सवाल मिल जाए, तो पॉसिबल है, ये एक्सपेक्टेड है मेरे हिसाब से। इस बात को सब लोग रिवाइज करके जाएंगे और इसके ऊपर भी एक दो सवालों की प्रैक्टिस जरूर करके जाएंगे क्योंकि इस पर भी एक न्यूमेरिकल हमसे पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। आ, देखो ये सवाल पूरा तो नहीं, मुझे एक आध लोगों ने बताया, एक आध जगहों से मैंने देखा। इसमें इन्होंने कहा था कि इस रिएक्शन का रेट इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केसी दे रखा है, आपको इस इक्विलिब्रियम का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कैलकुलेट करना है। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट किन किन चीजों पर डिपेंड करता है इसके ऊपर तुम्हें पता है। अब वैसे तो देखा जाए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट सिर्फ टेम्परेचर ही पर डिपेंड करता है, बट रिएक्शंस को चेंज करने से, आ, क्योंकि इक्विलिब्रियम चेंज हो रहा है, ये इक्विलिब्रियम क्योंकि इक्विलिब्रियम चेंज हो रहा है इसलिए हमारा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू चेंज कर जाएगी। तो सब लोग इस बात को एग्री करेंगे कि अगर इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केसी है तो इस इक्विलिब्रियम का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आप इस इक्विलिब्रियम को उल्टा करेंगे, तो जैसे ही आप इस इक्विलिब्रियम को उल्टा करेंगे तो वो केसी की जगह क्या बन जाएगा, वन बाई केसी, क्योंकि मोड ऑफ राइटिंग चेंज करने से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो है वो रेसिप्रोकल में चला जाता है। और उसके बाद उल्टा करने के बाद आपने टू से मल्टीप्लाई कर दिया। सर जब आप इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पावर में चला जाएगा, यानी अल्टीमेटली देखा जाए तो जो नया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू निकल के आएगी वन बाई केसी स्क्वायर आएगा। बहुत सही सारे बच्चे दे रहे हैं, मुझे लगता है शायद ये न्यूमेरिकल पूछा गया था, कोई वैल्यू दे रखी थी केसी की जिसको हम सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हैं, सारे बच्चे कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। What is the angular momentum? जैसे मैंने बताया था, देखो बोर मॉडल में उस इलेक्ट्रॉन के orbital angular orbit angular momentum के बारे में बात चल रही है जो कि फोर्थ ऑर्बिट में नाच रहा है। तो बोर साहब चीख चीख के मर गए कि अगर आप ऑर्बिट एंगुलर मोमेंटम की बात करते हैं तो वो एनएच बाय टू पाई से कैलकुलेट किया जाता है। सब लोग इस बात को एग्री करते हैं और ये बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट था कि जो ऑर्बिट एंगुलर मोमेंटम है वो एनएच बाई टू पाई से कैलकुलेट किया जाएगा और ये आप डिराइव भी कर सकते थे, एज सच इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप MVR is equal to NH by two pi बोल रहे हैं और आप एन की वैल्यू फोर्थ ऑर्बिट की बात कर रहे हैं तो एक चीज तो सर वैसे ही क्लियर हो गई कि अगर आप एन की वैल्यू फोर बोल रहे हैं तो अगर एन की वैल्यू फोर है तो यहां पर ऑर्बिट एंगुलर मोमेंटम जो आपसे पूछा गया था एंगुलर मोमेंटम जो हमसे पूछा गया था वो कितना निकल के आ जाएगा सर? एंगुलर मोमेंटम n की जगह 4 डाल देंगे and it will be 4h by two pi. Answer बहुत खूबसूरत सर, 2h बाय पाई और ऑप्शन बहुत ही प्यारा एंड आंसर इज बी। बिल्कुल आसान है, बहुत सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं। एक आसान सा लेवल का सवाल पूछा गया था, मुझे ऐसा लग रहा है यार कि अब कुछ खास बहुत बड़ी बात नहीं है। एक बच्चा कह रहा है डन इन फिजिक्स, कैसी बातें कर रहे हो, फिजिक्स वाले तो हमारे भरोसे रहते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर में। बहरहाल जो भी है, आ, तो आ, ये केमिस्ट्री में भी कराया जाता है और Bohr model M V R is equal to N H by two pi derive भी करते हैं, आ, इसको यूज करके आगे की चीजों को डिराइव भी करते हैं। तो मुझे लगता है ये एक आसान सा सिंपल सा फॉर्मूला है, और भी बहुत डिटेल में डिस्कशन किया जा चुका है इसके बारे में। आ, ये सवाल ठीक है sir, one mole of an ideal gas of physics का ही जैसा सवाल मान लीजिए अगर आप देखें, और नहीं तो बहुत नॉर्मल है सर। एडियाबैटिक प्रोसेस है और आप एडियाबैटिक प्रोसेस में वॉल्यूम को कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं टू वी से वी, तो देखिए आप बहुत क्लियर है और ऑप्शंस को देखकर एकदम साफ समझ में आ रहा है कि सर एक, एक रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन का प्रोसेस है जिसमें नया जो टेम्परेचर होगा that is T one V one gamma minus one must be equal to T two V two gamma minus one. Simple है। अब अगर आप ध्यान से देखें कि तो सर ये एक आइडियल मोनोएटॉमिक गैस की बात कर रहे हैं। हम मोनोएटॉमिक गैस के बारे में क्या-क्या जानते हैं जरा उसके बारे में लिख लेते हैं। सर मोनोएटॉमिक गैस के लिए जो सीवी की वैल्यू होगी वो थ्री बाई टू आर के बराबर होती है और जो गामा होता है सर वो फाइव बाई थ्री होता है। चलिए ठीक है सर, इसको यूज कर लेते हैं। तो अगर मैं इसको ध्यान से देखूं तो बहुत क्लियर है कि एडियाबैटिक प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें डीयू की वैल्यू डीडब्ल्यू के बराबर होती है। तो अगर आप वर्क डन निकालना चाहते हैं तो एक तरह से इंटरनल एनर्जी चेंज कैलकुलेट करना चाहते हैं, और इंटरनल एनर्जी चेंज के बारे में हम सब जानते हैं, इंटरनल एनर्जी चेंज वो एनसीवी डेल्टा टी से निकाली जाती है। इसका मतलब यह हुआ अगर मैं n की वैल्यू पुट करता हूं तो n वन मोल है, मानते हो, सीवी की value sir three by two R दे रखी है, जो भी अंतर आने वाला है सर वो T2 two minus T one से ही आने वाला है। अब आप T2 T1 की वैल्यू बताइए, चलिए मैं आपको T2 T1 की वैल्यू बताता हूं। जो T1 है वो तो ऑलरेडी आपने सवाल में T दे रखा है सर, ये आपने इनिशियल टेम्परेचर हमें T दे रखा है, तो जो T2 है वो कैलकुलेट कर लो। अरे भाई तो जो T2 है वो यहां से कैलकुलेट कर लो ना, नहीं समझे बात को सर, T2 यहां से कैलकुलेट कर लेंगे, कितना सीधा सवाल हो गया सर। T2 की वैल्यू कैलकुलेट करके देखिए जरा, चलिए यहां पर T2 की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। T1 वॉल्यूम कितना है हमारा इनिशियल 2V, यानी कि ये आ जाएगा T into two V raise to power gamma minus one, that is five by three minus one, ये आ जाएगा two by three is equal to नया temperature T2 into V raise to power two by three. Sir इससे T2 की वैल्यू बहुत खूबसूरत आ रही है, two raise to power two by three into T, और ये वैल्यू यहां पुट कर देते हैं तो मेरा आंसर फाइनली जल्दी से बताओ कितना आ रहा है सर। ये मेरा आंसर आने वाला है, ये मेरा आंसर आ गया one into three by two R, और T2 कितना आ जाएगा भाई, T2 की वैल्यू आपने ले रखी है सर, ये आ जाएगा Two raise to power two by three into T minus T. Sir T common ले लीजिए तो it will be three by two R T, अंदर क्या बचा? Two raise to power two by three minus one. कितना खूबसूरत आंसर, अगर कुछ दिखता हो तो उसको टिक कर देते हैं, मुझे लगता है ये बी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्लियर, समझ में आ गया। बहुत आसान सा सवाल था, बहुत आसान से किया जा सकता था। आप फिजिक्स में किया था, आप फिजिक्स में था, केमिस्ट्री में नहीं था। आ, आ, तो ठीक है भाई, आप फिजिक्स में सही, आ, आप फिजिक्स में ही करा होगा, लेकिन ये था बहुत आसान सा सवाल। आप अगर मैं इसको केमिस्ट्री का सवाल कुछ अच्छा बनाना चाहता, जैसे तुम फिजिक्स फिजिक्स की गाने गा रहे हो, तो एक काम करते हैं, एक इरिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस बना देते हैं और उसके बाद सवाल करते हैं, बैंड बज गई भाई। अब बैंड बज जाएगी, क्योंकि हालाँकि बात भी सही है सर, इरिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस या इरिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस के वर्क डन कैलकुलेशंस कोई आसान से काम नहीं है सर, जबरदस्ती का केमिस्ट्री वालों का टंका है। लेकिन फिर भी एक चीज क्लियर है कि अगर ये इरिवर्सिबल प्रोसेस होता तो सर सबसे बड़ी मुसीबत यह होती कि आप ये टेम्परेचर ही कैलकुलेट नहीं कर पाते, ये काम ही नहीं कर पाते, because this is applicable for what? It is applicable for reversible adiabatic. Sir ये रिवर्सिबल एडियाबैटिक की कंडीशन है, अगर ये रिवर्सिबल एडियाबैटिक न होता, इरिवर्सिबल एडियाबैटिक होता, तो इस इक्वेशन को यूज नहीं किया जा सकता था, और अगर ये इक्वेशन यूज नहीं हो सकती थी तो सर आप टेम्परेचर कैलकुलेट नहीं कर सकते थे, तब आप कैसे वर्क डन निकालते? सोचो सोचो सर, मैं तब भी वर्क डन कैलकुलेट कर सकता था, लेकिन उस केस में मुझे थोड़ी सी अकल लगानी पड़ती, उसके लिए मुझे सवाल में इनिशियल प्रेशर और फाइनल प्रेशर की एक इंफॉर्मेशन और पता होनी चाहिए थी, तो मैं ये काम कर सकता। बहरहाल अब तुम लोगों को क्लास में डिटेल में पढ़ाया गया, एक बार जो समझदार बच्चा होगा एक बार उसको जरूर रिवाइज करके जाएगा, क्योंकि इरिवर्सिबल एडियाबैटिक बैंड बजती है लोगों की, क्योंकि वो एक्चुअली नया टेम्परेचर ही कैलकुलेट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनको दिक्कत आती। तो अगर आपको नया टेम्परेचर कैलकुलेट करने के लिए पूछा जाए एक इरिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस में, तो वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, उसके लिए सिर्फ एक हिंट है जो थोड़ा सा मैं लिख देता हूं, and that is minus P external V2 minus V1 is equal to NCV T2 minus T1। ये तो एप्लीकेबल है, हाँ सर ये तो एप्लीकेबल है, this is first law of thermodynamics sir, ये तो एप्लीकेबल है, du is equal to dW। चलिए ठीक है, P external generally P2 के बराबर होता है, जरा समझना, यानी गैस फाइनली जिस प्रेशर पे पहुँची है वही एक्सटर्नल प्रेशर होता है, और अगर नहीं है तो सवाल में P external given होगा। चलिए ठीक है, V2 की जगह हम जानते हैं PV is equal to nRT में V2 की जगह आप nRT2 by P2 put कर सकते हैं, minus N R T one by P one put कर सकते हैं, and this is equal to N C V T two minus T one. आप मेरा यकीन करें सारी वैल्यूज गिवन होंगी, सिर्फ एक वैल्यू अननोन होगी, that is T to. आप इस इक्वेशन को यूज करके टी टू कैलकुलेट कर सकते हैं, और ये इरिवर्सिबल प्रोसेस में टी टू निकालने का एक आसान सा तरीका होगा जो जनरली बच्चे गलत करते हैं। क्लियर है? सब समझ में आ गया? क्लियर है?
अब फिजिक्स में था, चलो ठीक है यार, फिजिक्स में ही होगा, अब, अब मुझे नहीं पता, अब जहां भी था वो मैंने लिख लिया। चलिए खैर, अब चलो तुम्हें एक अच्छी इंफॉर्मेशन तो देखने को मिली कि इरिवर्सिबल प्रोसेस का अगर सवाल आएगा तो आप इस इक्वेशन को यूज करके टी टू निकालिएगा, वो टीवी गामा वामा मत करिएगा। ये टीवी गामा पीवी गामा जो कहानी है ये एडियाबैटिक रिवर्सिबल की कहानी है, इरिवर्सिबल की कहानी नहीं है, क्योंकि टी पीवी गामा जो प्रूफ किया गया है वो एक्चुअली ये सोचकर प्रूफ किया गया है कि गैस जो है वो रिवर्सिबल प्रोसेस फॉलो करती। तो जिन बच्चों ने फिजिक्स में इस बारे में डिस्कशन की है उनको यह बताया गया था कि हम तो रिवर्सिबल प्रोसेस की डिस्कशन करेंगे, इरिवर्सिबल प्रोसेस का कोई डिस्कशन नहीं करेंगे। हम केमिस्ट्री में तुम्हें यह बात बता रहे हैं कि इरिवर्सिबल प्रोसेस पर अगर सवाल निकल के आता है तो टेंपरेचर कैलकुलेट करने का यह तरीका था जो तुम्हें बताया गया। क्लियर है? बाकी आपकी मर्जी है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट बहुत ही फर्जी सवाल है, कुछ डिस्कशन नहीं करना है। डाल्टन साहब कह कह के मर गए, न जाने कौन कौन सी एटॉमिक थ्योरी उन्होंने पकड़ाई थी। होमोजीनियस मिक्सचर हम दुनिया जानती है सर, आज कोई पहली बात थोड़ी ना कर रहे हैं। एटम सेम एलिमेंट के सेम ही होंगे सर, अलग थोड़ी ना हो जाएंगे सर। हेट्रोजीनियस मिक्सचर का कॉम्पोजिशन अगर यूनिफॉर्म होता तो फिर पहला वाला स्टेटमेंट गलत हो जाता। तो सर एक ही स्टेटमेंट है, डेफिनेट प्रोपोर्शन लॉ ये कहता है कि जब मिलेंगे तो जनरली एक सिंपल होल नंबर रेशो में ही एक कंपाउंड को फॉर्म करेंगे, किसी भी रेशो में जुड़कर कुछ भी नहीं बना देंगे सर। ये सेकंड स्टेटमेंट ही गलत लगता है। क्लियर है? समझ में आया? हाँ ये अच्छा है, तेरा बाप का एक बड़ा अच्छा, बड़ा अच्छा नाम भी रखा है इन्होंने। आ, इन्होंने आ, एक आ, सवाल पूछा है मुझसे कि सर बिना पढ़े JEE कैसे निकाला जा सकता है। आ, ये खबर जैसे ही तुम्हें पता चले दोस्त तो ये हमें भी बताना, क्योंकि ये बहुत ही समझ ये तो मजा आ जाएगा। आ, ये तो बहुत ही अच्छी बात होगी कि बिना पढ़े भी JEE कैलकुलेट निकाला जा सकता है। तो ठीक है, निकाला जा सकता होगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता JEE का मेंस बहुत मुश्किल है, तो लेकिन पढ़ना थोड़ा बहुत तो पड़ेगा ही, है ना, बिना पढ़े तो JEE Mains नहीं निकाला जा सकता। खैर नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट सवाल है calculate the heat for isothermal process. अब हो सकता है यह भी फिजिक्स में ही पूछा गया हो, लेकिन फिर भी एक रफ एक्सप्लेनेशन तो दे सकते हैं, क्योंकि आइसोथर्मल प्रोसेस की बात कर रहे हैं और पांच एटीएम एक्सटर्नल प्रेशर है, और पांच एटीएम एक्सटर्नल प्रेशर कहता है कि दिस इज कांस्टेंट प्रेशर, और अगर ये कांस्टेंट प्रेशर है तो ये इंप्लाई करता है इट इज इरिवर्सिबल प्रोसेस। हमें तो नहीं लगता कि फिजिक्स फिजिक्स वाले करते हैं इस बात को, ये एक इरिवर्सिबल प्रोसेस। और अगर इरिवर्सिबल प्रोसेस है तो एक चीज तो क्लियर है सर, अगर आप डीडब्ल्यू निकालना चाहते हैं तो it is minus P external dV, और अगर ये माइनस पी एक्सटर्नल डीवी है तो जो वर्क डन निकल के आएगा, जो आप इरिवर्सिबल वर्क डन की बात करते हैं, वो minus P external V two minus V one से निकाला जाए। क्लियर है? समझ में आया? ये बिल्कुल आसान है। हाँ बिल्कुल सही, शाबाश, बिल्कुल सही है। यानी अगर आप पी एक्सटर्नल की बात करते हैं तो पी एक्सटर्नल कितना दे रखा है सर? ये पांच एटीएम दे रखा है। वॉल्यूम का चेंज कितना दे रखा है सर? बीस से साठ, यानी कि साठ माइनस बीस। सर ये सॉल्व करेंगे तो माइनस दो एटीएम लीटर आएगा सर, एटीएम लीटर। चलिए बहुत बढ़िया, लेकिन हमें ये वर्क डन नहीं निकालना है सर, क्या बेकार की बातें कर रहे हैं, वर्क डन थोड़ा ना कैलकुलेट करना है, हमें तो इंटरनल एनर्जी हीट का एक्सचेंज कैलकुलेट करना है। तो सर क्या ये बात आपको याद है कि dU is equal to dQ plus dW, एक फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स कहता है जिसमें डीयू की वैल्यू जीरो होगी। क्यों डीयू की वैल्यू जीरो होगी सर? डीयू इसलिए जीरो होगा क्योंकि डीटी जीरो है। तो इसका मतलब यह हुआ जब डीटी जीरो होता है तो डीयू भी जीरो होता है। जल्दी से बताओ यह बात सच है? अगर डीटी जीरो होगा तो डीयू भी जीरो होता है। जल्दी से मुझे चैट पर यह बात लिख के बता दीजिए कि अगर dt zero तो डीयू भी जीरो, जबकि हमें पता है कि dt, du की जो वैल्यू है वो एनसीवी dt से निकाली जाती है। मैं ये कहना चाह रहा हूं, if for any case if dt is equal to zero then du is equal to zero. True और फॉल्स? जल्दी से बताओ, ट्रू और फॉल्स? सर अगर dt zero तो du भी जीरो, मुझे पता था यही जवाब दोगे। बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं यस, गलत है ये स्टेटमेंट। कभी ये स्टेटमेंट JEE हमसे पूछे कि जब भी dt zero होता है यानी कांस्टेंट टेंपरेचर प्रोसेस, प्रोसेस में हमेशा इंटरनल एनर्जी चेंज जीरो होगा, ये false statement. Constant temperature process में इंटरनल एनर्जी चेंज सिर्फ तब जीरो होगा जब मॉलिक्यूलर इंटरैक्शंस चेंज ना हो रहे हो। ये आइडियल गैस है सर, आइडियल गैस का कोई इंटरैक्शन इंटरैक्शन नहीं होता सर, बकवास मत करिए सर, आपको जो करना कर लीजिए सर, मॉलिक्यूलर इंटरैक्शन चेंज नहीं होंगे, चाहे वो कंप्रेस कर दीजिए चाहे आप एक्सपैंड कर दीजिए सर, कांस्टेंट टेंपरेचर होगा तो इंटरनल एनर्जी चेंज भी जीरो होगा। लेकिन सर हर कांस्टेंट टेंपरेचर पर ऐसा नहीं होता। जब पानी उड़ता है, जब बर्फ पिघलती है तो क्या वो कांस्टेंट टेंपरेचर नहीं है? मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, लेकिन उस प्रोसेस का भी डेल्टा एच होता है, उस प्रोसेस का भी डेल्टा यू होता है, क्योंकि वहां मॉलिक्यूलर इंटरैक्शन चेंज हो रहे हैं। बर्फ पिघल रही है, मॉलिक्यूलर इंटरैक्शंस चेंज हो रहे हैं, पानी उड़ रहा है, मॉलिक्यूलर इंटरैक्शंस चेंज हो रहे हैं। यानी जब कभी भी मॉलिक्यूलर इंटरैक्शन चेंज होंगे उस केस में डीटी के जीरो होने के बावजूद भी इंटरनल एनर्जी चेंज और एंथैल्पी चेंज जीरो नहीं होगा। इस बात को सब लोग याद रखेंगे। लेकिन सर यहां ठीक है सर, यहां गैस वैस की बातें चल रही हैं, आइडियल गैसेस है सर, क्या कंप्रेस क्या दबाना सर, कांस्टेंट टेंपरेचर होगा तो मॉलिक्यूलर इंटरैक्शंस तो वैसे भी कुछ नहीं थे सर, वो कभी भी चेंज नहीं होंगे। और ऐसे में if DT zero DU will be zero, तो इसमें कोई शक नहीं है, अगर डीटी जीरो तो यहां पर डीयू जीरो। और ऐसे में अगर आप डीक्यू निकालना चाहते हैं तो वो माइनस डीडब्ल्यू के बराबर होगा। खत्म हो गया सर, ये आपका डीडब्ल्यू था। और इसी तरह से जब आप डीक्यू निकालेंगे तो डीक्यू की वैल्यू प्लस दो सौ आ जाएगी एटीएम लीटर। अब आप इसको जूल में कन्वर्ट करना चाहें तो कर लीजिएगा भाई साहब, 200 को 101.3 जूल से मल्टीप्लाई करके आप इन हीट एक्सचेंज कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर है? क्लियर है?
सबको समझ में आ गया भाई? सबको ये बात समझ में आ गई? बिल्कुल आसान है, इस चीज को सब लोग ध्यान रखना भाई। जैसे मैंने बोला इंटरनल एनर्जी चेंज या enthalpy change will be zero at always for any process at constant temperature, false. If the molecular interactions are constant, if the molecular interactions are similar, in that case if dt zero, du zero, dH zero, बिल्कुल सही। बट अगर मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन चेंज हो रहा है, बड़ा सीधा सा एग्जांपल मैंने तुम्हें दिखाया कि मेल्टिंग पॉइंट पर जीरो डिग्री पर बर्फ पिघल जाती है, तो टेम्परेचर तो जीरो डिग्री आता है, लेकिन बर्फ के पिघलने की वजह से क्योंकि मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन चेंज हो रहा है इसलिए डीएच भी जीरो नहीं होता और डीयू भी जीरो नहीं होता। ठीक है, इस बात को ध्यान रखोगे। चलिए बहुत आ, अगर एटीएम लीटर में ही बोला था बेटा तो एटीएम लीटर में ही निकाल लेना, मैंने तो जूल में जबरदस्ती कर दिया, मुझे माफ कर दो। आ, लेकिन ठीक है, आ, एक अच्छी इंफॉर्मेशन जिन बच्चों को याद नहीं था तो उनके लिए एक अच्छी इंफॉर्मेशन यह है कि वन एटीएम लीटर जो होता है वो 101.3 जूल के बराबर होता है। तो जिन लोगों को ये चीज ध्यान रखनी थी वो ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल भी डिस्कशन की जरूरत नहीं है, बहुत आसान सी कहानी है सर। जो रेडियो वेव्स होती हैं उनका उसके बाद जो नंबर आता है वो आप सब लोग आप याद करेंगे इस बात को। उसके बाद जो नंबर आता है सर वो माइक्रो का आता है, माइक्रोवेव का आता है। फिर उसके बाद इंफ्रारेड भी आ सकता है, इंफ्रारेड का नंबर आ सकता है। उसके बाद सर सुना है विजिबल का भी रीजन नंबर आ सकता है, और उसके बाद सर यूवी का, उसके बाद एक्स रेस का, और उसके बाद गामा का सर। तो ये सर बिल्कुल साफ समझ में आ रहा है, this is increasing order of wavelength, this is increasing wavelength, यानी सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसकी देखने को मिल रही है सर? सबसे ज्यादा वेवलेंथ रेडियो वेव की देखने को मिल रही है, और सबसे गंदी गामा है। तो ऐसे में अगर देखें तो इंफ्रारेड, यूवी, एक्सरे, गामा, मुझे तो यही सही लगता है सर, ए ऑप्शन बिल्कुल सही लगता है। क्लियर है? आप फिजिक्स में कर लिया, बहुत बढ़िया। तो आप अपने हिसाब से समझना जरा सर, ये जो चल रहा है सर वो कुछ ऐसे चल रहा है, आप समझ रहे हैं सर, ये वेवलेंथ बढ़ती चली जा रही है, तो यानी जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ रहे हैं वैसे वैसे वेवलेंथ इंक्रीज करती जा रही है, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। ये भी एक अच्छा सवाल था। हम सब जानते हैं कि जो हमारी मोलर कंडक्टेंस है वो इनफाइनाइट डाइल्यूशन की कंडक्टेंस के साथ इस रिलेशन से लिंक होती। तो अगर आपसे ये पूछा जा रहा है कि अगर मैं लैम्डा एम और रूट सी का कर्व बनाता हूं तो जो स्लोप निकल के आएगा वो माइनस बी होगा, यानी मुझे किसकी यूनिट चाहिए? We need to find out the unit of, सवाल के हिसाब से बी, मतलब जो मैंने कांस्टेंट लिया है वो बी, मुझे बी की यूनिट चाहिए। और सारे बच्चे जानते हैं कि जो बी रूट सी की यूनिट होगी वो लैम्डा एम की यूनिट के बराबर होगी। और हम सब जानते हैं मोलर कंडक्टेंस की जो यूनिट होती है वो siemens centimetre square mole inverse होती है।
बस खत्म हो गया सर। तो अगर आपको बी की यूनिट चाहिए तो वो बी की यूनिट जो होगी, बी रूट सी की यूनिट तो यही होगी सर, क्योंकि इन दोनों की यूनिट सेम होनी चाहिए। तो जो यूनिट ऑफ बी होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, यूनिट ऑफ बी होनी चाहिए वो होनी चाहिए S centimetre square mole inverse divided by root C. और रूट सी क्या होगा सर, रूट सी होगा मोल्स पर लीटर या सेंटीमीटर में ही रहने देते हैं, सेंटीमीटर क्यूब का अंडर रूट। सर ये होना चाहिए। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए सर, इससे देख के लग रहा है एस सेंटीमीटर, आ, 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 सिक्स, आ, कैसे कैसे आ जाएगा, आ, थ्री बाई टू ये आ जाएगा centimetre raise to power seven by two और मोल्स की पावर में ये आ जाएगा, आ, थ्री बाई टू। एक बार अपने आप चेक करके देखो, जो यूनिट बनने वाली है वो ये बनने वाली है, सी ऑप्शन। नहीं डी नहीं आ रहा, एक बार, एक बार चेक करना जरा, इसको सही से, सही से सॉल्व कर लो। आप ये सही से सॉल्व करोगे तो ये, आ, नीचे का जो थ्री बाई टू है वो भी ऊपर जाएगा, है ना, तो ये नीचे, नीचे का थ्री बाई टू ऊपर जाएगा तो अल्टीमेटली ये कितना बनेगा, आप उसको, उसको एक बार सही से सॉल्व करके देखो। आ रहा है ये सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए सर नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या है? नेक्स्ट सवाल देखो, ये भी अच्छा सवाल बनाया गया है। एक रिएक्शन है A plus B give C. आप अब देखो ओवरऑल तो फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स और इसके रेट कांस्टेंट को देखकर भी दिखाई दे रहा है, बट ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। मुझे ये सवाल आ, आ, एक अच्छे कैटेगरी का सवाल लगता है, गुड प्रॉब्लम। इसमें करना क्या है सर, देखिए एक रिएक्शन जो दे रखी है वो रिएक्शन है A plus B give C. इस इनिशियल कंसंट्रेशन सर कुछ ये दे रखी, थोड़ी देर बाद सर ये वन माइनस एक्स हो जाएगा और ये एक्स हो जाएगा। तो अगर मैं रेट लॉ को ऑब्जर्व करूँ तो रेट लॉ कहता है कि rate is equal to K A की power one by two B raise power one by two. आपके हिसाब से रेट क्या होना चाहिए सर? मेरे हिसाब से अगर मैं इस रिएक्शन का रेट लिखता हूँ तो यह आ जाएगा minus D A by D T, it should be equal to K into A raise to power one by two into B raise to power one by two. Sir ये मेरे हिसाब से, चलिए सर जरा वैल्यू पुट करते हैं। किसी भी इंस्टेंट पर एक ही कॉन्सेंट्रेशन वन माइनस एक्स है, तो this will be D T which is equal to K one minus x की power half, one minus x की power half, and this is K one minus x. इसको और तमीज से लिखेंगे तो it will be d x by d t. Sir ये मेरा डिफरेंशियल रेट लॉ है। क्या इस डिफरेंशियल रेट लॉ को इंटीग्रेटिंग रेट लॉ में कन्वर्ट नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं सर। इस डिफरेंशियल रेट लॉ को इंटीग्रेटिंग रेट लॉ में कन्वर्ट कर देते हैं। आप समझ रहे क्या किया मैंने सर? इनिशियली आपकी अमाउंट वन वन था, फिर one minus x, one minus x, x हो गया। आपने रेट लॉ लिखा rate is equal to minus D A by D T, जिसको आप minus D one minus x by D T लिख सकते हैं, and ultimately will be dx by D T K one minus x. अब आप इसको इंटीग्रेट कर लीजिए, कैसे करेंगे sir? Dx upon one minus x which is equal to K D T. ये लीजिए सर, इंटीग्रेट कर लीजिए, ये लीजिए। और जब आप इसको इंटीग्रेट करते हैं तो मुझे लगता है सब लोग जानते हैं it is minus L N One minus x. Limit क्या रखेंगे? Which is equal to K T. Limit क्या रखेंगे जरा जल्दी से बताओ भाई, इसकी लिमिट वन माइनस एक्स की अगर मैं लिमिट रखना चाहता हूं तो वन माइनस एक्स की जो इनिशियल वैल्यू होगी वो वन होगी। क्यों? क्योंकि सर वन माइनस एक्स का मतलब है वो अमाउंट जो बचा हुआ है। तो शुरू में कितना बचा सर? शुरू में तो वन था, यानी अगर आप शुरू की बात करें वन, बाद में कितना बचा सर? बाद में ए की वैल्यू पॉइंट वन है, यानी this will be point one. आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, यहां से अगर आप ध्यान से सॉल्व करें तो जो t की वैल्यू निकल के आएगी वो आएगी, ये आएगा एल एन टेन, और एल एन टेन आता है 2.3 डिवाइडेड बाय k, और k की वैल्यू है 4.6 point six into ten raise power minus two. Sir इसको सॉल्व करते हैं, ये 50 सेकंड निकल के आ रहा है, 50 सेकंड खत्म। बहुत अच्छा सवाल बनाया गया, 50, शाबाश राजेश ने बहुत अच्छा आंसर भी दिया है। आ, इसको सवाल को जरा सब लोग समझने की कोशिश करो, सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है और सवाल बड़ा अच्छा बनाया गया था। इसमें जनरली बच्चों को ये कंफ्यूजन है कि इस रिएक्शन का डिफरेंशियल रेट लॉ क्या लिखें, तो तुम समझो डिफरेंशियल रेट लॉ ये तैयार हो गया, और जैसे ही डिफरेंशियल रेट लॉ तैयार हुआ आप इसको इंटीग्रेट करके आसानी से, और सब लोग ध्यान रखना मैंने किया क्या है, मैंने पूरे वन माइनस एक्स की लिमिट रखी, आप चाहें तो एक्स की लिमिट रख सकते हैं, अगर आप एक्स की लिमिट रखेंगे तो क्या रखेंगे, शुरू में एक्स कितना है यहां जीरो आ जाएगा, बाद में x कितना होगा सर, बाद में जो x की वैल्यू होगी वो 0.9 होगी। क्यों? क्योंकि 1 माइनस एक्स की वैल्यू कितनी है बाद में 0.1, तो x की वैल्यू कितनी होगी 0.9। तो अगर आप x की लिमिट रखना चाहते हैं तो x की लिमिट रख दीजिए, कितनी कितनी जीरो और 0.9, तब भी सेम आंसर आएगा। और अगर आप पूरे 1 माइनस एक्स की लिमिट रखना चाहते हैं तो शुरू में 1 और बाद में 0.1, खड़ाक से सॉल्व कर लीजिए, उससे आपका आंसर निकल आएगा। टाइम की वैल्यू 500 सेकंड, समझ में आई भाई? पचास सेकंड, पचास सेकंड के अंदर आपको ये चीज देखने को मिलेगी और सवाल बड़ा आसान, बिल्कुल सही है। अगर आप x की लिमिट रखना चाहें तो जीरो से पॉइंट नाइन रख सकते हैं, वन माइनस एक्स की लिमिट रखना चाहें तो वन से पॉइंट वन, जैसा आपका दिल करे वैसा कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए सर नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। How many orbitals have following set of quantum numbers? बड़ा आसान सवाल है। N की वैल्यू अगर चार है तो दुनिया जानती है L की जो वैल्यू होगी वो क्या क्या होगी सर? L की वैल्यू होगी एक जीरो, एक वन, एक टू और एक three. Sir zero stands for S, P, D, F. S के बारे में बात करें तो सर ये अकेला होता है, P के बारे में बात करें तो ये सर आजकल तीन लोग होते हैं, D के बारे में बात करें तो सर ये अब हमने सुने हैं पांच ऑर्बिटल होते हैं, और अगर F के बारे में बात करें तो हमने सुना है ये सात होते हैं। क्लियर है? तो ऐसे में अगर आप m is equal to zero की बात करते हैं तो कुछ भी ले सकते हैं sir. This is m is equal to zero, ठीक है, ये this is m is equal to zero. Sir यहां पर भी एक m is equal to zero, sir यहां पर भी एक m is equal to zero. तो अगर आप m is equal to zero की बात करें तो एक ऑर्बिटल ये है, एक ऑर्बिटल ये है, एक ऑर्बिटल ये है और एक ऑर्बिटल ये है, यानी कुल मिला के टोटल ऑर्बिटल जो m is equal to zero वाले होंगे वो कितने होंगे? टोटल ऑर्बिटल्स होंगे चार। सर चार ऐसे ऑर्बिटल होंगे जो कि अब बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सारे आंसर सही है, आ, सब सब बच्चे आंसर सही बता रहे हैं। बहुत आसान सा सवाल था, इसमें कुछ खास समझाने के लिए नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पर आते हैं।
नेक्स्ट सवाल देखिए क्या कह रहे हैं। मैंने कल भी बात की थी, आप यहाँ पर भी देखो, जैसे कल मैंने बताया था फ्रीजिंग पॉइंट को लेकर या फिर आ, किसी भी तरह से आपको सवाल सोल्यूशन पर कंसंट्रेशन से रिलेटेड पूछ सकता है। तो जो कल जो सवाल था वो आज के सवाल से थोड़ा आसान था। कल सिर्फ मोलारिटी पूछी थी, आज मोलारिटी निकालनी थी, उसके बाद उसको डेल्टा टीएफ के अंदर पुट करना था। तो मुझे ऐसा लगता है कि सर जो एसिटिक एसिड होता है वो C S three C O H है, जो कि एक वीक इलेक्ट्रोलाइट माना जाता है। और अगर ये एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो एक चीज तो क्लियर कि सर इसका जो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है वो वन से तो छोटा होगा, लेकिन वैंट हॉफ फैक्टर वन से बड़ा है, ये मानते हो? तो एक काम करते हैं सर, इसका वैंट हॉफ फैक्टर कैलकुलेट कर लेते हैं। तो बड़ा आसान है सर, इसका जो वैंट हॉफ फैक्टर डिसोसिएशन के केस में हमें पढ़ाया गया है वो one into N minus one into alpha से कैलकुलेट किया जाता है। एन क्या है? एन जितने लोगों में वो टूट रहा है, कितने लोगों में टूट रहा है वो इलेक्ट्रोलाइट? सर वो इलेक्ट्रोलाइट दो लोगों में टूट रहा है, एक ये आदमी है और एक ये आदमी है। तो यानी एन की वैल्यू कितनी हो गई? एन की वैल्यू हो गई सर टू। चलिए सर वैल्यू पुट करते हैं, one plus two minus one into alpha and that is one plus alpha, यानी आई की वैल्यू जो है वो आपकी वन प्लस अल्फा, ठीक है, खत्म हो गया। सर कंसंट्रेशन से एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अगर आप मोलैरिटी निकालना चाहते हैं, जरा जल्दी से बताओ मोलैरिटी कितनी आ रही है। आ, sir molarity almost equal to molality ही होगी, ऐसा ही माना जाता है। और अगर आप ध्यान से देखें तो एसिटिक एसिड के मोल तीन बटा साठ हो रखे हैं और वॉल्यूम आप पचास ग्राम पानी है, तो आप इसको पचास एम एल सोल्यूशन मान सकते हैं। आप, ये आपका अजम्पशन है, तो आप इसको पांच सौ डिवाइडेड बाय हजार ले सकते हैं। आप इसको सॉल्व करिए सर, ये जो कंसंट्रेशन है मोलारिटी मोलालिटी वो पॉइंट वन निकल आएगी। जैसे ही पॉइंट वन आएगी खेल खत्म हो गया सर। अब आप बताइए क्या निकालना है, delta TF is equal to कितना आएगा भाई? Delta TF is equal to I, I की वैल्यू कितनी है? One plus alpha, one plus alpha into KF की वैल्यू कितनी है 1.86 इंटू मोलारिटी कितनी है 0.1। सर बस एक चीज आप बता दीजिए कि ये जो अल्फा है वो कैसे निकलेगा। अब बड़ा आसान सी बात है, इसमें थोड़ा सा आयनिक इक्विलिब्रियम है। Alpha is equal to under root K by C होता है। के की वैल्यू आपने सवाल में दे रखी है 1.8 point eight into ten raise power minus five और सी की वैल्यू 0.1 है। रफली आप इसको कैलकुलेट करिए, इट इज 0.013, यानी जो अल्फा है वो 0.013। हालांकि ऐसा भी कर सकते हैं आप अल्फा को नेग्लेक्ट करिए सर, आप सीधे सीधे वैंट हॉफ फैक्टर को 1 मानकर भी ये सवाल सॉल्व करिए, आंसर आपका ऑलमोस्ट सिमिलर निकल के आएगा अगर आप इंटीजर आंसर निकालना चाहते हैं। तो अगर आप यहां पर अल्फा की वैल्यू पुट करेंगे तो it will be 1.013 into 1.86 into point one. इसको सॉल्व करते हैं तो ये आएगा 1.86 इंटू कितना निकल आएगा 10 रेस पर माइनस वन। सर ये अल्टीमेटली ये निकल के आता है। और अगर आप ध्यान से देखें तो 10 रेस पर माइनस वन में x अगर देखें तो x की वैल्यू 1.86 है। अगर आप इंटीजर पुट करना चाहते हैं तो इंटीजर यहां पर 2 निकल के आएगा। क्लियर? बहुत बढ़िया, शाबाश।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सब लोगों को ये सवाल समझ में आ गया। बहुत आसान सा सवाल पूछा था, और लेकिन ये एक अच्छी, अच्छा सवाल इसलिए मुझे लगता है क्योंकि इसमें कुछ तीन बातें आ रही हैं। पहली बात तो आपसे मोलारिटी कैलकुलेट करवाई गई, फिर आपसे वैंट हॉफ फैक्टर कैलकुलेट कराया गया with the help of alpha, जिसके खुद के सवाल JEE ने एनटीए पूछ चुका है कि अगर आई की वैल्यू इतनी है तो अल्फा कितना होगा, अल्फा की वैल्यू इतनी है तो आई कितना होगा। सोचो उसको भी यूज किया है। यानी कुल मिला के ये एक लंबा सवाल लगता है जिसमें सबसे पहले मोलारिटी कैलकुलेट की जाएगी, उसके बाद अल्फा कैलकुलेट किया जाएगा और उसके बाद डेल्टा टीएफ कैलकुलेट किया जाएगा। तो मेरा मानना यह कि शायद एक सोल्यूशन पर किसी भी लेवल पर इसी तरह का सवाल अच्छा बनाया जा सकता है। हालाँकि आप इस सवाल को और आसानी से करना चाहते तो आप ये मान सकते थे कि आई की वैल्यू वन है, क्योंकि बहुत ही वीक इलेक्ट्रोलाइट है, उसका डिसोसिएशन वैसे ही बहुत कम होगा, तो आप आई को वन भी पुट कर देते। आप समझ रहे हैं, यहां पर आई की वैल्यू अगर वन भी रख देते तो भी आंसर 1.86 से निकल के आता, क्योंकि 1.013 से कोई खास फर्क देखने को नहीं मिल रहा है। मेरी बात समझ रहे हो? बहुत आसान, बहुत आसान, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये मुझे लगता है कि ये कुछ सवाल थे, बड़े आसान थे, सारे सवाल हमने डिस्कस कर लिए। तो यही ऐसा लगता है जैसे केमिस्ट्री में ये कुछ गिने चुने सवाल हमसे पूछे गए थे। फिजिकल केमिस्ट्री की वेटेज क्योंकि मुझे अच्छी लग रही है, फिजिकल केमिस्ट्री में अच्छी वेटेज पे सवाल दिए गए हैं, तो सब लोग थोड़ा सा कोशिश करें, है ना, और जम के मेहनत करें। जितनी कोशिश करोगे उतना ही ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। जो बच गया है, जिन लोगों के एग्जाम्स रह गए हैं, वो और जोर लगा दें, क्योंकि मैं फिर यही बोलूंगा, बहुत सेट टॉपिक्स पर सवाल बन रहे हैं। एटॉमिक स्ट्रक्चर को रिवाइज कर लिया जाए, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स को दोहरा लिया जाए, काइनेटिक्स के चैप्टर को रिवाइज किया जाए, क्योंकि इन तीनों पर दोनों शिफ्ट में आपको किसी ना किसी लेवल पर सवाल देखने को मिल रहा। तो जो बच्चे भी अभी जिनका पेपर बचा हुआ है वो अपने हिसाब से तैयारी करें, खूब मेहनत करें, और मुझे लगता है कि आ, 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 थोड़ा सा कोशिश करो, है ना, आ, थोड़ा सा और कोशिश करो। आ, आ, पेपर आसान था और मुझे लगता है आगे की शिफ्ट के पेपर भी, आ, चाहे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो, फिजिकल केमिस्ट्री हो, मैंने देखे, आ, मुझे तीनों ही पोर्शंस ऑलमोस्ट एक जैसे लगे। और आ, मुझे तो अच्छा ये लगा कि फिजिकल केमिस्ट्री के आ, इन्होंने अच्छे सवाल दिए और ज्यादा सवाल दिए, बिकॉज फिजिकल केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आ, पढ़ने लिखने वाला बच्चा कर सकता है आसानी। ठीक है, तो चलिए इतना ही करते हैं, फिर मुलाकात करेंगे। Thank you, thank you so much.
हेलो बच्चों, कैसे हो तुम सब लोग भाई, क्या हाल चाल है? थोड़ा सा लेट हो गया हूं मैं, उसके लिए माफ़ी, आप लोगों को वेट करवाया। एक्चुअली यार तुम्हारा डिस्कशन जल्दी ख़त्म हो गया, बाकी टॉपिक्स का मुझे लगा टाइम लगेगा। हम्म, देखो भागते हुए आया हूँ मैं जल्दी जल्दी। <laughs> हाँ तो कैसे हैं भाई, कैसा रहा पेपर जिन्होंने कल पेपर दिया? क्या लगता है आपको, क्या फीलिंग आ रही है, क्या टफ था, इजी था? लेट ओपी, अरे भाई माफ कर दो यार, लेट हो गए थोड़ा सा।
हम्म, कभी कभी हो जाता है भाई, देखो। हम्म, सर मैथ्स हार्ड ही जा रहा है। हम्म, हाँ, good morning sir, good morning बेटा, गुड मॉर्निंग। इजी इजी, कुछ लोग कह रहे हैं इजी। बहुत लेट आए हो सर आप। यार मैं सही बताऊं तो मैं लेट नहीं आया, तुम्हारा मुझे लगा कि भैया फिजिक्स और केमिस्ट्री लंबा चलेगा तो उस हिसाब से मैं प्लान कर रहा था आने का, बट थोड़ा सा भाई जल्दी खत्म हो गया। चलो नेवर माइंड। सर अब की बार हंड्रेड पार। अच्छा <laughs> मैथ्स में कह रहा है क्या बेटा तू, मैथ्स में सौ पार कर देगा? टोटल सौ पार करेगा तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। देख ये क्या बात हुई, दो सौ पार लिखता तो समझ भी आता। जल्दी बताइए कैसा लगा पेपर, टफ लगा, इजी लगा, मीडियम लगा, कैसा लगा आप लोगों को? मैंने तो देखा है वैसे ये वाला पेपर, सही बताऊं तो मैंने देखा है। गॉड लेवल पेपर था सर। अबे इसका क्या मतलब होता है यार, गॉड लेवल पेपर है? <laughs> गॉड लेवल का क्या मतलब होता है? इजी या टफ क्या मानूं मैं? हम्म <clears throat> सर एनआईटी पक्की है। अच्छा वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है बेटा, एनआईटी पक्की है। चलो भाई तो देखते हैं, आप paper discussion करते हैं। मुझे पता है इस क्वेश्चन का आंसर कोई सिंगल आंसर नहीं हो सकता कि भाई टफ था इजी था। काफी सारे लोगों के लिए टफ हो सकता है, काफी लोगों के लिए इजी हो सकता है, काफी लोगों के लिए मीडियम हो सकता है। जिसने भाई पढ़ाई नहीं करी उसके लिए तो देख टफ ही है, बट जिन्होंने पढ़ाई करी है उनके लिए अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री से कंपेयर करेंगे तो टफ लगेगा। अगर आप पिछले दो साल के मैथ्स से कंपेयर करेंगे तो आपको इजी टू मीडियम लगेगा, ठीक है, क्योंकि पिछले दो साल में मैथ्स काफी टफ आया था दो हज़ार बाईस और तेईस में, उसके मुकाबले से तो डेफिनेटली कह सकते हो कि कम था। बट हाँ, फिजिक्स केमिस्ट्री से देखो कंपैरिजन है ही नहीं। फिजिक्स कम, जब तुम मैथ्स टफ कहते हो ना, फिजिक्स केमिस्ट्री से मत कंपेयर किया करो उसे, मैथ्स को मैथ्स से ही कंपेयर किया करो, ठीक है ना। तो अगर आपने, अगर आपने ध्यान से क्लास नोट्स की चीजें भी करी हैं तब भी आज के काफी क्वेश्चंस इस सेशन के आप कर सकते थे, जिसका सैंपल अभी मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए तो स्टार्ट करेंगे मैथ्स का डिस्कशन। सब लोग रेडी हैं? होपफुली सब लोग फुल जोश के साथ रेडी हैं भाई। हाँ, तो जो लोगों ने अभी टेस्ट जिनका नहीं भी हुआ है वो भी बहुत केयरफुली देखें, क्योंकि बेटा पिछले भी jee mains के कितने सेशंस में ऐसा हुआ है कि रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। रिपीटेड मतलब डेटा चेंज कर दिया, हल्का फुल्का सिमिलर कॉन्सेप्ट पे सवाल दे दिया। तो अगर आप ये डिस्कशंस देखेंगे हो सकता है इसके सिमिलर क्वेश्चन एक दो फंसने के बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो इसीलिए सब बच्चे जिनका भी पेपर कल है, परसों है, आज वाले तो भाई ना ही देखें, अभी जिनका चल रहा है वो तो पेपर दे रहे होंगे। हाँ, शाम वाले बिल्कुल देख सकते हैं जिनका शाम को है।
चलो भाई स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करेंगे। सर प्लीज रिमूव बैनर। अरे भाई बैनर मुझे भी नहीं पता कैसे आता है, चलने देना, नीचे जा रहा है ना बैनर, मैं तो तेरे ऊपर हूं, तुझे मुझसे मतलब होना चाहिए, बैनर से क्या मतलब है तुझे। और क्वेश्चन तो पूरा दिख रहा है, चल इधर देख, ABC are in AP, ABC are in AP, तो भाई ये तो बहुत ही ऑब्वियस चीज है, क्या करेंगे इसका हम, ठीक है, two, two B equal to A plus C mind में चल रहा है, और ये जीपी में है, यानी B square equal to A plus one into C plus one. प्यारा सा ग्यारहवीं का question, arithmetic mean of ABC is eight, तो A plus B plus C by three eight हो गया, बट ए प्लस सी मिला के टू बी था, तो two B plus B by three, तो बी की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू एट आ गई बेटा, तो ब-, बी तो निकल आया। देखो आगे देखते हैं क्या बोला है, value of cube of geometric mean, तो जीएम क्या होता है, एबीसी की पावर वन बाई थ्री होता है, इसका क्यूब, तो जीएम का क्यूब निकालना है, यानी एबीसी की वैल्यू निकालनी है भाई, तो एबीसी प्रोडक्ट निकालना है, बी तो निकल आया, ए और सी के किसी तरह से वर्कआउट करना है, उसके लिए भाई साहब ये इक्वेशंस किस काम आएंगी, तो बी की वैल्यू आठ यहां पुट कर दो, तो सोलह equal to A plus C, सोलह equal to A plus C, और ये दो इक्वेशन दो अननोन हो गई, इधर भी बी की वैल्यू आठ पुट कर दो, sixty four equal to A plus one into C plus one, C plus three था, सॉरी सी प्लस थ्री था, यहाँ पे सी प्लस थ्री था, देखो है ना भाई, हाँ सी प्लस थ्री था, जी डी बी डी मैंने कर दी भाई, सही कर दी तेरी जी डी बी डी। चल अब क्या करेंगे, यहां से सी उड़ा दो बेटा, सी को सिक्सटीन माइनस ए, दो इक्वेशन दो अननोन्स की तरह सॉल्व कर लो, सो sixty four equal to sixteen seven nineteen minus A, nineteen minus A. अब ये क्वाड्रेटिक सी बन रही है, क्वाड्रेटिक सी बन रही है, ए के अंदर क्वाड्रेटिक, तो तुम बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो। मैं थोड़ी तुक्केबाजी करने के मूड में हूं, तो ए को अगर मैं, ए को अगर मैं क्या डालूं, ए को इधर कुछ सिक्सटी फोर का फैक्टर दस से बड़ा भी डालना है, देखो कहीं लिखा था कि जो है इसमें लिखा हुआ था क्वेश्चन में, यहाँ पे मिसिंग है, ध्यान से देख लीजिए, ए ग्रेटर देन टेन लिखा हुआ था क्वेश्चन में, मेंशन कर लीजिए, गिवन था ए ग्रेटर देन टेन, तो जो क्वाड्रेटिक आएगी इसमें दस से बड़ा वाला रूट उठा लेना, ठीक है। पंद्रह, का-, काफी लोग कह रहे हैं सर पंद्रह आ रहा है, ए की वैल्यू पंद्रह सेटिस्फाई कर रही है, हिट एंड ट्रायल मार के देखता हूँ, सोलह इंटू उन्नीस माइनस पंद्रह चार, हाँ सिक्सटी फोर हो रहा है, तो ए की वैल्यू पंद्रह ले लेना, दूसरी वाली जो है वो रिजेक्ट होगी क्योंकि क्वेश्चन में मेंशन था ए ग्रेटर देन टेन, करेक्ट। यार ये देख कितना इजी क्वेश्चन था, अब लेंदी है सर, टफ था सर, अब तू अगर हाथ पैर फुलाएगा एग्जाम में तो टफ लगेगा, वरना तो इजी था। ए पंद्रह हो गया तो सी वन हो गया, इधर रख दिया ना ए को पंद्रह, तो ए बी सी निकल कर आ गए हैं, बी था हमारा आठ, ए था हमारा पंद्रह, सी है वन, तो यहां पे जी एम का क्यूब हो जाएगा पंद्रह इंटू आठ इंटू वन, फिफ्टीन एट ज़ा वन ट्वेंटी, एक सौ बीस हो गया, डी ऑप्शन आंसर हो जाएगा बेटा।
ठीक है भाई, देख कितना इजी क्वेश्चन था, बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल सीक्वेंस सीरीज का, इनफैक्ट एनसीईआरटी लेवल का क्वेश्चन आप इसको मानेंगे। खुद ही देख लीजिए, जो इजी टफ मीडियम कर रहे थे इसको तो भाई इजी कैटेगरी में डालेंगे, तो ई मैं लिखता जाऊँगा भाई, इजी टफ मीडियम, ठीक है। और ये भी तुम्हें बताऊँगा आज के पेपर में कौन सा तुम्हें करना चाहिए था, कौन सा छोड़ना चाहिए था, राइट। इजी क्वेश्चन है ये वाला, बिल्कुल इजी। तो सब लोग कैटेगराइज करते चलेंगे। देखो सिर्फ paper discussion का मतलब नहीं है, वो तो सिमिलर के क्वेश्चन है, सॉल्यूशन तुम्हें मिल जाएँगे। हम ये भी डिस्कस करेंगे कि भाई कौन सा इजी था, कौन सा मीडियम था, कौन सा टफ, और कौन सा तुम्हें एग्जाम में करना चाहिए था। देख जहाँ भी इजी लिखूं वो तो करना ही चाहिए था, टफ वाले में हो सकता है छोड़ना हो, लेंदी वाले में छोड़ना हो, तो वो या बाद में रिव्यू करना हो, वो सब चीजें आपको मैं बताऊँगा, ठीक है। शाबाश, इजी सर, इजी, शाबाश। तो अब तुम लोग खुद ही लिखते जाना, जब भी कोई क्वेश्चन आए तो उसमें आप खुद लिखते जाएँगे कि इजी था, मीडियम था, टफ था, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, पैराबोला का क्वेश्चन है, फिर से ग्यारहवीं के टॉपिक का। Y square equal to twelve x has a chord P Q with mid point. समझा ना बेटा, मजा ही आ गया, कुछ सुन देखते ही पढ़ते ही मजा आ गया क्या कि एक कॉर्ड है पी क्यू, उसका मिड पॉइंट दिया हुआ है फोर कॉमा वन। तो भाई साहब चीख चीख के सवाल कह रहा है कि कौन सा कॉन्सेप्ट लगाना है, chord with a given mid point लगाना है भाई, है ना भाई। इक्वेशन पी क्यू पासेस थ्रू, तो क्लियरली इक्वेशन ऑफ पी क्यू लिखनी है जिसका मिड पॉइंट फोर कॉमा वन है। अब जिन्हें टॉपिक नहीं आता वो बैठ के इसके ऊपर पॉइंट मानेंगे, इस पे पॉइंट मानेंगे, और जिन्हें आता है, जो पढ़ के गए हैं बेटा, वन शॉट भी देख के गए थे, अगर तुम वन शॉट भी देख के गए थे अगर, तो वहाँ भी तुम्हें पैराबोला में ये चीज बताई गई थी कि t equal to S one से chord with a given mid point मिलती है, chord with a given mid point, जिसका mid point x one y one होता है वो कॉर्ड मिल जाती है। तो y square minus twelve x बराबर जीरो में टी क्या होगी, y y one minus six times x plus x one, ये टी हो गया, और एस वन मतलब power, so y one square minus twelve x one. थोड़ा सा इसे खोलेंगे, y y one minus six x, six x one cut जाएगा, और एक्स वन वाई वन की जगह चार एक डाल देता हूं, चार और एक डाल देता हूं, वाई वन की जगह एक, एक्स वन की जगह चार, तो चौबीस, तो y minus six x equal to minus तेईस, तो y plus twenty three equal to six x. ये कॉर्ड की इक्वेशन हमारे पास निकल कर आ गई है, कॉर्ड की इक्वेशन बेटा निकल कर आ गई है। सर ये क्वेश्चन तो एकदम लल्लू है मेरे भाई, देख अगर तू पढ़ के गया है, तूने बेसिक तक पढ़ रखे हैं अगर आईआईटी JEE लेवल के, हाँ एनसीईआरटी पढ़ के चले गया और फिर सोच रहा है पैराबोला का सवाल निपट जाएगा मुझसे, तो नहीं होगा। तूने वन शॉट अगर मंजिल में भी देख लिया होता, चाहे पढ़ाई नहीं भी कर पाया साल भर, नहीं भी बैच में कर पाया, तब भी तुझे ये चीज पता होगी, ये क्लास में कराई गई, कॉर्ड आ गई, बस पॉइंट पुट करके देख लो। Equation of P Q passes through, पासेस थ्रू, तो भाई हाफ माइनस ट्वेंटी बिल्कुल बढ़िया, y को माइनस ट्वेंटी डाल रहा हूं, x को हाफ, तो इस इक्वेशन में परफेक्ट फिट बैठ रहा है, यानी ए ऑप्शन अपना करेक्ट हो गया। तुम ही बताओ यार, ये कहां से आया सर? मेरे गुरु ये two A times x plus x one होता है ना, इसका आधा x को x plus x one by two से रिप्लेस करते हैं, भूल गया तू? टी के लिए वाई स्क्वायर को वाई वाई वन किया और x को x plus x one by two से करते हैं तो टू कट के बारह का छह में निपट गया, समझा? और इधर एस वन है, T equal to S one. OP sir बाजीगर, क्या हो गया बेटा बाजीगर? हार के जीत मान ली क्या तूने, जीत के हार गया? <laughs> जो बाजीगर बोल रहा है। बताओ भाई जल्दी बताओ, इजी मीडियम टफ तो देखे यार मत ही बोलियो इस क्वेश्चन को, जल्दी बताओ इजी और मीडियम जो तुम बोलोगे वही मानेंगे। देखते हैं जनता क्या बोलती है। स्पीड अप सर, जा बेटा तू शताब्दी एक्सप्रेस पकड़ ले, तुझे अगर बहुत स्पीड चाहिए तो। Easy easy, E for easy लिख सकते हो, एम फॉर एम मीडियम लिख सकते हो। मोस्टली जवाब जनता का जो आया है ई आया है, कुछ लोग मीडियम भी कह रहे हैं, तो मैं ई टू एम कह देता हूं इसको, ठीक है। चल एम तो यार मतलब तौहीन हो जाएगी इसको बोलना, बट चल ठीक है यार, तुम लोग कह रहे हो तो मान लेते हैं, समझ गया? इजी मान लेते हैं भाई, या मीडियम मान ले, ई टू एम कर दे। मोस्टली लोग इजी लिख रहे हैं, बट चलो कोई बात नहीं, मेरे हिसाब से तो इजी होना चाहिए था। अब जिसने नहीं पढ़ाई करी वही इसको मीडियम कहेगा। अगला सवाल बाइनोमियल थ्योरम का, coefficient of x four, x five, x six are in AP. ये देख सेम क्लास नोट्स में से उठ के क्वेश्चन आ गया, रिपीटेड क्वेश्चन JEE में पहले भी ऐसा आ चुका है। तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स फोर क्या होता है? एन सी फोर होता है इस एक्सपेंशन के अंदर, एक्स की फाइव का एन सी फाइव, एक्स की सिक्स का एन सी सिक्स। तो ये बोल रहे हैं कि ये तीनों एपी में हैं, तो एपी की कंडीशन लगा देते हैं टू बी, ठीक है जी, ऐसा कुछ कर दिया। Two N C five equal to N C four plus N C six, to be equal to A plus C. अब सर ये कैसे खोलूंगा सर, इतना लंबे लंबे एक्सप्रेशन खोलूंगा, N C one N C two होता है वहां तक तो हमें पता है, एन सी वैसे तो उससे भी हो जाएगा, एन सी फाइव को समझ रहे हैं ना क्या लिख सकते हो, एन सी फाइव को लिख सकते हो N N minus one, N minus two, N minus three, N minus four upon five factorial, ऐसे सारे खोल के भी काफी टर्म्स कट जाएंगी और क्वाड्रेटिक बन जाती है, ठीक है। अगर आप N C five, N C four, N C six की वैल्यू इस तरह से पुट कर दें तो भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। आज क्या मैं पहले बेटा पांच साल पहले भी इस क्वेश्चन को कर चुका हूं क्योंकि रिपीटेड है, मैं इससे भी हो जाता है। बट अगर तुम थोड़ा स्मार्टनेस दिखाना चाहते हो कि नहीं सर हम तो JEE तैयारी करके गए हैं, हम ट्रेंड लोग हैं, हम बच्चे नहीं हैं, हम एनसीईआरटी पढ़ के सिर्फ नहीं गए थे, जो सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ के गया वो भी खराब नहीं है, ये मेथड भी कर सकते हो, आ जाएगा। बट जिन लोगों ने JEE की तैयारी ढंग से करी है, जरा एन सी फाइव से डिवाइड कर दो। सर ये उल्टे सीधे ख्याल आपके दिमाग में क्यों आते हैं बेटा? क्योंकि अगर तूने भी ढंग से तैयारी करी है तो तेरे दिमाग में भी ख्याल आ रहा होगा इसको देख के कि क्यों किया है मैंने ऐसा। जल्दी बताओ क्यों किया है, कौन बताएगा कि मैंने ऐसा क्यों किया और इसके बाद क्या करने वाला हूं मैं? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए।
जल्दी बताइए क्या करने वाला हूं। सर मिनिमम कितने क्वेश्चन करना चाहिए था? बेटा जितने ई आ जाएंगे उतने करने ही करने चाहिए थे तूने, अभी सब चिट्ठा निकल के आ जाएगा पेपर का। हाँ तो जल-, जल्दी देखेंगे, जल्दी देखेंगे भाई क्या कर रहा हूं मैं इसके बाद। कैंसिल आउट, हाँ टू कोफिशिएंट्स आ गए है ना, लगातार वाले कोफिशिएंट हो गए, NCR upon NCR minus one, इसका तुमने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, वैसा ही कुछ बन गया। देख टू को बाइनोमियल कोफिशिएंट्स दो लगातार वाले बन गए, राइट। याद करिए, याद करिए, हाँ इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है बेटा n minus R plus one upon R. चमका बेटा मैंने क्यों डिवाइड किया इससे, देख अब ये चीज जैसे ही मैं इसमें लगा दूंगा, बेसिकली एन की जगह तो एन छोड़ देता हूं और आर की जगह 6 डाल देता हूं इसमें, तो पहले इसमें डाल रहा हूं देख, तो n minus six plus one upon six हो गया ये, आर की जगह 6 डालूंगा इस फॉर्मूले के अंदर, और ये रेसिप्रोकल है देख उल्टा है, ऊपर 4 नीचे 5, इसमें ऊपर ज्यादा वाला होता है नीचे कम होता है, तो इसको उल्टा रेसिप्रोकल कर देता हूं, एन की आर की जगह 5 डाल देता हूं, तो इस फॉर्मूले का रेसिप्रोकल कर दो, 5 upon n minus five plus one. देख रहा है ना बेटा क्या खतरनाक तरीके से सॉल्व कर दिया मैंने, आया ना मजा। ये देख अब यहां से तो बेटा खेल ही खत्म हो गया, खेल समाप्त हो गया। 5 upon n minus four plus n minus five upon six, यहां से बैठ के एन में क्वाड्रेटिक बन गई, उसको प्यार से सॉल्व कर लेना और बड़ी वाली वैल्यू ले लेना, मैक्सिमम वैल्यू पूछी है एन की, एन की मैक्स वैल्यू पूछी है। इजी क्वेश्चन, बिल्कुल इजी कैटेगरी का क्वेश्चन माना जाएगा भाई, ये भी इजी कैटेगरी का क्वेश्चन माना जाएगा। क्यों इजी? पिछले वाले को सर मीडियम कर दिया, इसे इजी क्योंकि बेटा ये मैंने पिछला मीडियम पता है क्यों रखा, क्योंकि बेटा उसमें तेरे को फिर भी JEE लेवल की पढ़ाई करनी थी। इजी इसको इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बेटा इसमें तेरे को सिर्फ एनसीईआरटी लेवल की चीजें करके भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता। चलो देखते हैं, अब कुछ लोग कह रहे हैं सर पूरा कर दो, तो कर देते हैं। देखिए इसको, तो two into two is equal to five into six plus n minus five into n minus four upon two into, sorry six into n minus four, cross multiply twelve into n minus four equals to thirty plus n square minus nine n plus twenty. ठीक है भाई, so twelve n minus forty eight equals to n square minus nine n plus fifty. सब कुछ राइट में ले जाइए, n square minus twenty one n और plus ninety eight equal to zero. Fourteen और सेवन इसके फैक्टर दिख रहे हैं, फोर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी एट होता है, तो फोर्टीन और सेवन इसके फैक्टर होगा, एन की वैल्यू फोर्टीन बड़ी वाली टिक कर दी, सी ऑप्शन, सी ऑप्शन टिक कर दिया। सर नीचे का दिख नहीं रहा है, अरे यार सॉरी मैंने अभी रियलाइज किया ये चीज, नीचे नहीं लिखूंगा अब, ठीक है थोड़ा सा तुम्हें ऊपर करके दिखा देता हूं क्या लिखा है मैंने। हाँ पर एक सेकेंड हुआ नहीं है, चलो ठीक है, तो अगले पेज पे लिख दूंगा मैं, अब आ-, आगे वाला ऊपर लिख दूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। चलो अगले पर आते हैं, दिख गया होगा I think अब आपको ये। आगे बढ़ते हैं। सर एन सी फाइव भी ऐड कर सकते थे यार, देख एन सी फाइव ऐड करते तो मुझे पता है तू N C R plus N C R minus one लगाने की कोशिश कर रहा है, उससे भी हो जाता मेरे ख्याल से, थोड़ा सा बड़ा हो जाता, इसलिए मैं उससे नहीं कर रहा हूँ। ये भी बढ़िया है, इसमें क्या दिक्कत है, देख कितना फर्स्ट क्लास मेथड हो गया, फट से आंसर निकल के आ गया। एग्जाम में मतलब इतना, अब तुम्हें एग्जाम में ना भाई तुम्हें रॉकेट साइंस और पूरा डाइसेक्शन नहीं करना है क्वेश्चन का कि ये भी कर लूं वो भी कर लूं, एक तरीके से शुरू कर ले, दो चार लाइन ऊपर नीचे फर्क नहीं पड़ता। अगर तुम्हें ये नहीं चमका था तो तुम इससे भी शुरू कर सकते थे, बट पूरा निपटाना होता है। मैं बार बार तुम्हें एक ही बात बोलता हूं कि JEE की तैयारी में ये नहीं होता है कि यार ये कौन सा शॉर्टेस्ट मेथड है। हम लोग क्या इस चीज में बहुत ज्यादा भावनाओं में बैठ जाते हैं, शॉर्टेस्ट कौन सा है। अरे भाई शॉर्टेस्ट वही है जो तेरे दिमाग में आया है, इस बात को समझ। मैंने कौन सा शॉर्टेस्ट दे दिया, बुक में कौन सा शॉर्टेस्ट लिखा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारे दिमाग में जो आया है तुम तो वही करके आओगे ना एग्जाम में, तो उससे खत्म करना है तुम्हें क्वेश्चन को। चल बेटा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, एफ एक्स फिर से एक दिया हुआ है फंक्शन, मतलब ये तो वन शॉट में भी मैंने उस दिन करवाया था, तुमने देखा होगा ट्वेल्थ के रिवीजन में मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बोला था, जब भी किसी भी फंक्शन की मैक्स मिनिमम वैल्यू पूछे तो डब्बा बना लो, <clears throat> डब्बा मेथड बोला भी था, याद आ गया। ग्लोबल मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए एक्स और एफ एक्स के लिए डब्बा बनाया जाएगा। एक्स पहले एक्स क्या लेंगे, डोमेन के एंड पॉइंट्स, डोमेन तो दो से बड़ी और फोर से छोटी हो गई इसकी डोमेन, ये देखिए क्योंकि दो से बड़े में डिफाइंड है, फोर से छोटे में, तो एक डब्बे में आएगा दो, एक डब्बे में आएगा एक्स की वैल्यू चार, और एक में आएंगे जो भी क्रिटिकल पॉइंट्स बचे हैं। क्रिटिकल पॉइंट मतलब d y by d x zero रख के देखूंगा। बहुत ही हलवा सवाल, मतलब थोड़ी बहुत भी बेटा अगर तूने पढ़ाई कर ली होती तो तुझे ये क्वेश्चन बहुत ईजी लगता। ये एफ डैश एक्स हो गया, सही बोल रहा हूं, देख लो भाई, डेरिवेटिव निकाल दिया है मैं, डेरिवेटिव निकाल दिया है। और अब क्या करेंगे, बस इसको जीरो रख दो, तो जीरो रखते ही three upon root x minus two equals to one upon root four minus x, nine into four minus x is equal to x minus two, तो छत्तीस अड़तीस equal to ten x, x की वैल्यू आ गई, आ गई नाइनटीन बाय फाइव, तो एक यहाँ पे आ जाएगा नाइनटीन बटे फाइव, एक यहाँ पे आ जाएगा नाइनटीन अपॉन फाइव, ठीक है भाई। और अब सब पे वैल्यू निकाल लो फंक्शन की, तो x को जैसे ही टू डालूंगा ये गया उड़ गया, ये बचा रूट टू बचा, रूट टू, एक्स को फोर डालोगे तो थ्री रूट टू बन गया, थ्री रूट टू बन गया बेटा। और अब एक्स को नाइनटीन बाय फाइव इसमें डालना थोड़ी सी मेहनत है, तो f of nineteen by five देखता हूँ, three root nineteen by five minus two plus, examiner, examiner पे भरोसा रखो, दिया है तो कुछ ना कुछ होगा। फाइव टू ज़ा टेन, उन्नीस माइनस दस नौ, so three into three by five plus twenty minus one, so root five है नीचे, वन बाय रूट फाइव, तो टेन बाय रूट फाइव हो गई भाई। टेन बाय रूट फाइव मतलब टू रूट फाइव हो गया, तो टू रूट फाइव आ गया ये, राइट। जीडीबीडी, अरे भाई कोई जीडीबीडी नहीं है। यहाँ पे माइनस क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि मैंने चेन रूल भी लगाया है। रूट का डेरिवेटिव, रूट एक्स का डेरिवेटिव, इसको पहले लिखेगा एक्स माइनस टू की पावर हाफ, तो one by two x minus two की पावर माइनस हाफ इंटू इसका डेरिवेटिव वन आएगा ना, इसीलिए मैंने यहाँ माइनस वन चिपका दिया। कैसी बातें कर रहे हो तुम, जीडीबीडी, क्या जीडीबीडी हो गई बताइए, क्या जीडीबीडी हो गई है, क्या जीडीबीडी हो गई सर? अपॉन में टू, कौन सा अपॉन में टू? अरे ठीक है भाई, अपॉन में टू तो जीरो में दोनों में चले गया ना, उतना तो दिमाग में कर देता हूं मैं कैंसिल। हाँ दो स्टेप आगे की सोचा कर। जीडीबीडी, तेरा जीडीबीडी नहीं खत्म होता, मुझे पता है डेरिवेटिव जीरो रखना, इसमें भी हाफ आएगा, इसमें भी हाफ आएगा, तो दोनों का हाफ तो बेटा जीरो में उड़ जाएगा। बस अब खुश हो गया तू, अब खुशी मिल गई, ऑल करेक्ट बेटा। जहां तेरी सोच खत्म हो रही है, शुरू हो रही है, वहां मेरी खत्म हो रही है, सोच ले। मतलब उल्टा बोल दिया मैंने, शायद डायलॉग मार दिया, बट जो भी है समझ जा। तो अब फाइनली आंसर में अब मैक्सिमम वैल्यू कौन सी होगी? <laughs> मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है? देख मिनिमम तो पता लग गया, रूट टू बेचारा छोटा सा है, ये तो मिनिमम है, यानी कि मिनिमम वैल्यू बीटा, ये तो बीटा हो गया। अब सर इन दोनों में से सर कैलकुलेट करता फिरूंगा क्या? नहीं बेटा कैलकुलेट नहीं करना तूने, तू बस ये देख three root two, two root five, square किसका बड़ा है? इसका स्क्वायर है बीस, इसका स्क्वायर है अट्ठारह, तो ये बड़ा हो गया, तो ये मैक्स वैल्यू हो गई, यानी ये बेटा अल्फा हो गया। हाँ समझ गया। So two root five maximum हो गई, alpha square plus beta square निकालना था, तो अल्फा स्क्वायर हो गया बीस एंड बीटा स्क्वायर हो गया टू, तो बीस और दो बाईस आंसर हो गया, बाईस हो गया आंसर। ठीक है, इजी क्वेश्चन था यार ये भी। देख जो लोगों ने थोड़ी पढ़ाई भी कर रखी है, ये तो भाई एनसीईआरटी में ऐसे सवाल हैं, एनसीईआरटी में ऐसे सवाल हैं, इजी, एकदम मजा ही आ गया सर, बहुत बढ़िया बेटा। जिसने पढ़ाई करी उसे मजा ही आएगा, जिसने नहीं पढ़ी वो चक्कर खा रहा होगा बेचारा। ई लिख रहे हैं सब लोग, सभी लोग हमारे प्यारे साथी लोग ई लिख रहे हैं, वेरी गुड।
आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई। चलो नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In a group A there are four men and five women, ठीक है, इन अ ग्रुप ए। तो देखो ला, मैं पहले इजी मीडियम और टफ कैटेगराइज करूंगा, लास्ट में तुम्हें बताऊंगा कि कौन सा तुम्हें छोड़ना था, कौन सा करना चाहिए था आपको ठीक ठाक मार्क्स लाना, एक एवरेज बच्चे को, ठीक है, इंटेलिजेंट की बात नहीं कर रहा हूं, एवरेज बच्चे की, वो बात लास्ट में करेंगे। In a group A there are four men, एक ए ग्रुप है, फोर मैन फाइव वुमेन है, ठीक है भाई साहब, थोड़ा गोला छोटा बना लो, इतने बड़े की जरूरत नहीं है, ठीक है। और एक ग्रुप बी है जिसके अंदर five women, sorry five men और फोर वुमेन है, उल्टा हो रहा है बेसिकली, ठीक है। If four people are selected from each group, PNC का क्वेश्चन दिख रहा है, सेलेक्टेड मतलब सिलेक्शन का क्वेश्चन है, एनसीआर का क्वेश्चन है, ये सब चीजें दिमाग में चल रही हैं। Four people are selected from each group, हर एक में से चार चार बंदे उठाने हैं। Find number of ways to select four men and four women, चार बंदे भी ऐसे उठाओगे कि टोटल जो आठ लोग आएंगे, देख चार यहां से चार यहां से, तो जो टोटल आठ आएंगे उसके अंदर चार मैन और चार विमेन आनी चाहिए। तो समझ रहा हूं मैं बहुत सारे केसेस बनेंगे, केस के अंदर केस, तारीख पे तारीख सर <laughs> वही करना है बेटा तूने, काफी सारे केस निपटाने हैं। तो अब मुझे दिख गया यार, देखिए लेंथी क्वेश्चन जाएगा, मुझे साफ समझ आ गया है, बट चलो देखते हैं, पहले स्टार्ट तो करके देखें। तो मान लेते हैं ये ग्रुप ए है, ये ग्रुप बी है, मुझे यहां से भी चार उठाने हैं, यहां से भी चार, मैं केसेस बनाने की कोशिश कर रहा हूं क्या क्या हो सकता है। तो पहले तो मैंने जो यहां से उठाए चार मैन उठा लिए फर्स्ट से, तो भाई ऑटोमेटिकली चार वुमेन ही उठानी पड़ेंगी यहां से, ठीक है। तो ये फर्स्ट केस हो गया कि चार मैन ग्रुप ए से उठाए, चार वुमेन ग्रुप बी से उठाई, टोटल आठ लोग आ गए, चार प्लस चार आ गए, हमें जो चाहिए था वही हुआ। अगला केस क्या हो सकता है, यहां से three man and one women उठाए आपने, फर्स्ट वाले में से चार मैन नहीं एक कम कर दिया, तो उधर एक मैन लेना पड़ेगा क्योंकि टोटल मैन तो चार रखने हैं एंड थ्री वुमेन इधर से लेनी पड़ेंगी। समझ गया ना बेटा? तो बहुत सारे केसेस मुझे दिख रहा है बनते जाएंगे। लेंदी क्वेश्चन तो है ही, but easy but lengthy question इसको माना जाएगा, इजी या मीडियम कह लो, लेंदी। समय की अगर कमी है तो इसको बाद में भी कर सकते थे तुम, बट एनीवेज अगला केस तुम समझ गए, two man and two women तो लेना ही है क्योंकि टोटल यहां से भी चार करना ही है, टोटल सम चार है, तो यहां भी two man and two women लेने पड़ेंगे। और फिर अब एक करके कम कर लो, एक मैन एंड थ्री वुमेन यहां से, तो उधर three man and one women, और फाइनली यहां पर जीरो मैन यानी कि चार वुमेन फर्स्ट ग्रुप की हैं, तो उधर चार मैन ही लेने पड़ेंगे। सबका आंसर कर दे। ऐड मैंने तुम्हें पीएनसी में बात सिखाई थी, हमेशा पहले केसेस बनाओ। तुम क्या करते हो, पहले एनसीआर से शुरू करूंगा सर, पहले मैं एनसीआर लिखूंगा, फिर तू वहां फंस जाएगा, कोई ना कोई केस मिस हो जाएगा। जल्दबाजी का काम शैतान का है ना। एनसीआर के क्वेश्चन में सिलेक्शन में हमेशा पहले ये चीज बना ले, उसके बाद तो हलवा हो गया। देख फोर मैन सेलेक्ट करने हैं तो four C four into four women select करनी है, इधर थी फोर विमेन ही थी इधर, है ना, फोर विमेन ही थी तो फोर सी फोर हो गया, plus three man so four C three और five C one into one man so five C one into four C three plus इधर से फोर सी टू और फाइव सी टू, उधर से भी four five C two four C two, तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस अब सारे केस ऐसे लिखते जाइए, अगला केस भी लिख लीजिए, अगला केस भी लिख लीजिए और सबको मिला के ऐड कर लो, ठीक है। तो इसको मैं बोल सकता हूं इजी तो नहीं है, चलो यार थोड़ा इसमें लॉजिक वगैरह लगा, केसेस वगैरह बने, मीडियम मान लेते हैं इस क्वेश्चन को, मीडियम एंड लेंदी मान लेते हैं। तुम बोलोगे सर ये भी लेंदी है कोई, बेटा अगर तू पिछले दो सालों के क्वेश्चंस को देखेगा ना उस हिसाब से तो ये शॉर्ट ही है, बट चल इस पेपर के रिलेटिवली बात कर रहा हूं मैं, जो ये पेपर आया था इसके हिसाब से ये लेंदियर साइड में था, हमें पिछले सालों से नहीं कंपेयर करना है, जैसा पेपर हमारे सामने है उस हिसाब से कॉल लेनी है। इससे भी शॉर्ट क्वेश्चंस अगर दिखेंगे तो उन्हें सॉल्व पहले करेंगे, नहीं तो इस पर आएंगे, समझ गए। ऐड वैड कर लेना, सारे आंसर्स निकल कर आ जाएंगे। जिनको दिक्कत है चलो आगे के भी लिख ही देता हूं, तीन केस तो लिख दिए मैंने, चौथा वन मैन मतलब four C one five C three into five C three four C one, basically whole square ही बन रहे हैं अगर तुम अब ध्यान से नोटिस कर रहे हो। फोर विमेन तो फाइव सी फोर और इधर से भी फोर मैन तो फाइव सी फोर, तो सारे होल स्क्वायर्स बन रहे हैं, देखो सारे के सारे होल स्क्वायर्स बन रहे हैं, तो उतना भी लेंदी नहीं है। अब देख करने गए तो समझ आया ना, उतना भी लेंदी नहीं है। ये तो वन हो गया, ये हो गया एक तरह से वन का स्क्वायर, और ये इस चीज का स्क्वायर फोर फाइव ट्वेंटी का स्क्वायर, सो वन प्लस ट्वेंटी का square plus four C two six होता है, सिक्स इंटू टेन सिक्सटी का स्क्वायर। अब वो निकाल लेना बेटा, ठीक है, निकाल लेना। और प्लस ये इंटीजर टाइप भी है तो वैसे ही तुम्हें पांच ही करने हैं, लेंदी वाले छोड़ने हैं, ठीक है, कर लेना। अब इस क्वेश्चन को आंसर इस तरह से निकलता जाएगा तुम्हारा, इन सबको तुम्हें मिला के बस ऐड करना है। चलिए अगले पर आएंगे। अगला सवाल ट्वेल्थ के टॉपिक का, अभी तक जितने भी मैंने तुम्हें कराए तुमने देखा सारे इलेवेंथ के थे, अभी इलेवेंथ के और भी आएंगे बीच में, बट पहले कुछ ट्वेल्थ वाले ले लेते हैं। माइनस वन टू वन, देख ये देख वन प्लस थ्री की पावर एक्स, कल तुम्हें ट्वेल्थ के वन शॉट में बताया था भाई, ऐसा क्वेश्चन तुम्हें दिखेगा, बहुत बार दिखता है, सेम क्वेश्चन तुम्हें वहां करवाया था कि आई की value minus one to one, king property का क्वेश्चन है, cos a x upon one plus three की पावर एक्स है, तो किंग लगा दिया, सम ऑफ लिमिट जीरो ही है, कॉस में तो सेम रहता है और थ्री की पावर माइनस एक्स रहता है। जैसे ही ऐड करूंगा मुझे पता है ये वाला कबाड़ा कट जाएगा थ्री की पावर वाला, two I equal to minus one to one cos a x d x, E one function आ गया। और मैंने तुम्हें ये भी बोला था मैं डायरेक्ट ये लाइन लिखता हूं ऐसे क्वेश्चंस में, डायरेक्ट ये लाइन लिखता हूं, ये सब मैं दिमाग में कर लेता हूं। टू से टू कटता है, कॉस ए एक्स का हो गया sine A x upon a, zero to one, so sine A upon A आ गया इंटीग्रल का value, sine A upon A, but उसने बोला है टू बाय पाई है, तो टू बाय पाई तो तभी आएगा जब ए की वैल्यू पाई बाय टू ले लेगा। ए की value pi by two, B option. क्या ही क्वेश्चन है यार, बता, इससे ज्यादा इजी क्वेश्चन नहीं मिलेगा भाई JEE में। अगर तू ये भी सोच रहा है कि इसको मीडियम डाल देता हूं सर, तो इससे आसान भूल जा कि JEE के अंदर क्वेश्चन मिलेगा। जल्दी बताइए, इजी मुझे तो लग रहा है, तुम्हें लग रहा है, लगना चाहिए। चैट पे बताइए क्या आपको इजी लग रहा है, मीडियम लग रहा है? टफ तो अभी आया ही नहीं कोई, अभी आएंगे आगे टफ भी। Super easy sir, very easy. हाँ एक कोई ऑप्शन होना चाहिए वेरी इजी, वो कैटेगरी का क्वेश्चन है ये, वेरी इजी। ये तो वो लोग भी कर लेते जो स्पैमर कैटेगरी में आते हैं ना, जो how to do JEE preparation in one day वाले लोग भी इस क्वेश्चन को कर लेते। <laughs> हाँ, how to clear JEE without studying वाले जो होते हैं ना भाई हमारे, वो भी कर लेते इसे तो। चलो एक और फिर से डेफिनेट इंटीग्रल का क्वेश्चन, फिर से प्रॉपर्टीज का क्वेश्चन दिख रहा है। सर आपको कैसे पता प्रॉपर्टी लगती है कि बेटा डिनोमिनेटर सेम रहता है। देख अगर x को pi by two minus x कर रहा हूं तो साइन स्क्वायर बन जाएगा कॉस स्क्वायर, और डिनोमिनेटर सेम है। सबसे बड़ा हिंट होता है प्रॉपर्टी का कि डिनोमिनेटर सेम रह गया, ताकि अब मैं ऐड करूंगा तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। टू आई की वैल्यू जीरो से pi by two, sine square plus cos square one हो गया, d x upon one plus sine x cos x. ठीक है बेटा जी। सर पाई बाय फोर तक था, अब वो तुम देख लेना यार, कल का क्वेश्चन है सर ये, तो कल ही तो, कल वाले ही तो डिस्कस कर रहा हूं मैं, कौन से आज के कर रहा हूं तेरे डिस्कस। अच्छा shift 1 में था, कुछ लोग कह रहे हैं सर ये shift 1 में था, ठीक है चल तो इसको छोड़ देते हैं। आगे क्या होगा तुम्हें पता ही है, टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं ताकि साइन टू एक्स बन जाए, two plus sine two x, sine two x को two tan x upon one plus tan square x करके बोल देंगे, मजा आ जाएगा भाई साहब, क्वेश्चन प्यार से सॉल्व हो जाएगा, टेन एक्स को टी मान के जबरदस्त तरीके से हो जाएगा। ठीक है, अगर ये नहीं था कोई दिक्कत नहीं है। कॉस एक्स से डिवाइड कर दो सर, बेटा कॉस एक्स से तब डिवाइड करते हैं, कॉस स्क्वायर से करते हैं, तो भूल गया, सिंगल एंगल में लेके जाएंगे, डबल बना के सिंगल एंगल टेन एक्स में, ये वाला टाइप है स्टैंडर्ड टाइप। चलो अगला देखते हैं लेबिनिट्स रूल का, फिर से डेफिनेट इंटीग्रल के देख एक और क्वेश्चन। एफ एक्स दिया है जीरो टू एक्स, ऐसा कुछ था ये, zero to x bracket t plus sine one minus e की power t d t, right.
ठीक है, तो limit x tending to zero f x upon x cube, तो भाई लॉपिटल लगा दिया, f dash x upon three x square, f dash x upon three x square, तो एफ डैश एक्स दे, देखता हूं यहां से लॉपिटल लगा के एफ डैश एक्स हो जाएगा, लेबिनिट्स रूल लगेगा, x plus sine one minus e की power x into derivative of x one minus zero, तो ये आ गया एफ डैश एक्स। इसके नीचे डिवाइड करना है थ्री एक्स स्क्वायर, हमारी जो लिमिट हो गई वो x plus sine one minus e की power x upon three x square, limit x tending to zero. अब यहां पे कुछ लोग गलती कर देते हैं, यहां पे कुछ लोग गलती कर देते हैं कि क्या पार्शियल लिमिट यहां पे डालने की कोशिश करते हैं, साइन थीटा अपॉन थीटा डालने की कोशिश करते हैं। ठीक है, आप इसके अंदर कई लोगों को मैंने देखा है कि यहां साइन थीटा बाय थीटा कर देते हैं, क्योंकि सर थीटा तो जीरो जा रहा है, ई की power zero one minus one zero, उसमें साइन थीटा बाय थीटा कर दूंगा, कर सकते हैं क्या ये बताइए? आंसर आ जाता है, उससे भी गलती है, बट कॉन्सेप्चुअल एरर है कि इस वाले साइन में थीटा अपॉन थीटा करके पार्शियल लिमिट नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि आप प्लस के अंदर पार्शियल लिमिट नहीं लगा सकते, बात मैंने तुम्हें समझाई थी, प्लस माइनस में नहीं लगाते, पार्शियल लिमिट लगानी भी है, वैसे तो लगानी नहीं चाहिए, बट मल्टीप्लाई डिवाइड में चल जाता है काम। यहां पे पार्शियल लिमिट मत लगाइए। काफी लोगों का मैं देख रहा था डिस्कशन जो जल्दबाजी में कर रहे थे कल, वो यहाँ पार्शियल लिमिट लगा के कर रहे थे और आंसर भी निकाल रहे थे, आंसर आ गया, गलती नहीं हुई इस वाले में, बच गए, बट एरर रॉन्ग। ठीक है, तो इसके बाद क्या करेंगे सर, फिर से बेटा लॉपिटल रूल लगेगा, एक बार और लॉपिटल रूल लगेगा, वन प्लस कॉस, साइन का derivative cos into minus e की power x upon six x, अभी भी जीरो बाय जीरो बरकरार है बिल्कुल। एक बार और डिफ्रेंशिएट कर देता हूं, फिर अब क्या करूं बताओ, और तो कुछ चारा दिख नहीं रहा। तो वन का जीरो हो गया, कॉस का हो गया, अब इसमें प्रोडक्ट रूल लग जाएगा बेटा, साइन वन माइनस ई की पावर एक्स इंटू ई की power x plus cos one minus e की power x into minus e की पावर एक्स, प्रोडक्ट रूल लगा दिया और नीचे हो गया सिक्स। अब जीरो बाय जीरो फॉर्म जा चुकी है, अब zero by zero, zero by zero जा चुकी है, तो जीरो बाय जीरो जा चुकी है, तो बेटा एक्स को जीरो डाल दे, एक्स को जैसे ही जीरो डालूंगा साइन जीरो बन जाएगा, ये एंगल जीरो बन जाएगा, राइट। और एक्स को जीरो डालूंगा बस, तो ये तो जीरो इंटू एनीथिंग, ये कॉस जीरो बन गया, ये तो वन होता है और ये माइनस वन होता है, है ना। तो zero plus zero minus one upon six यानी माइनस वन बाय सिक्स हो गया आंसर, आंसर आ गया माइनस वन बाय सिक्स। ठीक है सर, ई का एक्सपेंशन करके नहीं कर सकते? बिल्कुल बेटा कर सकता है, साइन का पहले एक्सपेंशन लगाना पड़ेगा, फिर ई की पावर एक्स का एक्सपेंशन, एक्सपेंशन से भी हो जाएगा। देख जो लॉपिटल से होता है वो सीरीज एक्सपेंशन से भी होता है, ये भी तुम कर सकते थे। मुझे लॉपिटल थोड़ा ज्यादा अच्छा लगता है सीरीज एक्सपेंशन से।
इजी बट लेंदी, ठीक है, मैं इसको मीडियम कैटेगरी में मान लेता हूं, मीडियम कैटेगरी में मान लेता हूं भाई, ठीक है। तुम देख लो, मैं बिल्कुल फेयर एनालिसिस कर रहा हूं, ये नहीं कि सर आपको तो सभी इजी लगेगा, भाई मुझे तो सब इजी लगेगा, मैं तुम्हारे हिसाब से चल रहा हूं, जैसा तुम कह रहे हो वैसा ही कर रहा हूं। कुछ लोग कह रहे हैं कि सर यहाँ ई की पावर माइनस टी था, अब यार वो तो थोड़ा बहुत तो तुम देख लेना, कॉन्सेप्चुअली मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है भाई साहब, मीडियम कैटेगरी मान लें। Sir please explain in Gujarati, ठीक है बेटा, पहले मैं जरा क्लासेस लेके आता हूँ गुजराती की, के बाद तेरे को गुजराती में भी समझा दूंगा, मुझे आती नहीं है यार। हाँ हार्ड क्वेश्चन करो सर। अरे मेरे भाई आ रहे हैं, अभी आ रहे हैं, जैसे जैसे आएंगे वैसे आएंगे, अब मैं क्या करूं बता। Area bounded by y square less than two x, मजा ही आ गया भाई, ये तो एरिया का क्वेश्चन दिख रहा है और पैराबोला बड़ा प्यारा सा, इसका लेस मतलब इसके अंदर, और ये एक स्ट्रेट लाइन पहले प्लॉट कर लो, y equal to four x minus one, तो x जीरो डालूंगा तो minus one, zero minus one, y zero डालूंगा तो one by four, one by four zero, इस प्रकार की एक स्ट्रेट लाइन सी नजर आ रही है, इस प्रकार की। और इस स्ट्रेट लाइन का भी ऊपर वाला एरिया, क्योंकि y बड़ा है, इंफिनिटी वाला एरिया लेना है, तो पैराबोला के अंदर रहना है और लाइन के ऊपर रहना है, पैराबोला के अंदर लाइन के ऊपर, मतलब ये वाला एरिया बनाना है, ये वाला एरिया बनाना है, ठीक है बेटा। तो ये एरिया अब आपको फाइंड आउट करना है। एक हजार सवाल करे होंगे तुमने ऐसे क्लास के अंदर जब एरिया पड़ा होगा। सर एक हजार थोड़ा ज्यादा नहीं हो गया, अतिशयोक्ति अलंकार लगा दिया मैंने, चल ठीक है, बट करे तो हैं ही ऐसे पैराबोला और लाइन वाले एरिया तुमने बहुत सारे करे होंगे बेटा। तो पहला काम क्या होता है इसमें, ये पॉइंट्स P और Q निकाले जाते हैं। पहला काम होता है कि पॉइंट्स P एंड Q निकाले जाते हैं। इजी इजी, हाँ बिल्कुल, अब तो आगे का क्वेश्चन तो इजी है, बस कैलकुलेशन इतनी तो करनी है भाई मैथ्स में। देख जल्दी जल्दी निपटा देता हूं इसको। y equal to four x minus one को y square equal to two x के साथ सॉल्व करेंगे, तो यानी कि यानी कि four x minus one whole square equal to two x, यानी कि sixteen x square minus eight x plus one equal to two x, sixteen x square minus ten x plus one बराबर zero, eight x minus one into two x minus one जैसी चीज दिख रही है, तो x की वैल्यू वन बाई टू और वन बाई एट हो गई। x को जैसे ही वन बाई टू डालूंगा तो वन बाई टू डालने पर वन आ रहा है, और जैसे ही x को वन बाई एट डालूंगा, वन बाई एट डालने पर माइनस हाफ आ रहा है, तो p और q के कोऑर्डिनेट्स निकल गए हैं। ठीक है भाई। सर वेक्टर थ्री डी, हाँ बेटा अभी उसके भी आएंगे, अभी आएंगे, तुम जल्दबाजी क्यों कर रहे हो, सारे आएंगे ना अभी चैप्टर, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं बेटा, मैथ्स का पूरा पेपर ही है हमारे पास, तो डोंट वरी।
ठीक है, तो अब मुझे एरिया निकालना है, तो क्लियरली ऐसे क्वेश्चंस में तुमने सीखा होगा कि भैया वाई एक्सिस के साथ ज्यादा आसानी रहती है, तो वाई एक्सिस के साथ ज्यादा आसानी रहती है। पहले मैं इस ट्रेपेजियम का एरिया निकाल लेता हूं, ये वाला ट्रेपेजियम, इस ट्रेपेजियम का सीधे कर लेता हूं, देख थोड़ा ऑब्जेक्टिव ट्रिक्स लगाओ एग्जाम में। इस ट्रेपेजियम का तो सीधे लिख लेता हूं, ये वाला लेंथ था हाफ, ये वाला लेंथ था वन बाय एट, और ये वाला था वन और ये हाफ, है ना। ये हाइट हो गई इसकी थ्री बाई टू। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम इधर लिख लेते हैं, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फॉर्मूला पता है ना, half height three by two into sum of parallel sides, half plus one by eight. तो ये हो गया five by eight, three into five by eight upon four, तो फिफ्टीन बाय थर्टी टू ये वाला एरिया आया है, ये ट्रेपेजियम का। अभी इसमें से काला वाला एरिया माइनस करूंगा, ये वाला एरिया माइनस करना है मुझे। सर ये क्वेश्चन ट्वेल्थ का ही है, बिल्कुल बेटा, एरिया अंडर द ग्राफ का है ये ट्वेल्थ का टॉपिक। अब हम इंटीग्रेशन की मदद से इस पैराबोला को एक्स डी वाई कर देंगे तो ब्लैक एरिया निकल आएगा। ब्लैक एरिया समझ रहा है, चल कोई और कलर कर देते हैं, कोई और कलर कर देते हैं, ऑरेंज एरिया कर देते हैं, ये ऑरेंज एरिया निकालेंगे। ऑरेंज वाला हो जाएगा एक्स डी वाई, पैराबोला से एक्स की value y square by two, और वाई की रेंज है माइनस हाफ से वन, तो y cube by six minus half से वन, तो one by six, one minus one plus one by eight हो गई nine by eight into one by six, three by thirty two, नहीं three by sixteen, three by sixteen हो गया भाई। तो फाइनल आंसर हो गया, इसमें से ये माइनस कर देता हूं, so fifteen by thirty two minus three by sixteen, तो fifteen minus six by thirty two, nine बटे थर्टी टू आ रहा है भाई, nine upon thirty two A option मेरा आंसर आ गया है। ठीक है कि नहीं सर? राइट माइनस लेफ्ट क्यों नहीं, उससे भी हो जाएगा बेटा, ये राइट लाइन ले ले, उसमें से माइनस पैराबोला कर ले, मैंने शॉर्टकट लगा दिया, जहां लाइन आ जाती है मैं डायरेक्ट या तो ट्राइंगल या ट्रेपेजियम बना के भी उसका एरिया निकाल सकता हूं, इंटीग्रेशन की मदद लेने की जरूरत नहीं पड़ती है लाइन के अंदर। तो मैंने ट्रेपेजियम में से पैराबोला माइनस कर दिया, तुम right x of right minus x of left करके भी कर सकते थे, जो देसी तरीका सिखाया जाता है क्लास में। ठीक है भाई साहब, एक कह रहा है इजी बट हार्ड, ये क्या होता है बेटा? स्मार्ट बट बेवकूफ। <laughs> तेरी बात का जवाब मुझे ये है, मेरे पास ये है, इजी बट हार्ड। ये क्या होता है भाई? इजी तो इजी होता है, हार्ड तो हार्ड होता है। चलो अगला आगे देखते हैं, एक और ट्वेल्थ टॉपिक ले लेते हैं। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का सवाल दिख रहा है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, हम्म, इनवर्स ट्रिगो, सो साफ दिख रहा है cos inverse x minus sine inverse y equal to alpha, x और वाई की डोमेन दी हुई है, अल्फा भी प्रिंसिपल रेंज में आ जाएगा, ठीक है। मिनिमम वैल्यू ऑफ इस चीज की मिनिमम पर, तो साफ समझ आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई किया जाएगा भाई पहले। तो अब देखो ऐसे क्वेश्चंस को करने के अलग-अलग विभिन्न तरीके होते हैं, और जिनको कुछ नहीं आता ट्रिग्नोमेट्री में या जो डरते हैं उन्हें तो भैया एंगल को थीटा फाई लेके शुरू कर देना चाहिए। बात मैंने पहले भी समझाई हुई है कि इसको थीटा इसको फाई मान लेता हूं, कुछ नहीं समझ आ रहा तो भैया इनवर्स नहीं आती, कोई दिक्कत नहीं है, थीटा माइनस फाई बराबर अल्फा हो गया, वेयर वेयर कॉस थीटा हो गया एक्स, क्योंकि देख cos inverse theta, cos inverse x theta था तो कॉस थीटा एक्स हो गया, और साइन फाई हो गया वाई। ठीक है सर, अब यहां पे फंस गए हैं तो एक काम करते हैं, इसके अंदर जरा वैल्यू डाल देते हैं एक्स और वाई की। तो एक्स स्क्वायर की जगह cos square theta plus sine square phi plus two cos theta sine phi into sine of alpha, sine of alpha की जगह थीटा माइनस फाई। तो तुम देख रहे हो मैंने क्या किया, क्वेश्चन को एक्स वाई और अल्फा से हटा के थीटा फाई में लेकर आ गया। ध्यान से देखो, मैं सब कुछ थीटा फाई के टर्म्स में ले आया, जो एक्स वाई अल्फा थे सबको हटा दिया। या फिर ये समझ लीजिए कि मैंने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री हटा के नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्री में सवाल को चेंज कर लिया। अब तो टू कॉस ए साइन भी तुम्हें पता ही है ये वाला, so cos square theta plus sine square phi plus two cos A sine B होता है साइन ए प्लस बी। अब थोड़ी ट्रिगो तो भाई आनी चाहिए, देख साइन ए माइनस बी, और इस पूरे चीज को मल्टीप्लाइड है साइन थीटा माइनस फाई से। ब्रैकेट खोल दो साइन थीटा माइनस, तो cos square theta plus sine square phi, this into this, this into this करो, sine theta plus phi into sine theta minus phi और this minus sine square theta minus phi. अब ये sine A plus B into sine A minus B trigonometry का एक प्यारा फॉर्मूला बन गया। ठीक है, sine A plus B into sine A minus B तुम्हें पता है sine square theta minus sine square phi बन जाता है। ये फॉर्मूला होता है भाई ट्रिगो का। ये कटा, ये दोनों मिला के वन बन गए, और वो बेचारा साइन स्क्वायर अलग पड़ा हुआ है, ये वन माइनस साइन स्क्वायर हो गया cos square theta minus phi. बस खेल खत्म, पैसा हजम। Cos square theta minus phi की मैक्स वैल्यू पूछी है, नहीं मिनिमम वैल्यू पूछी है, तो मिनिमम तो भाई जीरो होगी, मिनिमम तो जीरो होगी इसकी जब थीटा माइनस फाई एक तरह से डिफरेंस उनका पाई बाई टू की तरफ जाएगा, तो मिनिमम वैल्यू जीरो हो गई, D option. Very good, very good. No voice sir, voice तो आ रही है भाई, सब बढ़िया चल रहा है बिल्कुल।
हाँ। <clears throat> ये लिख रहा है ना। चल बेटा आगे बढ़ते हैं। कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि सर मेरी बात का जवाब दें, उल्टा सीधा लिखेंगे चैट पे। हाँ बट मैं बेटा, तू जिस मिट्टी का बना है मैं उससे बहुत मोटी मिट्टी का बना हूँ, मेरी जो है स्किन बहुत थिक है, तो कुछ मर्जी लिखता रहे, मुझे फर्क नहीं पड़ता। जो बच्चे पढ़ने आए उन्हें पढ़ने दे, और ज़्यादा करेगा तो तू यहाँ से भी ब्लॉक हो जाएगा, और ज़्यादा उससे ज़्यादा भी मन गुस्सा आया मुझे तो बेटा तेरे को बैच से भी ब्लॉक करा दूंगा अगर तूने गलती से बैच ले लिया तो। इसलिए मत कर ये सब काम। हाँ चल भाई आगे बढ़ेंगे। पिछले वाले क्वेश्चन की कैटेगरी क्या बोलोगे तुम बताओ भाई, इजी मीडियम टफ क्या बोलते हो भाई? बता बता जल्दी बता। दूसरा मेथड कोई है क्या सर? हाँ बेटा है ना, इनवर्स ट्रिगो में ही खेलता तो इसको, ये तो मैंने नॉर्मल ट्रिगो में कर दिया। तो दूसरा मेथड ये हो सकता था कि भाई जैसे साइन इनवर्स वाई को हटा के दोनों कॉस इनवर्स ले आओ ना, तो साइन इनवर्स वाई को लिख लेते pi by two minus cos inverse y, ठीक है, ये मेथड टू हो जाता तुम्हारा। और अब तुम दोनों कॉस इनवर्स इधर कर लो, cos inverse x plus cos inverse y equal to pi by two plus alpha, और अब cos inverse x plus cos inverse y का आईटीएफ का फॉर्मूला लगाना पड़ जाता। काफी लोग ई एंड एम कह रहे हैं, तो चलो मैं मान लेता हूं, मैं एम मान लेता हूं, मीडियम मान लेता हूं। वैसे तो ठीक है, अब तुम बोलोगे सर आपको तो सब इजी लगता है, मैं इसलिए तुम्हारी बात मान रहा हूं भाई, मुझे तो इजी लग रही है, काफी लोगों को भी लग रहा है, बट तो कोई नहीं, तुम्हें मीडियम लग रहा है, मीडियम मान लो, मीडियम मान लिया। टफ तो यार मत ही बोल इसको यार, तू यार इसको मत टफ बोल भाई, इतना बेसिक ट्रिगो तो लगेगा ही। तू क्या सोच रहा है कि ये दसवीं क्लास के बाद सीधे JEE दे देगा क्या तू? ग्यारहवीं का ट्रिगो नहीं पड़ेगा? चलो भाई साहब एक और ग्यारहवीं क्लास का क्वेश्चन आता हुआ, एक ऐसा टॉपिक जो कि डिलीट कर दिया गया था, जो कि JEE ने हटा दिया था, तुम्हें पता ही है बेटा। हाँ कुछ ना कुछ डिलीटेड तो JEE की आदत है, दे रहे हैं, इस बार भी दे दिया। ये वाली सीरीज, सीरीज तो सर हटा दी थी, स्पेशल सीरीज का क्वेश्चन दिख रहा है सर, ये तो हट गया था सिलेबस से। बेटा तेरे को मैंने पहले भी बताया था कि सीरीज कैसे हट सकती है, sigma R sigma R square sigma R cube नहीं हट सकती JEE में से। देख उसका प्रूफ, Lakshya बैच में भी मैंने ये बात बोली थी भाई, ये मत सोचो कि ये हट गई है, ये रहेगी, ये रहेगी, ये नहीं हटी है।
ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं एजीपी, नहीं बेटा एजीपी नहीं है, one into two square three square कोई जीपी थोड़ी बन रही है, वो two square three square GP नहीं होते भाई, है ना। तो ये special series sigma R square वाली क्वेश्चन दिख रहा है। तो मेथड वन जो इसका मोस्ट कॉमन तरीका है, तो देख भाई मेथड वन तो देख ले, न्यूमरेटर की जनरल टर्म लिखता हूं वन टू थ्री हंड्रेड, तो मतलब R into R plus one whole square, और डिनोमिनेटर में R square into R plus one है। अब ये काट मत दियो, दोनों में अलग अलग सिग्मा लगना है। हाँ पता चला काट दे बैठ के, हाँ हाँ sir R R plus one cut रहा है, भाई साहब सिग्मा पहले लगेगा ऊपर, ऊपर का सिग्मा अलग चल रहा है, नीचे का सिग्मा अलग चल रहा है, तो पहले सिग्मा लगाना है फिर डिवाइड करना है। हम डिवीजन में एक सिग्मा नहीं लगा सकते। मिसलेनियस सीरीज, बिल्कुल बेटा बिल्कुल ठीक है। तो अब क्या करूंगा सर, बैठ के इसको एक्सपैंड करूं। हाँ देख, एक तरीका तो वही है, अलग अलग तरीके हैं इस क्वेश्चन को करने के। एक तरीका तो यही आ रहा है दिमाग में कि भाई ऊपर वाले को R R square plus one plus two R ऐसे लिख लिया, और नीचे वाले को R cube plus R square लिख लिया। अब sigma R cube plus sigma R plus sigma two R square upon sigma R cube plus sigma R square करके अब स्पेशल सीरीज लगाओ, सिंप्लीफाई करते जाओ, ठीक है। अब देख मैं क्या करूंगा इसमें, इसमें मैं कुछ और ट्रिक लगाऊंगा। ये तो हो गया देसी तरीका, आम जनता वाला मेथड। अब आ जाओ तो बेटा मेथड टू ओपी मेथड पर, ठीक है, क्योंकि मुझे दिख रहा है ये तो बड़ा लेंदी जा रहा है, ये तो बड़ा लेंदी जा रहा है सर, हाँ बहुत लेंदी जा रहा है। अब एक चीज तुम यहाँ पे कर सकते हो क्या, पहले जो न्यूमरेटर वाली सीरीज है, ध्यान से देखना बड़ा मजा आएगा, आर आर प्लस वन और आर प्लस वन जो लिखा है भाई साहब उसको तुम लिख लो R R plus one R plus two minus one, ठीक है जी, ऐसे लिख सकते हो, ऐसे लिख सकता हूं, हाँ सर। और अब इसको आर प्लस टू के साथ ब्रैकेट खोल दे, तो R R plus one R plus two minus R R plus one, right. अब ये देख, ये one two three three four five, ये एक सीरीज बन गई। तो न्यूमरेटर में basically sigma R R plus one R plus two हो गया, minus sigma R R plus one हो गया। अब जिन लोगों ने तमीज से पढ़ाई करी है दो साल, ठीक है, जिन्होंने टेस्ट मैच खेला है, वन शॉट वन शॉट नहीं, जिन्होंने तमीज से पढ़ाई करी है दो साल, वो बता सकते हैं सर ये तो डायरेक्ट निकालना हमें आता है, इस चीज का सिग्मा तो डायरेक्ट निकालना आता है। याद आया तुम्हें, one by three N N plus one N plus sorry one by four N N plus one N plus two N plus three तक हो जाता है इसका, है ना जी। और इसका हो जाता है दो टर्म है तो तीन हो जाती है, N N plus one N plus two, और फिर अगली वाली टर्म वन बाय थ्री आ जाती है यहाँ पे, राइट। ये वाला एक ट्रिक तुम्हें क्लास में कराया गया होगा, ठीक है। ये डायरेक्ट न्यूमरेटर की वैल्यू देख मैंने निकाल दी। बिल्कुल ऐसे ही डिनोमिनेटर की वैल्यू अब मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूं, डिनोमिनेटर को लिख रहा हूं R square into R plus one, जिसको लिख लिया आर आर प्लस वन, और जो एक आर है उसे R plus two minus two कर लिया।
R R plus one R plus two bracket खोला, ये ट्रिक है बेटा, minus two R R plus one. तो बेसिकली अब तुम फिर से जब इसमें सिग्मा लगाओगे, ये वाली टर्म तो फिर से सेम बन गई है ना, यही वाली का सिग्मा आ जाएगा और यहाँ डबल ऑफ दिस आ जाएगा, डबल ऑफ दिस आ जाएगा। तो तुम्हें क्या करना है, बस न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को अब डिवाइड करना है। तो फाइनली आंसर हो जाएगा, देख कैसे झट से निकाल दिया मैंने, N N plus one, N plus two, N plus three, N plus four upon five, sorry N plus three तक ही जाएगा ना, टू था N plus three upon four minus <clears throat> numerator में क्या था, एन एन प्लस, ये उन्हीं को समझ आएगा भाई जिन्होंने पढ़ा है, जिन्होंने नहीं पढ़ रखा वो यही वाले मेथड लगाएँ, N N plus one N plus two, जिन्होंने प्रॉपर तैयारी करी है ये उन्हें ही समझ आएगा। और डिवाइड में यही वाला टर्म था और माइनस में ये वाला डबल था, बस डायरेक्ट लिख दिया। और अब काफी टर्म्स कट गई, N N plus one N plus two, N N plus one N plus two, सब में से कॉमन आके बेटा कट गई। तो finally we have N plus three by four minus one by three upon N plus three by four minus two by three. LCM ले लीजिए ट्वेल्व, तो three into N plus three minus four upon three into N plus three minus eight, तो three N plus one upon three N, three N plus five ऊपर है three N plus five upon three N plus one. ऐसा हो गया क्वेश्चन। आया कि नहीं आया मजा? सीधे क्वेश्चन सॉल्व हो गया। एन को सौ डालना था क्योंकि सौ टर्म्स तक जाना है, बट हमें हाँ सौ डाल दो एन को, देखो एन को सौ डाल देता हूं, तो एन को सौ डालते ही मेरा आंसर आ गया तीन सौ पाँच अपॉन तीन सौ एक। ये ज्यादा ओपी मेथड है बेटा, डायरेक्ट आंसर आ गया। इसमें देख अभी कितनी कैलकुलेशंस थी, ये कितनी कैलकुलेशन थी। पहले मेथड में आगे सिग्मा आर क्यूब का फॉर्मूला लगाओ, सिग्मा आर लगाओ, सिग्मा ये आर स्क्वायर, ये सब फॉर्मूले लगाओ, कॉमन वॉमन लो, सिंप्लीफाई करो, अल्टीमेटली यही चीज बेटा बनेगी तुम्हारे पास, देख लेना कैलकुलेट करके। समझ गया? क्योंकि ये वाला ट्रिक जो है ये क्लास में बताया जाता है कि भाई जब general term R R plus one R plus two है तो ये क्या कौन सा ट्रिक है जिनको नहीं पता है। अगर जनरल टर्म किसी की R R plus one R plus two है, ठीक है, और इसमें सिग्मा लगाना है तो तुम्हें जो एन तक का सम आता है इसमें एक टर्म बढ़ा दो, N plus two N plus three तक ले जाओ और नीचे फोर कर दो, ये ट्रिक होती है, ठीक है। या फिर मान लो अगर यही चीज तीन तक एक्सटेंड कर दो, R plus one R plus two R plus three, इसमें सिग्मा लगाना है तो फिर से N N plus one N plus two N plus three N plus four तक चली जाएगी और नीचे फाइव आ जाता है। ये सब चीजें ट्रिक में बताई जाती हैं सीक्वेंस सीरीज में।
ठीक है, तो इसको बिल्कुल आप मीडियम क्या टफ कैटेगरी का ही मानो, मीडियम टू टफ मानो, जिन्होंने पढ़ रखा है उन्हें मीडियम, नहीं तो टफ कैटेगरी का इस क्वेश्चन को माना जाएगा, स्पेशली आउट ऑफ सिलेबस चीज है, हटा दी गई थी सिलेबस से। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। ट्वेल्थ का टॉपिक मैट्रिसेस, मैट्रिसेस का सवाल आ गया है। सबसे पहले आई एक सॉरी ए एक टू बाई टू मैट्रिक्स दिया गया है और एक्स जो मैट्रिक्स बोला जा रहा है identity plus adjoint A, adjoint A का होल स्क्वायर। तो पहले तो भाई साफ समझ आ रहा है एडजॉइंट ए लिख लेता हूं, क्योंकि एडजॉइंट ए तो देखना ही पड़ेगा, उसकी पावर्स में कुछ पैटर्न होगा। तो एडजॉइंट टू बाई टू का ट्रिक से मिलता है डायगोनल एलिमेंट को इंटरचेंज और इन दोनों का sign change minus two zero, ये एडजॉइंट ए हो जाएगा टू बाई टू का एडजॉइंट, करेक्ट। अब उसने बोला है कि नहीं भाई साहब एडजॉइंट का होल स्क्वायर भी करो, तो एडजॉइंट का होल स्क्वायर जब करूंगा इसको वापस इससे मल्टीप्लाई, तो तुम्हें पता है कुछ पैटर्न मिलेगा। First row first column one, first row second column minus four, second first zero, second second one. तो जो टू था माइनस टू था वो माइनस फोर बन गया है ए स्क्वायर में, right. Adjoint A whole cube में one minus four zero one into one minus two zero one करके, तो अब हमारे पास आ जाएगा वन फर्स्ट रो सेकंड को, ये वाला टर्म बेसिकली अब माइनस सिक्स बन जाएगा, बाकी सब सेम रहेंगे। तो पैटर्न समझ आ गया है कि यहां पहले माइनस टू था एडजॉइंट ए में, ये देखिए पहले यहां माइनस टू था, फिर यहां माइनस फोर, फिर माइनस सिक्स, तो अगले में माइनस एट आ जाएगा। इस तरह से तुम्हारा चलता जाएगा पैटर्न, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमें तो फिर एक तरह से सारे एलिमेंट्स ऐड करने हैं। पहले आइडेंटिटी है तो आइडेंटिटी वन जीरो जीरो वन, उसके बाद adjoint A one minus two zero one, उसके पास वन माइनस फोर जीरो वन, ऐसे करते करते एडजॉइंट ए की पावर टेन में आ जाएगा one minus twenty zero one. और जब सबको ऐड करूंगा और पूछा है sum of elements of X, तो तुम्हें पता है मैट्रिसेस कैसे ऐड होते हैं, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऐड, तो वन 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 ऐड होता जाएगा पहले तो, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा भाई ट्वेंटी, और ये माइनस टू माइनस फोर कितना हो जाएगा, minus two common, one plus two up to ten, और जीरो तो जीरो ही रहेगा, वन फिर ट्वेंटी हो जाएगा। तो बेसिकली ट्वेंटी, इसमें sum of ten, ten into eleven by two, तो ये हो गया, कितना हो गया भाई, सॉरी 20 क्यों लिखा है मैंने, 10 होगा ना, ये तो 10 एलिमेंट्स थे। एक सेकेंड, हाँ अब एक छोटी सी यहाँ पे चीज और है बेटा, क्योंकि जो अगर आप ध्यान से देखो एक आइडेंटिटी भी था और 10 डिटर्मिनेंट्स ये थे, 10 मैट्रिसेस ये थे, राइट। तो टोटल ग्यारह डिटर्म, अ, 11 मैट्रिसेस हैं, एक आइडेंटिटी भी है, तो एक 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 11 बार आएगा, राइट। इधर भी 11 आएगा तो 11 बनेगा, और इधर माइनस दिस इंटू टू तो माइनस एक सौ दस, इधर 11 इधर 0, सो 22 माइनस एक सौ दस, देख लो क्या होता है भाई, ये 22 माइनस एक सौ दस आंसर होगा। हाँ 11 आएगा, बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैंने 20 गलत लिख दिया था। एक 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 11 बार ऐड होगा, 10 तो देख इनमें से आएगा, 1 1 1 1 1, और एक आइडेंटिटी में से भी तो 1 1 एलिमेंट जो होता है 1 होता है, तो टोटल 11 डिट-, अ, मैट्रिसेस बन गए हैं। सर बोर्ड लेवल क्वेश्चन था, नहीं बोर्ड लेवल तो नहीं मानेगा, थोड़ा सा तो उससे ऊपर ही मानोगे। बताओ जल्दी इसको क्या मानोगे, इजी या मीडियम क्या मानोगे? माइनस एटी एट आ गया, बिल्कुल सही, बी ऑप्शन आ गया है, क्या मानोगे इसे? इजी, इजी, सभी लोग इजी लिख रहे हैं, बिल्कुल इजी ही माना जाएगा यार इसको तो, मतलब इसमें कोई भी ऐसी चीज यूज नहीं हो गई, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के ऊपर एनसीईआरटी के टॉपिक पर था बिल्कुल, हम्म, पैटर्न बेस्ड। अगला वेक्टर, बहुत देर से काफी लोग कह रहे थे कि सर वेक्टर कब आएगा, वेक्टर कब आएगा, ले बेटा वेक्टर आ गया, वेक्टर आ गया। हम्म, ABC, D is unit vector in the direction of B plus C, तो डी तो बड़ा प्यार से मिल जाएगा भाई, B plus C upon mod B plus C, है ना भैया, इस तरह से, such that A dot D one है तो ए डॉट डी, अच्छा तो A dot D dot with A ले लो, ए डॉट डी हो जाएगा A dot B plus A dot C on mod B dot B plus C, right. ये चीज 1 दी हुई है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा तो एक इक्वेशन सी आ गई, A dot B plus A dot C बराबर mod B plus C. A dot B ढूंढ लो भाई साहब यहां से, ए डॉट बी तुम्हें दिख रहा है दो प्लस चार छह माइनस पांच वन, ए डॉट सी देख लीजिए 1, समझ गए ना, हाँ, x plus two plus three x plus five हो गया, और मॉड बी प्लस सी तुम्हें पता है, बी और सी को जोड़ लो और मॉड ले लो रूट एक्स प्लस टू का whole square, four plus two six का होल स्क्वायर और प्लस टू का होल स्क्वायर, ऐसा कुछ एक इक्वेशन सी एक्स में बन गई है। एक्स सॉल्व हो जाएगा, एक्स सॉल्व हो गया तो सी आ जाएगा, फिर ये निकाल लेंगे, तो एक्स प्लस सिक्स बराबर दिस, चलिए उधर ही लिख लेता हूं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करनी है, एक्स प्लस सिक्स का होल स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर प्लस छत्तीस plus twelve x is x square plus four x plus forty four. तो एट एक्स बराबर forty four minus thirty six eight, x की वैल्यू आ गई वन, एक्स की वैल्यू बेटा वन आ गई है। सर इजी बट कैलकुलेशन, अरे यार ये वेक्टर में अब तो इतनी तो कैलकुलेशन बेटा जस्टिफाइड है ना, इससे कम नहीं आएगी वेक्टर जैसे चैप्टर में। एक्स वन आ गया तो ये वेक्टर सी निकल आया, और बी तो था ही और ए तो था ही, और अब ये देख फिर से डिलीटेड था sir, A cross B dot C, box A B C तो डिलीटेड था, धोखा हो गया सर। बेटा इतना हल्का फुल्का पूछेगा, कितनी बार बोलूं, one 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 two four minus five ऐसे बॉक्स ए बी सी निकालते हैं, और वन टू थ्री इसका डिटर्मिनेंट खोल देना, जो भी आंसर आएगा वो बॉक्स ए बी सी की वैल्यू आंसर दे देगा। ठीक है, बताइए जल्दी कैटेगरी, जल्दी से लिखना शुरू कर दो भैया, easy medium tough, boards level, boards level, easy easy easy, काफी लोग इजी लिख रहे हैं यार, ये तो देख इजी होना ही चाहिए, सुपर इजी भी लिख रहे हैं कुछ लोग तो। इजी कैटेगरी, यूनिट वेक्टर निकालना था, डॉट प्रोडक्ट का सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और रिलेशन, रिलेशन का क्वेश्चन आ गया, हर बार कंफर्म है बेटा रिलेशन के टाइप्स ऑफ रिलेशन में क्वेश्चन देना ही देना है JEE ने, तो इसलिए मान के चलो। और दो कोऑर्डिनेट्स वाला ट्वेल्थ के वन शॉट अभी जो परसों लिया है मैंने तुम्हें, मैंने सिर्फ दो ही रिलेशन के क्वेश्चंस कराए थे और दोनों दो दो कोऑर्डिनेट्स वाले कराए थे। बोला भी था कि भाई ये दो दो वाले आजकल JEE के फेवरेट हो रखे हैं, X one Y one X two Y two, दो को रिलेट करना कोऑर्डिनेट्स की तरह। तो यही क्वेश्चन है। पहला कह रहा है कि भैया इस कोऑर्डिनेट को इस कोऑर्डिनेट से रिलेट करो अगर पहले का coordinate less than equal to दूसरे का कोऑर्डिनेट है और वाई कोऑर्डिनेट भी छोटा है या इक्वल भी चलेगा। मतलब बेसिकली टू कॉमा फाइव इससे रिलेट हो सकता है कि भाई ये वाला छोटा रहे, टू भी रहे तो भी चलेगा, टू से छोटा रहे मान ले वन हो जाए, और ये फाइव भी चलेगा या फाइव से भी छोटा रहे, कोई फोर जैसे हो गया, राइट। कोई भी रियल नंबर हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि उसने कुछ लिखा ही नहीं है, चलो रियल नंबर ही मान लेते हैं अभी तो, ठीक है। तो इस तरह से रिलेट करना है कि x one less than equal to x two हो, वाई वन उल्टा लिख दिया मैंने, है ना, हाँ उल्टा लिख दिया, एक्स टू बड़ा होना चाहिए, तो मान लो four comma two comma five है तो इसमें एक्स टू बड़ा होना चाहिए, यानी आगे वाला टू या टू से बड़ा थ्री ले लो, वो फाइव या फाइव से बड़ा सिक्स ले लो, ऐसे, क्योंकि एक्स टू बड़ा है वाई टू बड़ा है, राइट। अब देख लेते हैं, बहुत ईजी दिख रहा है मुझे, तो साफ दिख रहा है कि क्योंकि इक्वालिटी साइन भी है तो टू कॉमा थ्री जो है वो टू कॉमा थ्री से तो रिलेट होगा ही, क्योंकि ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, तब भी इक्वालिटी होल्ड हो जाएगी, यानी रिफ्लेक्सिव तो पक्का है, रिफ्लेक्सिव तो पक्का है, बिकॉज अपने आप से हर एक एलिमेंट रिलेटेड होगा। क्यों? बिकॉज इक्वल टू का साइन दे दिया, अगर इक्वल टू नहीं देते तो रिफ्लेक्सिव नहीं आता, तो रिफ्लेक्सिव तो आ गया। सिमेट्री का क्या मतलब होता है? Whenever देखो जैसे अभी 2536 से था, 2536 से था, तो बट 36 तो 25 से नहीं होगा ना, हाँ बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि हमें तो ये वाला बड़ा चाहिए था, x2 बड़ा चाहिए था, तो क्लियरली सिमेट्रिक नहीं होगा, सिमेट्रिक नहीं होगा, नॉन सिमेट्रिक, सो रिफ्लेक्सिव है बट सिमेट्रिक नहीं है। और फिर फाइनली ट्रांजिटिव के लिए बोला तो पहला स्टेटमेंट क्या है, reflexive but not symmetric, true. Transitive check करना है। अब यार ट्रांजिटिव कॉमन सेंस नहीं है, देख अगर x1 x2 से छोटा है, x2 x3 से छोटा है, समझ गया ना, अब डायरेक्ट लिख सकता हूँ x1 x less than equal to x2, x2 less than equal to x3, तो x1 भी तो x3 से छोटा होगा, तो a comma b, b comma c है तो a कॉमा c भी पक्का प्रेजेंट हो जाएगा, यानी ट्रांजिटिवनेस इज ऑल्सो देयर। तो दोनों ही स्टेटमेंट मुझे तो ट्रू लग रहे हैं भाई, both A and B are true, C option. पता क्या ये क्वेश्चन टफ कहोगे या इजी कहोगे? इससे खतरनाक खतरनाक क्वेश्चंस आए हैं पिछले साल। हम्म, राइट, इजी क्वेश्चन कहा जाएगा भाई इसको तो, super easy, super easy question. मैं नहीं बोल रहा हूं, बाद में कहीं जो वीडियो देखें कमेंट करेंगे सर आपको तो सभी इजी लगता है सर। अरे भाई ये बच्चे लिख रहे हैं चैट पे, very easy very easy, hard है क्या हो गया भाई, एक बंदा लिख रहा है हार्ड, ऐसा मत कर यार, इतने इजी क्वेश्चन को हार्ड बोलेगा। रिवेलियस नेचर ना रख, पढ़ाई कर। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंटिन्यूटी एट जीरो, तो ए स्क्वायर की वैल्यू पूछी गई है। Easy, super easy, moderate easy, tricky है। पिछला क्वेश्चन ट्रिकी, क्या ट्रिक थी यार, समझ नहीं आया मुझे। रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक के पाँच क्वेश्चन भी कर जाता तब भी बेटा तेरे को वो इजी लगता, पाँच क्वेश्चन भी, सिर्फ जो ट्वेल्थ का वन शॉट में कराया गया है रिवीजन, वो चार क्वेश्चन भी कर जाता तब भी तुझे इजी लगना था। चलो इधर देखते हैं, एफ एक्स फिर से एक फंक्शन दिया है, कंटिन्यूस बोला है, मतलब लिमिट जो है एफ एक्स एफ जीरो के बराबर, तो लिमिट एक्स टेंडिंग टू जीरो, ये जो है इसको साफ दिख रहा है फैक्टराइज हो जाएगा, नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो नाइन की power x minus one into eight की power x minus one upon root two. बिल्कुल सेम क्वेश्चन। अब तुम देखो कोइंसिडेंस है कि इस वाली शिफ्ट में वैसे ही क्वेश्चन दिख रहे हैं जो सिमिलर क्वेश्चंस मैंने वहां रिवीजन में कराए थे तुम्हें। फैक्ट इसको रैशनलाइज करने का क्वेश्चन दिख रहा है, इसको रैशनलाइज करने की का क्वेश्चन दिख रहा है इस वाली टर्म को।
ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल वहाँ भी किया था हमने। Two minus one minus cos x हो गया, और इस वाले में मैंने बोला था वैल्यू डाल दो, root two plus root two, two root two बन जाती है। बस अब इसके नीचे एक एक्स स्क्वायर की जरूरत, इसके साथ भी एक एक्स स्क्वायर आ गया, ये टर्म तो हो गई हाफ, और ए की power x minus x square का एक एक्स इसके नीचे, एक एक्स इसके नीचे, तो हाफ ऊपर जाके हो गया फोर रूट टू, नाइन की power x minus one, eight की power x minus one upon x upon x कर लो, तो फोर रूट टू बाहर, एल एन नाइन की लिमिट एल एन नाइन, इसकी limit L N eight, two L N three लिख लिया तो थ्री एल एन टू लिख लिया, तीन दूनी छः, चौबीस, चौबीस root two L N two L N three आ गया भाई। और क्योंकि एफ जीरो के बराबर होना चाहिए, यानी कि कंपेयर करेंगे इससे, तो ए की वैल्यू आ गई चौबीस रूट टू, ए स्क्वायर हो गया चौबीस का square into two, five seventy six into two, hmm, five seventy six into two हो गया आंसर। कौन सा होता है? मेरे ख्याल से तो ए ही हो गया आंसर, फाइव सेवेंटी सिक्स इंटू टू। बताइए, इजी मीडियम? यार देख अभी तक तो मुझे जो पेपर आया है ये वाला क्वेश्चन, जैसे पिछले बार भी फर्स्ट डे आसान पेपर्स आए थे, मुझे अभी तक यार ये question paper easy to medium ही दिख रहा है। अभी तक एक भी टफ क्वेश्चन तुमने देखा, शायद एक ही टफ क्वेश्चन आया था अभी तक, वही सीरीज वाला, ये वाला, बाकी कोई क्वेश्चन अभी तक टफ जेन्युइनली नहीं दिखे हैं। तो ये भी इजी कैटेगरी का है। लिमिट्स कंटिन्यूटी अगर आप बेसिक लेवल की पढ़ के गए हैं, एनसीईआरटी लेवल का क्वेश्चन आया है फिर से बेटा। अब तुम बिल्कुल पढ़, तुम सो क्या कंपेयर पता है कैसे करते हो, जो लोग लिखते हैं ना इंटरनेट पे भर देते हैं कि भैया मैथ्स टफ आ रहा है, मैथ्स टफ आ रहा है, वो करते हैं कंपेयर फिजिक्स केमिस्ट्री से। तुम्हारा कंपैरिजन ही गलत है, तुम्हारा कंपैरिजन ही गलत है। फिजिक्स केमिस्ट्री से मैथ को नहीं कंपेयर किया जा सकता। मैथ आएगा ही आएगा इन दोनों से टफ, ये तो तू मान ले, मतलब इसमें कुछ सोचने वाली बात ही नहीं है। तुम्हें मैथ्स को पिछले चार पांच सालों में कंपेयर करना है, उसमें क्या हो रहा है, उसके हिसाब से टफ है कि इजी है, तो अब अपने आप तुम्हें आंसर मिल जाएगा कि ये उसके हिसाब से बहुत इजी पेपर अभी तक नजर आ रहा है। चलो भाई, तुम्हारा और हमारा favourite differential equation. Sir lunch break please, बारह साढ़े बारह से लंच करेगा अभी, रुक जा, निपटने वाला है, बस थोड़े से क्वेश्चंस रह गए हैं। डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन तुम्हें पता है, हम लीनियर होमोजीनियस ढूँढने की कोशिश करते हैं। मुझे यहाँ दिख रहा है y की सिर्फ पावर वन है, तो लीनियर का सवाल, प्यारा सा सवाल, x square plus four whole square d x से डिवाइड कर लो, y की टर्म अलग कर लो और टू को राइट में ले जाओ। ऐसे ही तो लीनियर सॉल्व होती है भाई साहब। इससे डिवाइड भी कर लो, dy by D x का कोफिशिएंट वन बनाया जाता है, ये टू एक्स इसमें से कॉमन आ गया।
एक एक्स स्क्वायर प्लस फोर कट गया, तो d y by d x plus y into two x upon x square plus four is two upon x square plus four का होल स्क्वायर। प्यारी सी लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन हो गई है तैयार, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन तैयार हो गई है बेटा। बस इंटीग्रेटिंग फैक्टर की मदद से क्वेश्चन को सॉल्व कर देते हैं। ई की power integral two x upon this, तो ई की पावर एल एन हो गया वो l n of x square plus four. मक्खन की तरह बेटा क्वेश्चन होता जा रहा है। तो y into x square plus four is whole integral of two upon x square plus four, एक कट गया, ये तो सीधे सीधे फॉर्मूला बन गया बेटा one by two tan inverse x by two plus c, two two cut गया, तो y into x square plus four is tan inverse x by two plus c. C निकालने को कुछ दिया है, y जीरो पे जीरो है, जीरो पे जीरो है तो जीरो जीरो सी भी जीरो आ गया भाई, सी भी जीरो आ गया, और वाई टू पूछा है मतलब एक्स को टू डाल दो, तो two four four eight tan inverse one, y into eight equal to pi by four, so y equal to pi by thirty two, pi by thirty two जैसा कुछ आ रहा है भाई, ठीक है, चेक कर लीजिए <clears throat> और जल्दी से बता दीजिए क्या लगता है आपको, इजी मीडियम क्या लगता है? इजी इजी इजी, बहुत इजी बेटा, ये तो मतलब बिल्कुल एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ना, इसमें कोई सब, बिना कोई सब्स्टिट्यूशन करे ही लीनियर बन गई। रिड्यूसेबल टू लीनियर भी नहीं है, रिड्यूसेबल टू लीनियर होता तो टफ मान लेते, ये तो बिल्कुल बेसिक लीनियर इसने दे दी, बिल्कुल सही कह रहे हो, इजी कैटेगरी में ही आएगा। सर इतना इजी आ रहा है, वही तो बोल रहा हूं बेटा, कॉन्फिडेंस रख यार, तैयारी बढ़िया है। फर्स्ट शिफ्ट जब तुम जनवरी में गए थे तब से लेकर अभी तक तुम्हारी तैयारी में चार चांद लग चुके हैं, अगर तुमने ढंग से तैयारी करी है। हाँ नहीं करी तो, तो बेटा तेरे को चांद नजर आ रहा होगा चारों तरफ। तो इसलिए मैं भी बोल रहा हूं जिन बच्चों ने पढ़ लिया है ढंग से वो घबराए ना यार, मैथ्स को लेकर हवा मत बनाओ। तुम लोगों ने बढ़िया तैयारी करी है, तुम्हारा फोड़ोगे तुम पेपर, बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ जाओ। ऐसे सोचो कि हाँ यार क्यों नहीं फोड़ेंगे सर, कर सकते हैं। तुम लोग मुझसे ज्यादा तेज स्पीड से कर रहे हो, मुझे पता है, काफी लोग मुझसे पहले ही आंसर निकाल देते हैं और फिर मैं चैट में देखता हूँ, कंपेयर करता हूँ कि सही आ गया। तो तुम लोग चैंपियन हो भाई, कर लोगे तुम। थ्री डी ज्योमेट्री सर अब आएगा भी, थ्री डी भी आ जाएगा, क्या हो गया तेरे को। देख एक और वेक्टर का सवाल, एक और वेक्टर का सवाल, सर डर लगता है बस, डरना ही तो नहीं है ना दोस्त, डरने से क्या फायदा। मैं तो ये बोलता हूं बच्चों को कि भाई डर, डरो तो तब जब डरने का कोई वेटेज हो। <laughs> थ्री डी ज्योमेट्री की तरह का डरना भी एक चैप्टर है, उसके पांच नंबर पक्के सर, तो मैं डरूं एग्जाम में, हाँ यार खूब डरूंगा मैं तो, पांच नंबर आ जाएंगे। डरने से नंबर मिलने हैं तुझे नहीं ना, उल्टा जाना ही है। डरना किस बात से, बिंदास जा, तैयारी पे अपने कॉन्फिडेंस रखो और बढ़िया करके JEE फोड़ो। हम्म, lambda greater than zero, theta be angle between the vectors this and this. Vector A plus B and A minus B are mutually perpendicular. A vector ये दिया है, बी वेक्टर ये दिया है, ए प्लस बी और ए माइनस, तो ए प्लस बी का dot with A minus B, भाई साहब जीरो होना चाहिए क्योंकि म्यूचुअली परपेंडिकुलर है। खोल दो dot, A dot A, A dot B, B dot A cut जाएंगे, माइनस बी डॉट बी, यानी mod A square equal to mod B square आ गया। मॉड ए स्क्वायर हो गया one plus lambda square plus nine, three square plus one square plus four, तो लैम्डा स्क्वायर बराबर फोर, लैम्डा की value plus minus two, but क्योंकि पॉजिटिव लिखा है तो लैम्डा को तो दो ले लिया, हो गया लैम्डा टू टू आ भी गया भाई। आगे क्या है बच्चा आप क्वेश्चन में, अरे भाई साहब इतना आसान, कॉस थीटा पूछा है बस, डॉट प्रोडक्ट ले डाल बस। तो कॉस थीटा होता है ए डॉट बी, तो three plus three minus lambda minus six upon mod A mod B, mod A mod B तो वैसे ही बराबर थे, नौ दस चौदह, रूट चौदह चौदह हो गया। सो फोर्टीन कॉस थीटा, लैम्डा की वैल्यू टू डाल दो तो थ्री वन माइनस फाइव हो गया है, तो फोर्टीन कॉस थीटा का होल स्क्वायर पच्चीस हो गया भाई। अरे यार इससे सही बताओ ये क्वेश्चन आया था, क्या लगता है ये क्वेश्चन आया था? बताइए जिन लोगों ने कल पेपर दिया है, क्या ये क्वेश्चन था भाई? मुझे तो शक हो रहा है यार, इतना आसान कैसे दे दिया JEE ने। यस सर था। अच्छा लिख रहे हैं भाई कुछ लोग यस यस यस, और कुछ जो नहीं, एक आध एक लिख रहा है नहीं, तो बेटा तू वहां तक पहुंच ही नहीं पाया क्योंकि इंटीजर टाइप है, पक्का तूने छोड़ दिया होगा, पहुंच ही नहीं पाया होगा वहां तक। ये तो ग्यारहवीं क्लास में भी जितना वेक्टर पढ़ लेते हो फिजिक्स में उससे भी हो जाता है क्वेश्चन। चलिए हमारा तुम्हारा सबका डरावना चैप्टर प्रोबेबिलिटी, कोई खास डरना नहीं है फिर से। In a tournament a team of ten, a team plays ten matches. अच्छा, probability of winning losing is one by three, probability of winning है वन बाई थ्री, बेचारा लगता है आरसीबी वाली टीम है ये, है विनिंग की प्रोबेबिलिटी कम है, लूजिंग की ज्यादा है। <laughs> जोक है भाई, बुरा मत मान लियो, पता चला आरसीबी फैन मेरे पीछे पड़ जाएं। जोक मार रहा हूं यार, मेरे को भी पसंद है आरसीबी, ऐसी कोई बात नहीं है। X be the number of matches that team wins, Y be the number of matches team loses. समझ आ रहा है कि क्वेश्चन फिर से बेटा बाउंड्री के उस पार जा रहा है, मतलब आउट ऑफ सिलेबस की तरफ बढ़ गया है क्वेश्चन। क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि सक्सेस फेलियर जैसा कुछ दिख रहा है, number of wins number of losses, Bernoulli's trials का क्वेश्चन दिख रहा है। सर आरसीबी के लिए कुछ मत बोलो, सॉरी भाई साहब गलती हो गई। हाँ <laughs> मजाक नहीं सह सकता बेटा तू, हैं ये बता, तुम लोग मेरे साथ मजाक करते हो, मैं तुम्हारे साथ नहीं कर सकता, ये बताओ। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ तो क्या बोला जा रहा है कि number of wins number of losses हैं, प्रोबेबिलिटी की जो number of wins and losses का डिफरेंस है वो less than equal to two था। भाई साहब यहाँ थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, लेस देन टू में तो सवाल बिल्कुल ही हलवा बन जाएगा, less than equal to two है, मतलब जो हार और जीत की डिफरेंस है वो दो या दो से कम होनी चाहिए। तो भाई एक बात समझ, विन और लॉस कितनी कितनी हो सकती हैं सर? हो सकता है दस मैच खेलने थे ना, तो हो सकता है जीरो विन हो तो दस की दस लॉस हो, तो डिफरेंस तो दस हो जाएगा ना। हमें डिफरेंस दस नहीं चाहिए, हमें डिफरेंस दो से कम या दो चाहिए। तो अगर ये एक हुआ तो ये नौ, फिर से तुम देख रहे हो डिफरेंस आठ का हो गया है ना। तो यानी तुम्हें समझ गए जब विन चार होंगी और लॉस छह होंगी तब डिफरेंस दो का आएगा, तो इक्वल टू का साइन इसलिए ये वाला केस भी लेना पड़ेगा। और जब फाइव विन होंगी तो लॉस भी फाइव, क्योंकि टाई का कोई सीन नहीं है, तुमने देख लिया एग्जॉस्टिव इवेंट्स हैं, दोनों का सम वन है, टाई होने का कोई केस ही नहीं है। फाइव विन्स फाइव लॉस या सिक्स विन्स फोर लॉस। और इसके बाद तुम समझ गए सेवन थ्री में फिर से डिफरेंस ज्यादा बढ़ जाएगा, इसलिए हमें सिर्फ और सिर्फ यही तीन केसेस का निपटारा करना है भाई साहब। हम्म, इन्हीं तीन केसेस को करना है, तो बस सक्सेस फेलियर लगा दो, सक्सेस फेलियर लगा दो, एक बार सक्सेस की वैल्यू चार, एक बार पांच, एक बार छह। तो अब बर्नौलीज ट्रायल थोड़ी सी आउट ऑफ सिलेबस बात चली गई है, बट फिर वही बात है यार, देखा अब इतना तो पूछ रहा है, अब मैं क्या करूं बता, मेरी गलती नहीं है भाई। तो दस में से चार विन्स, तो ten C four, one by three की power four into two by three की power six, ten C five, one by three की power five, two by three की power five plus ten C six, one by three की सिक्स, टू बाई थ्री की फोर, है ना भाई साहब। और अब इसमें एक प्यारी सी बात ये करी हुई है कि अगर तुम देखो कि नीचे जो है थ्री की पावर, अच्छा ये दोनों में से तो देख कॉमन ही आ जाएगा, ten C four ten C six, तो टेन सी फोर और टेन सी सिक्स बराबर ही होते हैं, तो टेन सी फोर ही ले लेता हूं और ऊपर न्यूमरेटर देख लेता हूं, टू की पावर सिक्स प्लस टू की power four plus ten C five into two की पावर फाइव अपॉन नीचे थ्री की पावर टोटल टेन हो जाएगी। देखो ऐसे लिख सकता हूं क्या, देखो इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई, देखो मैंने कैसे दिमाग में किया, इन दोनों में से टेन सी फोर कॉमन ले लिया और न्यूमरेटर देखा टू की पावर सिक्स है इसका और इसका टू की पावर फोर है, ऐसे लिख दिया। और बस अब क्या है, इसको हम इससे कंपेयर करेंगे, थ्री की पावर नाइन इंटू पी निकालना है, ये हमारा पी आ गया है। कैलकुलेशंस कर लेना बेटा, अब तुम्हारे हाथ में है कैलकुलेशंस करना, थोड़ी कैलकुलेशन है तो डेफिनेटली ये क्वेश्चन लेंदी कैटेगरी का था, इसको आपको तभी करना था अगर आप पे समय की अनुमति है। तो टफ मान लेते हैं क्योंकि आउट ऑफ सिलेबस है, एंड लेंदी, इसको तो भाई तुम्हें सिर्फ तभी करना था अगर समय बिल्कुल मतलब कोई और सवाल हिल नहीं रहे हैं, समय बहुत है, या फिर काफ़ी सारे कर लिए फिर भी समय बचा है, बहुत ज़्यादा ओपी तरीके के इंसान हो तुम, ठीक है भाई। तो ये वाला आपको तभी करना था, ये था उनके लिए क्वेश्चन जो भैया 99.9 वाले हैं ना उनके लिए। चलो अगला देखते हैं, ये भी एक क्वेश्चन फिर से मुश्किल, काफी लोग कह रहे होंगे सर इजी इजी थे क्या सारे, बट देख मुश्किल जो है इंटीजर टाइप में है, which is a good thing. क्यों? क्योंकि तुम्हारे पास ऑप्शंस होते हैं। पिछला वाला भी कुछ लोग इजी कहना चाह रहे हैं, बट मैं भाई नहीं, देख मैं प्रैक्टिकली चल रहा हूँ। लेंदी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो ना, वहां बैठ के बेटा नहीं इजी लगेगा, घर पे बैठ के तो इजी लग रहा है, एग्जाम में बैठ के लेंदी लगेगा ये क्वेश्चन। अगर तुमने पढ़ाई इजी टू मीडियम लेवल करी, हाँ बढ़िया ओपी लेवल की पढ़ाई करी है तो मैं कह ही रहा हूँ तुझे 99.9 वाले को तो ईजी लगेगा। अगला कोसेक की पावर फाइव एक्स, इनडेफिनेट का क्वेश्चन तो सर नहीं आता, डेफिनेट के ज्यादा आते हैं। ये देख इनडेफिनेट का पूछ लिया। अब इसमें दो तरीके मेरे माइंड में आ रहे हैं, देख एक तो भैया जो बच्चे अपना पढ़ाई करके गए हैं सिंसियरली, उन्हें पता है कि कोसेक की पावर फाइव तो उससे क्रिएट हो जाएगा, किससे? रिडक्शन फॉर्मूला से, रिडक्शन फॉर्मूला से क्रिएट हो जाएगा, समझ रहा है ना। तो कोसेक की पावर एन का रिडक्शन फॉर्मूला I N वाला कॉन्सेप्ट एक तो ये है, ये आपका एक तरह से मेथड वन हो गया, ठीक है। इसका रिडक्शन डिराइव कर देता हूं जल्दी से, वैसे तो तुमने करा होगा नोट्स में, नहीं करा है तो देख लो। कोसेक एक्स की power n minus two into cosec square x, मतलब बाय पार्ट से, रिडक्शन का मतलब बाय पार्ट से एक तरह से, ठीक है जी। और अब इसको फर्स्ट इसको सेकंड मानते हुए पार्ट्स लगा दीजिए। Integral of cosec square minus cot minus integral derivative of first cosec cot into integral of second cot, minus दोनों के काट दिए हैं मैंने, ठीक है। ऐसा कुछ हो गया, देख लो भाई, रिडक्शन डिराइव कर रहा हूं मैं। ये हो गया कोसेक एक्स की power n minus two into minus cot x minus n minus two बाहर, कोसेक एक्स की power n minus two, cot square को फिर से एक कोसेक तो ये था ही, एन माइनस वन कर लो पावर, और कॉट स्क्वायर को लिख लो cosec square x minus one, ठीक है भाई साहब। एन माइनस थ्री हो गया था, डेरिवेटिव लेके एन माइनस थ्री हो गया था, यहाँ एन माइनस टू आ जाएगा। क्लियर है? डेरिवेटिव भी तो लिया था भाई हमने, डेरिवेटिव भी तो लिया था, रिडक्शन फॉर्मूले से कर रहा हूं मैं, करेक्ट, एन माइनस थ्री था सही। और अब ये वापस से आई एन हो गया, तो कोसेक एक्स की power n minus two into minus cot x minus n minus two I n और minus minus plus n minus two I n minus two, I n वाली टर्म इधर ही ले जाओ सारी, तो इधर जाएगी तो n minus one I n cosec x की power n minus two minus cot x plus n minus two I n minus two. ये आपका एक तरह से कोसेक एक्स की पावर एन का रिडक्शन डिराइव हो गया। बट तुम्हें आई फाइव चाहिए बेटा, क्योंकि तुम्हें तो कोसेक की पावर फाइव चाहिए थी, तो आई फाइव को I three से रिलेट कर लोगे, यहाँ एन को फाइव डाल दोगे, एन को फाइव डाल दोगे तो फाइव और थ्री में रिलेशन आ जाएगा, राइट। आई फाइव और I three, हाँ लेंदी है ये, अभी इसका इजी तरीका भी बता रहा हूँ, एक ही लेंदियर अप्रोच है, बट ये भी दिमाग में आता है इसलिए बता दिया। फिर I three को कर लोगे I one से रिप्लेस, कि एन को फाइव एंड एन को थ्री डाल दोगे, जब एन को थ्री डाल लोगे I three और I one, I one तुम्हें पता है भाई, दुनिया जानती है इंटीग्रल कोसेक क्या होता है, L N tan x by two, L N tan x by two होता है I one. तो I one से I three आएगा, I three से आई फाइव आएगा, सीधे इस रिडक्शन फॉर्मूला की मदद से, सीधे रिडक्शन फॉर्मूला की मदद से हमारा आई फाइव निकल आएगा। एक ये तरीका है देखो, और यहाँ दिख भी रहा है मुझे L N tan x by two की टर्म, मजा आ रहा है सोच के कि हाँ भाई कुछ तो बन जाएगा, बट इस मेथड से तुम्हें मैं पूरा नहीं करवा रहा हूं, कर लेना। सर फाइव कॉमा फाइव में ड्रॉ नहीं होगा क्या? अरे यार एक मैच, सिंगल मैच ड्रॉ की बात हो रही है, सिंगल मैच ड्रॉ नहीं हो सकता, सीरीज तो ड्रॉ हो ही सकती है, कहीं थोड़ी लिखा है सीरीज ड्रॉ नहीं हो सकती, सिंगल मैच ड्रॉ नहीं हो सकता क्योंकि सिंगल मैच की प्रोबेबिलिटी एग्जॉस्टिव्स हैं। हाँ तो मैं तुम्हें बता रहा था ये हो गया रिडक्शन फॉर्मूला से लेंदी मेथड, बट ऐसा मेथड जो सोच सकते थे एग्जाम में। बट अब एक ओपी मेथड समझ लेते हैं फिर से, टॉपर्स वाला मेथड भाई, उन लोगों के लिए जो पढ़ाई करके गए हैं ज्यादा अच्छी लेवल की, खूब प्रैक्टिस करके गए हैं, उन्हें एक बात पता है कि sir cosec x plus cot x.
बड़ी प्यारी सी चीज होती है, अगर मैं इसे टी मानूं इस क्वेश्चन में, सर ये कहां से दिमाग में आ गया? अब मैं सब्सटीट्यूशन से जा रहा हूं, अब मैं बाय पार्ट से नहीं जा रहा, अब मैं सब्सटीट्यूशन से जा रहा हूं। तो भाई इसको टी मानोगे अगर, सर ये कैसे आया? यही तो बात है, ये उन्हीं के आता है दिमाग में जिन्होंने बहुत प्रैक्टिस करी है, क्योंकि उन्हें पता है कि इसमें ऐसा हो जाता है। और बेटा अब माइनस कोसेक एक्स कॉमन, तो cosec x plus cot x ही बन गया। तो एक तरह से माइनस कोसेक एक्स, ये तो टी हो गया वापस से, है ना, तो minus cosec x d x equal to d t by T हो गया। माइनस को भी उधर ले जाओ, माइनस को भी इधर ले जाओ, तो एक कोसेक एक्स डी एक्स जो होगा इसमें से वो तो minus d t by T में चले जाएगा। ध्यान से देखना भाई ये वाला मेथड, और कोसेक की पावर फोर बचेगा। तो अब मैं इंटीग्रल को यहां लिख लेता हूं कि भैया जी हमारे पास था कोसेक की पावर फाइव, तो फोर करा और एक कोसेक एक्स डी एक्स किया, ये तो हो गया तुम्हारा minus d t by T. अब कोसेक की पावर फोर का क्या करूंगा, देख जब cosec x plus cot x t होता है तो तुम्हें एक बात पता है कि cosec x minus cot x trigonometry की मदद से मैं बता सकता हूं, रैशनलाइज करके वन बाई टी आ जाता है। तो दोनों को जैसे ही ऐड करूंगा तो कोसेक एक्स की value t plus one by T by two आ जाएगी, है ना। और अब इस कोसेक एक्स को उठा के यहां डाल दे, तो t plus one by T by two का होल पावर फोर, टू की पावर फोर, और ये minus d t by T. सवाल हो गया बेटा सॉल्व, हो गया सॉल्व, है ना। तो बढ़िया method, quick method, better method उससे। बस अब तो कर लो, पावर फोर खोलनी पड़ेगी, टी की power five, one by sixteen minus के साथ, और अब इंटीग्रेशन हो जाएगा बेटा अलग अलग करके। ये लेंदी, मतलब आगे जाके ये भी लेंदी बनेगा क्योंकि इस फॉर्म में अब तुम्हें लग रहा है इजी है, बट ये जब है इंटीग्रेट तो हो गया। अब सोच टी को जब यहाँ ये सब डालेगा, काफी लेंदी लेंदी काम होने वाला है आगे। तो ये क्वेश्चन डेफिनेटली छोड़ने लायक था, इसको एग्जाम में नहीं करना था, टफ क्वेश्चन था एंड लेंदी था। इंटीजर टाइप में ऐसा देते हैं वो जान के, ताकि तुम फंसो, तुम्हें स्मार्टनेस दिखानी है और इजी वाले छांट के करने हैं, ठीक है। तो दोनों मेथड लेंदी हैं इसके, एक और एक ये दो, दोनों मेथड्स बता दिए हैं मैंने आपको, एक बाय पार्ट से, एक सब्सटीट्यूशन से। चलिए अगले पर आते हैं, अगले पर आते हैं। ज्यादा सवाल नहीं बचे, अब चार सवाल बचे हैं सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ चार सवाल बचे हैं। हार्ड था सर, बेटा वही तो तुझे समझा रहा हूं, इंटीजर टाइप में हार्ड है, कोई दिक्कत नहीं है, वही तो तुझे अपनी स्मार्टनेस दिखानी है, छोड़ना है उसे एग्जाम में। Centre of circle is origin, radius root ten. अच्छा, एक सर्कल है जिसका सेंटर ओरिजिन है, रेडियस रूट टेन है, एक कॉर्ड है जिसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस दिख रहा है मुझे, जीरो जीरो से डिस्टेंस कितना हो रहा है, वन हो रहा है, ठीक है जी, और रेडियस रूट टेन था।
तो ये वाला लेंथ थ्री हो जाएगा पाइथागोरस लगा के, ठीक है, समझ गया, ये वाला लेंथ थ्री हो जाएगा। अब वो क्या कह रहा है, another chord of slope this, मतलब इसी के पैरेलल है स्लोप, इसकी भी माइनस वन थी, इसी के पैरेलल है, उसकी लेंथ टू यूनिट्स है। अच्छा, तो x plus y equal to k type की मान लेता हूं, और उसकी लेंथ टू यूनिट्स है, यानी अगर मैं उस पर परपेंडिकुलर गिराऊं तो ये लेंथ वन हो गई और ये रूट टेन था ही, तो उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस थ्री हो जाएगा। तो ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस इस वाली लाइन का थ्री हो गया। मॉड के अपॉन रूट टू की वैल्यू थ्री, तो के की value plus minus three root two हो गई। के की वैल्यू निकल आई, यानी एक्स प्लस वाई बराबर three root plus minus three root two. देख लो भाई जरा, चेक कर लीजिए क्या ये सही लिखा है मैंने। सर रूट टू नहीं सिर्फ टू था, अब यार वो तुम देख लेना, I think जो भी था सही बोल रहा हूं ना मैं, थोड़ी ज्यादा जल्दबाजी दिखा दी मैंने। रेडियस रूट टेन और उसकी टोटल लेंथ टू थी, तो ये आधी हो गई वन, टेन तो ये थ्री हो गया। ओरिजिन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस थ्री कर दिया, तो के बाय रूट टू की वैल्यू थ्री, तो के की value plus minus three root two आ गई है, ठीक है। और अब क्या करेंगे बेटा, इसके बाद तो पूछा है distance between this chord and line is, तो ये वाली कॉर्ड और लाइन के बीच में डिस्टेंस निकाल लो बस। Distance between parallel lines C two minus C one upon root A square plus B square तुम्हारा लग जाएगा, ठीक है, निकाल लेंगे अब आप। चलिए आगे बढ़ते हैं, दो आएंगे अब वो रिजेक्ट करने के लिए देख लेना कुछ दिया हो तो। सर्कल दिया है centre origin touches hyperbola at vertex, तो हाइपरबोला को बना लें, ये रहा हाइपरबोला, इसका वर्टेक्स ये होता है, तो ओरिजिन सेंटर है, इसको टच करेगा तो इधर भी करेगा सिमेट्री से, यानी कि इसका जो रेडियस है वो एक तरह से ए हो गया, ठीक है। सी वन सर्कल इस प्रकार का हो गया जिसका रेडियस ए है। आगे C two circle centred at focus, so अब इसका सेंटर फोकस है सी टू का, एंड टचेस सी वन, तो अब ये सी वन को टच करेगा, मतलब इस प्रकार से निकलेगा ये सर्कल, ठीक है जी। ये तुम्हारा सी टू हो गया, ये सी वन हो गया। Area of C one and C two are thirty six pi, तो बहुत बढ़िया, thirty six pi equal to pi R one square, R one तो ए था तो ए स्क्वायर की वैल्यू छत्तीस हो गई। और सी टू का जो रेडियस है, अब ध्यान से देखना यहां गलती होती है, सी टू का रेडियस हम फोकस तो देख ए ही है, बट ए ई माइनस ए हो जाएगा, इतना हो जाएगा ना रेडियस, तो ये टोटल तुम्हारा वाई एक्सिस है, ये ए था, ये ए ई है, तो A E minus A, R two की value A E minus A हो जाएगी, बट are to दिया हुआ है यहां से पाई आर स्क्वायर के बराबर करें तो आर टू स्क्वायर फोर दिया है, यानी are to की वैल्यू टू दी है, तो ए ई माइनस ए की वैल्यू टू दी है, ए तो तुम्हारा छः था ही, तो ई की वैल्यू हो गई, सही लिख रहा हूं ना, टू था यहाँ पे, तो ई माइनस वन हो गया two by six one by three, तो ई हो गया फोर बाई थ्री, सेंट्रिसिटी आ गई फोर बाई थ्री, क्वेश्चन हो गया सॉल्व, राइट। क्या निकालना है, लेटस रेक्टम ऑफ हाइपरबोला। तो लेटस रेक्टम तुम्हें पता है two b square by a होती है, और बी ए तो निकाल चुके हो, छः ई निकाल चुके हो, तो b square equal to a square one e square minus one करके तुम बी स्क्वायर को निकाल लेना, यहाँ पुट कर देना, आंसर आ जाएगा, करेक्ट हो जाएगा भाई। अब ये वाला क्वेश्चन आंसर मैच कर लीजिएगा, पूरा कर लिया है मैंने। अगला एक और डिफरेंशियल इक्वेशन का है, फिर एक थ्री डी ज्योमेट्री का बचा है, बस दो क्वेश्चन बचे हैं भाई अपने, लास्ट दो क्वेश्चंस। हम्म, इजी इजी, सब लोग ही कह रहे हैं उसे, बिल्कुल ये वाला तो बिल्कुल एनसीईआरटी का क्वेश्चन है यार, इजी। और इससे पिछला वाला सर्कल का क्या ही मानोगे, इजी टू मीडियम मान लो यार मेरे हिसाब से तो पूरा पेपर इजी टू मीडियम दिख रहा है, सिर्फ इंटीजर टाइप छोड़ के। इंटीजर में भी पांच तो हटाने ही थे वैसे भी। अगला d y by d x ये दिया है तो क्लियरली दिख रहा है ना लीनियर है ना होमोजीनियस है, reducible to variable separable, x plus y plus two को टी, क्लास नोट्स की चीज, one plus d y by d x equal to d t by d x, d y by d x की वैल्यू हो गई d t by d x minus one, उठा के यहाँ डाल दो, d t by d x minus one equal to one by t square, t square d t upon one plus t square equal to d x plus one minus one करके सॉल्व होता है ये वाला, तुम्हें पता है ये बात, प्लस वन माइनस वन कर देंगे इसमें, तो t minus tan inverse t equal to x plus c हो गई भाई। टी की वैल्यू वापस डाल दो, टी की वैल्यू क्या थी, x plus y plus two, x plus y plus two minus tan inverse x plus y plus two equal to x plus c, x x गया और सी निकालने को दिया है जीरो जीरो, तो two minus tan inverse two equal to c, c की वैल्यू डाल दो तो वाई प्लस टू माइनस, ये मक्खन जैसा क्वेश्चन है, होता जा रहा है, टू से टू कट गया, y की value tan inverse x plus y plus two minus tan inverse two, ये आ गया सॉल्व करके भाई। बट उसने बोला है y को ऐसे एस्टेब्लिश करो, तो tan inverse x minus tan inverse y लगा देता हूं, तो tan inverse x minus y upon one plus x y, कंपेयर करेंगे तो I think lambda की वैल्यू फाइव आ गई, लैम्डा की वैल्यू फाइव आ चुकी है, लैम्डा की वैल्यू फाइव, ठीक है। सो लैम्डा की वैल्यू बेटा फाइव हो गई है। तो ये भी इजी कैटेगरी का क्वेश्चन है। अगर तुम इसको बेटा मीडियम या टफ कहने की कोशिश कर रहे हो तो जरा पिछले दो साल के पीवाईक्यू उठा के देख लेना, तुम्हें समझ आ जाएगा कि क्यों सब बच्चे इसको इजी टू मीडियम कह रहे हैं, राइट। चलिए लास्ट क्वेश्चन है अब हमारे पास एक थ्री डी ज्योमेट्री का, ये वाला क्वेश्चन, ये भी मुझे इंटीजर टाइप दिख रहा है। तो क्वेश्चन में क्या दिया गया है, two lines are given and they intersect at P. अच्छा, दोनों का इंटरसेक्शन निकाल लूँगा, बहुत सीखा है हमने। और दो पॉइंट्स ए बी दिए हैं, two points, find the minimum distance of P from A B. तो ए बी से मिनिमम डिस्टेंस मतलब समझ गए, परपेंडिकुलर डिस्टेंस मेजर करना है, distance of point from a line. ये बात मैंने तुम्हें बताई थी कि भाई इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, इमेज का कॉन्सेप्ट या फुट ऑफ परपेंडिकुलर या डिस्टेंस पॉइंट का लाइन से, इन तीनों को मिक्स करके वन शॉट में भी बताया गया था। तो पहला काम इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालेंगे। एल वन पे एक पॉइंट मान लेता हूं, तो lambda two lambda three lambda हो गया इसका पॉइंट, इसका पॉइंट पी हो गया mu plus three minus two mu minus two, two mu plus seven. Equate कर देता हूं, lambda equal to mu plus three, two lambda equal to minus two mu minus two, और third equation three lambda equal to two mu plus seven. तो यहां से आप देख सकते हैं, और यहां से बढ़िया सी इक्वेशन बन गई, लैम्डा प्लस म्यू बराबर माइनस टू, तो लैम्डा की वैल्यू म्यू प्लस थ्री, एक सेकेंड, म्यू प्लस थ्री सही लिखा है ना, ज़्यादा जल्दबाजी तो नहीं करी है। अच्छा हाँ, ये टू काटा है तो यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, है ना, अब सही है। हाँ, lambda mu plus three plus mu, तो टू म्यू बराबर माइनस फोर, म्यू की वैल्यू माइनस टू और म्यू माइनस टू यहाँ डाल दिया तो लैम्डा आ गया वन। ये भी चेक कर लेना, इसको सेटिस्फाई कर रहा है क्या, बिल्कुल कर रहा है, यानी हमारी लाइन इंटरसेक्ट कर रही है। क्लियर? तो यानी लैम्डा वन डाल दो, point of intersection one two three आ गया, तो पी के कोऑर्डिनेट्स वन टू थ्री आ गए, पी के कोऑर्डिनेट्स बेटा वन टू थ्री आ गए। ठीक है, अब आगे क्वेश्चन शुरू हो जाता है। सर वैल्यू अलग थी थोड़ी, कोई बात नहीं बेटा, कॉन्सेप्ट तो यही था ना, तू देख ले, वैल्यू हो सकता है क्योंकि मेमोरी बेस्ड है। अब आगे का क्वेश्चन है कि भाई एक लाइन है जो ए बी से पास कर रही है, ए बी से पास कर रही है, ए क्या है एट सेवन माइनस वन और बी क्या है फाइव वन सेवनटीन।
और इससे तुम्हें परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है P का जो है वन टू थ्री। तुम्हें पता है ये वाला पॉइंट जो है लैम्डा के टर्म्स में माना जाएगा। Q पॉइंट को लैम्डा के टर्म्स में मानोगे, लाइन के ऊपर लिख लो equation of A B, lengthy question तो है ही, x minus five, y minus one, z minus seventeen upon parallel vector निकाल लो, आठ माइनस पाँच तीन, सात माइनस वन छः और माइनस वन माइनस सत्रह माइनस अट्ठारह। तीन उड़ा भी सकते हो, तीन उड़ा भी सकते हो, वन टू माइनस सिक्स, इसकी जगह वन लिख लो, इसकी जगह टू, इसकी जगह माइनस सिक्स। और बेटा इसको अब कोई के के टर्म्स में मान लो, इक्वल टू के मान लो, तो x equal to k plus five, y is two k plus one, z is seventeen minus six k. तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स मैंने मान लिए और अब P Q dot parallel vector zero करके के निकल आता है। बहुत ऐसे क्वेश्चंस कराए हैं बेटा वन शॉट में, बहुत कराए हैं ऐसे कि अगर अब आप पी क्यू वेक्टर लिख लें के के टर्म्स में और ए बी वेक्टर तो है ही ये वन टू माइनस सिक्स, इनका डॉट करके जीरो कर दोगे तो के निकल आएगा, के निकल गया तो ये पॉइंट आ गया, पॉइंट आ गया तो डिस्टेंस निकल कर आ गया। बहुत बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, तुम्हें बताया भी था मैंने जब हम मंजिल में पढ़ाई कर रहे थे कि भाई स्ट्रेट लाइन ही आ रहा है, अब उसमें बचे कुछ दो तीन तो कॉन्सेप्ट हैं, उसे पर क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए तो अब फाइनली हमारा डिस्कशन हो गया है खत्म। अब एक बार जल्दी से एनालिसिस कर लेते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन कितने इजी कितने मीडियम थे। ये लास्ट वाला तो लेंदी कर देते हैं, इजी एंड लेंदी। तो मैं सिर्फ ये देख रहा हूं कि इजी एंड शॉर्ट कौन से थे, ठीक है। स्टार्टिंग से देखते हैं। पहला इजी था वन टू, चलो ये तो इजी टू मीडियम, ये भी इजी में आएगा। थ्री फोर फाइव, नहीं ये हटा दो तो ये मीडियम लेंदी था। फोर फाइव सिक्स, ये भी मीडियम अभी हटा दो, इजी वाले गिन रहा हूं बस। सेवन एट, नहीं ये भी हटा दो। सेवन, ये भी हटा दिया था। Eight nine ten eleven twelve thirteen, ये हटा दो, ये भी हटा दो, ये तो इजी था यार। फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन, ये हटा दो। तो सोलह क्वेश्चन हमारे पास ऐसे हो गए हैं, सोलह क्वेश्चंस ऐसे हो गए हैं जो क्वेश्चंस इजी थे बिल्कुल इस पेपर में, सोलह क्वेश्चंस। तो अब तुम मैथ्स का पेपर जो कह रहे हो ना कि टफ है, अगर सोलह क्वेश्चन इजी आ रहे हैं ना पेपर में तो वो टफ नहीं है बेटा। तीस में से सोलह इजी हैं और पच्चीस ही तूने करने हैं, ठीक है। तो इस बात को समझो। और एक दो क्वेश्चन तो कम भी है, सत्ताईस अट्ठाईस क्वेश्चन ही है हमारे पास, ठीक है। तो आप ये समझिए, और बाकी मीडियम थे, टफ वाले सिर्फ और सिर्फ वही थे, इंटीजर टाइप वाले, वो तो तुम्हें वैसे ही पांच एलिमिनेट करने थे, छान के करने थे।
ठीक है भाई, तो पेपर जो है इजी मीडियम कैटेगरी का ही आ रहा है, आपको रिलैक्स करके देना है। जल्दबाजी जो मचाएगा उसे तो टफ लगेगा, फिर ये उसके कैलकुलेशन मिस्टेक होंगी। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें सिर्फ और सिर्फ अपना एग्जाम में, एग्जाम टाइम पर फोकस करते हुए जो क्वेश्चंस बन रहे हैं उनको करते जाना है, और जो लग रहा है कि लेंदी हो रहे हैं उसे छोड़ दो, उस समय पैनिक मत मचाओ। लास्ट के अब दो तीन दिन क्या करना है, सिर्फ paper discussion देखिए, अपने मॉक पेपर एक आध देने हैं दे लीजिए, नोट्स को रिवाइज करिए। जिस प्रकार का पेपर आ रहा है वो उस तरह का आ रहा है जो कि आपको चीज़ें कराई गई हैं। बिल्कुल, तो जिनका कल पेपर है, परसों है, मॉक पेपर दे, अगर नोट्स आपके पूरे रेडी हैं, आपको लगता है नोट्स में कोई ज़रूरत नहीं है, पहला काम है नोट्स देख, क्योंकि नोट्स से रिलेटेड ही चीज़ें पूछी जा रही हैं। अगर वो अच्छी तरह तैयार हैं तो मॉक पेपर भी दे दीजिए और paper discussion करते जाइए, सारे पेपर अटेम्प्ट करते जाइए। ठीक है, बिल्कुल चिल मार के पेपर देना है, पेपर टफ नहीं आ रहा है और तुम लोग कर सकते हो। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखो यार, तुम लोग किसी से कम नहीं हो। ये मत सोचो कि हम किसी से कम हैं, बाकी बच्चे कर पाएंगे, हम क्यों नहीं कर पाओगे यार। जनवरी से लेके अभी तक बहुत डिफरेंस आ चुका है तुम्हारे अंदर, तुमने अपनी तैयारी को एक नेक्स्ट लेवल पर लेके जा चुके हो, उसको डबल हो गया है तुम्हारा एफर्ट। ठीक है, तो अब तुम लोग सब केपेबल हो, सब ला सकते हो। मैथ्स में भी परसेंटाइल लाएंगे, ये मत सोचो फिजिक्स केमिस्ट्री में कर लूंगा, मैथ्स तो मेरी जीरो ही है, नहीं, इतनी तुम पढ़ चुके हो कि तुम्हारे मैथ्स में भी बेटा 99 परसेंटाइल आ चुके हैं, आ सकते हैं अगर विश्वास रखोगे तभी तो आएंगे यार, विश्वास ही नहीं रखोगे फिर थोड़ी ना आएंगे। पहले से डरे डरे जाओगे एग्जाम में कि यार मेरे से तो मैथ्स होगा ही नहीं, बहुत टफ आएगा, तो नहीं होगा भाई, नहीं होगा। फिर पहले अपने अंदर बिलीफ लाओ कि हाँ हम कर सकते हैं, हमारे भी JEE के अंदर मैथ्स में फोड़ेंगे। ठीक है, तो सभी बच्चों को मेरी तरफ से एक बार फिर से ऑल the best. जिनका पेपर अभी बचा है, आने वाला है, बढ़िया करें, और जिनका हो गया है अपना एडवांस की तैयारी में लग जाएं, और जिनका अभी रह गया है यही सब करें, नोट्स पढ़ें, paper discussions देखें और रिलैक्स होके पेपर दें, एंजॉय करें। ठीक है, चलिए तो thank you so much everyone, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।